हलो प्यारे बच्चों और दोस्तों मैं सर्वेश कुमार देच्छित आपका स्वागत करता हूं फिजिक्स वाला प्लेटफर्म पर दोस्तों देखो उम्मी सीरीज के लास्ट पड़ाओं में हम लोग आ गए हैं आज एलेक्ट्रो कमेस्टी डिसकस करने जा रहा है इसके जुलाई और पूरे जुलाई या फर्स्ट वीक अगस्ट तक सिर्फ पढ़ाई कर लें जितनी पढ़ाई कर सकते कर लें मतब सारा कोना कोना चैप्टर का कवर कर लें ध्यान न कि बहुत ज्यादा डीप नहीं जाना मेडिकल का पेपर बहुत इजी आता है मगर आपका पू इसके बाद पर डे या अर्टानेट डेज में फुल स्लेवर्स का टेस्ट दो ठीक है और जब पांस से साथ फुल स्लेवर्स टेस्ट हो जाएं तो फिर उनकी एनलीसिस करो कि यार किस जगए पे हम वीक हैं अब वो एनलीसिस कैसे हो भी देखिए जब आप पांस टेस्ट द दो सो पच्चिस कोश्चन का कर लिया है और दो सो पच्चिस कोश्चन का मतलब होता है हर चैप्टर से कम से कम आठ दस आठ दस आठ दस कोश्चन आ गये हैं अब आप उन पांस टेस्टों की एक लिष्ट बनाओ चैप्टरों की और देखो कितने किस चैप्टर से कोश्चन आए पांट टेस्ट में सपोस्पोस करो एलक्ट्र कमेस्टी जैसे पढ़ा रहा हूं इस सोला कोशियन आए अब आपने देखा कि सोला में से आपने बारा सही कर दिये हैं 13 सही कर दिये 15 सही कर दिये इसका उन्दब यह चैप्टर हमारा ठीक है इस पे हमें ज्यादा फोकस की जरूत नहीं है बस रिवीजन की जरूत है अब इसी के बगल में हमने देखा है हमारा चैप्टर क्या है Atomic Structure है अब Atomic Structure में 13 question आए हमने 5 साही किये है 6 साही किये है इसका मतलब इसमें improvement की जरूरत है अब वो 15 question को एक बार देखो कि कौन से question आप से गलत हो रहा है कि सब टॉपिक के Suppose करो किसी बच्चे ने का कि नहीं यार हमसे बहुर थियोरी के question नहीं हो रहा है अब आप बहुर थियोरी को डिटेलेट पढ़िए और उसके 20-25 question लगाईए अब फिर अगले full flavors दोगे 5 फिर इसी तरह से analysis करोगे इस तरह से क्या होगा कि आपको पता चलता रहेगा कौन से सब टापिक आपके बीक है नहीं तो अपने में क्या कमजोरी है ये किसी को नहीं पता होता है सब अपने को perfect मामते हैं और best मामते हैं मगर reality में सभी लोग तो best नहीं होते हैं बहुत सारे ऐसे होंगे जिनके selection नहीं होगा बहुत सारे होंगे जिनके 500 नंबर आएंगे बहुत सारे ऐसे होंगे जिनके 700 नंबर आएंगे और 246 ऐसे होंगे जिनके 710 से उपर आएंगे तो अपनी कमियों को कैसे पैचाना जाए वो analysis ये है क्या करना है? एक बर revision बता देता हूं मार्क टेस्टों में कितने कोश्चन आई इस चैप्टर से कितने इस चैप्टर से ये लिखा फिर मैंने लिखा मैंने कितने सही किये और कितने गलत कि यादी वो रेषियो 80% से उपर चल ला है या 80% क्या सपास चल ला कौन से सब टॉपिक से कोश्चन जादा गलत हुए है उनको अच्छे से पढ़ लो उनके दसबारा कोश्चन लगा लो मतलब सब टॉपिक को हम पढ़ेंगे क्यों अब मालो लाश्ट के दो मेने हैं तो हम क्या पढ़ें तो कोई-कोई बच्चा क्या करता है पूरी फिजिक्स कही हैं मगर वह कमजोर कहा पे हैं कैसे पता चलेगा ऐसे पता चलेगा अब फिर दो-तीन दिन तुमने सारे टॉपिक पढ़ लिए जिन資 में भी से कम करिवर और फिर फूर सबाथ और फिर लगातार पांस से साफ टेष्ट दो ठीवल बनाओ ऐसा करते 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 पेपर के दिन तक पहुंच जाओगे और पेपर के एक दिन पहले आराम से मस्टी से सो खाओ घूमो फिरो बस उल्टी सीधी चीजे ना खाना जिससे तवियत ख़रा हो जाए और अराम से सो के जाओ पेपर दे क्याओ मस्त छाप क्याओ साथ सो बीस में से साथ सो बस ठीक है तो हम लोग चैप्टर को सुरुवात करते हैं यह मैंने कुछ बाते बताई है कि कैसे हमको पढ़ना चाहिए लास्ट के डेड़ मैंने तो आपके पास यह जो बीस दिन का टाइम है इसमें तो तुम पूरा स्लेवर्स खतम करो फिजे इसका मेस्टी और बाइलोसी का उसके बाद हम पढ़ाई इस पैटर्न पे करेंगे इस से हमें पता चलता रहेगा कौन से सब टॉपिक है और साथ साथ में स्कोर का भी आईड लेना यदि एवरेज तुमारा 650 से उपर आ रहा है तो डिफनेट पेपर में भी 650 से उपर ही आएगा ठीक है चलो अब टॉपिक को स्टार्ट करते हैं देखो याद आज हम लोगों को एलक्ट्रो कमेश्टी निप्टाना है दोस्त तो एलक्ट्रो कमेश्टी की स्टार्टि देखे होते क्या है यदि हम कोई सलूट ले है ऐसे मैंने क्या किया एक सलूट लिया जय बी और इसको पानी में डाला अब पानी में डालने पर वो कम्क्लीट्लीय मैं लेल हो रहा है या पार्सली आयनाईज हो रहा है तो इस सलूशन का नाम हम एलक्त्रोलाइट रख देते हैं कम्प्लीटली आयनाईज हो या पार्सली आयनाईज हो तो इसका नाम हम क्या लग देंगे 100% आयनाईजेशन हो रहा है या पार्सली आयनाईजेशन हो रहा है मतलब ऐसा सलूशन जिसमें सलूट पार्टिकल पार्सली या कम्प्लीटली आयोनाइज होते हैं उनको हम क्या कहते हैं अब जड़ा एलक्ट्रोलाइज के बारे में और समझो एलक्ट्रोलाइज बच्चों दो तरह क्यों होते हैं एक कौन से एलक्ट्रोलाइज जरा समझे एक होते हैं प्यारे बच्चों वीक एलक्ट्रोलाइज और एक होते हैं इस्ट्रॉंग एलक्ट्रोलाइज वह बात अलग है मैंने यह आएनिक एक्लूब्रियम में यह पढ़ पढ़ाया है यदि अच्छे से याद हो तो आएनिक एक क्लूब्रियम में डिस्कस किया है वी क्लेक्टोलाइट क्या होते हैं यह पार्सली आइनाइज होते हैं यह क्या होते हैं पार्सली आइनाइज होते हैं मतलब हंडेट परसंड से कम इनके अलफा की वैलू हंडेट परसंड से कम होते हैं इन जर्नल यह तीन से पांच परसंड तीन से बीज परसंट तक ironize होते हैं गल्व होते हैं यह Parcelly च्पोधियों क्या होते हैं सन्सेंट मاتम हंडेट पर Sanct उल्पी चopia कि यहीं क separate आप या फिर पर अपर्संटेज्थुंस भाइज हंडेड परसंट रही यह दो ett क्या होता है जब किसी सलूट को पानी में डाला किसी वी साल्वन में डाला और यह वो आयमनाईज हो गया मतलब उसने आयम छोड़ दिये तो वो सलूसन ऐलक्टोलाइट बोला जाएगा ठीक दो तरह का होता है यह थी हंड़ेड परसन ऐने जोड़ रहा है तो इस्ट्रोंग और यह पार्सली आयोनाईजेशन कर रहा है तो वीक लेक्टोलाइट बच्चों ने का सर हमको कैसे पता चलेगा कौन क्या है तो जरा गौर से कुछ एक्जामपल देख लो वीक लेक्टोलाइट के एक्जामपल कौन होंगे वीक एसिड वीक बेस इनकी डिफनीशन ही आई है ठीक है और आप जानना चाहो तो और गैनिक कंपाउन यह जो और गैनिक एसिड और बेस होते हैं यह हमेशा पार्सली आयोनाईज होते हैं यह सब वीक होते हैं एक्सेप सलफोनिक एसिड सलफोनिक एसिड को छोड़ दो अब strong acid strong base and प्यारे बच्चों salt यह हमारे strong electrolyte में आते हैं तो electrolyte समझ गये किसी भी solvent में आप salute डालते हो यदि salute parsley या completely ionized हो गया तो electrolyte completely ionized हो गया तो strong electrolyte parsley ionized हो गया तो weak electrolyte ठीके अब जरह देखो अब हम लोग आते हैं कंड़क्टेंस में कि कंड़क्टेंस क्या होता है एलक्ट्रोकमिस्ट्री के चार पार्ट तीन पार्ट है कंड़क्टेंस सेल एंड एलक्टोलिसिस तो हम लोग सबसे पहले कंड़क्टेंस से स्टार्ट करेंगे तो conductance क्या होता है तो सभी बच्चों को पता है कि conductance G equal to या C equal to 1 upon R होता है मगर प्यारे बच्चों ये mathematical form है कि resistance का reciprocal conductance होता है मगर conductance करता क्या है conductance measure करता है rate of flow of charge को in solution conductance क्या करता है measure करता है rate of flow of charge in electrolyte solution electrolyte solution वो उसका mathematical form है formula form है कि G या C equal to 1 upon R मगर reality में करता क्या है यह आयन की डौड को measure करता है जिसकी वज़े से current flow होता है तो यह क्या measure करता है rate of flow of charge in electrolyte solution और इसकी unit क्या होती है तो सब लोग जानते हैं यार physics में तो आप लोग मारती हो तो आप सभी लोग जानते हो तो क्या होगा ओम इनवर्स या इसी को हम लोग बोलते हैं सीमेंज कैप्टल एस यह आगया कंडेक्टेंस की बात इतनी बात के लिए रहे कोई कर सिंपल से डिपनीशन है कंडेक्टेंस वन अपन आर होता है ठीक है यह मैथमेटिकल डिपनीशन है इसी को फार्मूला कहते है रियल्टी में क्या करता है यह रेट आप फ्लो आप चार्ज को मेजर करता है यदि कोई चार्ज दोड़ रहा है एलक्टोलाइट के अंदर ठीक है तो उसको मेजर करेगा कौन कितनी तेजी से दोड़ रहा है जितनी Type of Conductance जड़ा इसको समझो Conductance मेरे प्यारे बच्चु दो तरह क्यों होते है एक Metallic Conductance पहले हम लोगों के पात जो Theory है उसको पढ़ लेंगे पिर हम लोग Question भी करेंगे ठीक है तो पहले Theory निप्टा ते एक होता है Metallic Conductance और एक होता है मेरे दोस्त Electroletic Conductance Electroletic Conductance दोनों में difference क्या है इस बात को भी डिसकस कर लेते हैं कि दोनों में क्या difference है दोनों की definition क्या है गोर समझे जहें metallic conductance का मतलब होता है कि हम wire में बात कर रहा है यह wire है हम हम इसमें बात कर रहा है और एलक्ट्रोलेटिक कंडेक्टंस का मतलब होता है कि हम सलूसन में बात कर रहा है और जब सलूसन में बात करेंगे तो जड़ा बताना यहां पर चार्ज का फ्लो कौन कराएगा यह एक एलक्ट्रोलेटिक सलूशन है ऐसे यह हमारा क्या है एलक्ट्र है कैथोड ऐसे देखिए एक हमने यहां पर ऐनो लगा दिया है एक कैथोड लगा दिया ह। है यह दिखो इस तरह से हैं अ है एक क्योड पर प्लस चार्ज बना लो एक क्योड उपर माइनस चार्ज बना suspicion करता है अब दिखार्त करके दोनों की कौन करता है electron electron का migration इधर की हो रहा है तो metallic conductor में क्या होता है metallic conductor में electron का flow मतलब charge का flow कौन करता है electron flow कौन करता है electron करता है इसमें कौन करता है flow ions करते है charge का flow कौन करता है ions करते है पास्ट्व आयन जो होता है sorry जो पास्ट्व आयन होता है वो negative plate के और भागता है ऐसे और जो हमारा negative ion होता है वो positive plate के और भागता है ऐसे है इस तरह से तो इसमें charge का flow ion के थुरू होता है इसमें charge का flow electron के थुरू होता है फिक है metallic conductor में अब आंगे बढ़ते हैं इसमें कोई chemical reaction नहीं होती है chemical reaction नहीं होती है किसी wire में chemical reaction होती है क्या electricity आतो रही है chemical reaction हो रही है copper का wire zinc हो गया zinc का wire zinc sulfate हो गया ऐसा कुछ होता है नहीं इसमें क्या होता है इसमें chemical reaction होती है आप सभी लोग जानते हैं एनोड पे ऑक्सीडेशन कैथोड पे रिडक्षन तो इसमें केमकल रिडक्षन होती कौन सी रिडक्षन होती है यह दोनों में डिफ्रेंसे बता रहा हूं अब जो नेक्स डिफ्रेंस है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मेरी दोस्त इसमे मास चेंज होता है नो चेंज भाई जब कोई रियक्षन ही नहीं हुई तो मास कैसे चेंज होगा इसमें क्या होता है मास का चेंज होता है क्यों रियक्षन होगी तो किसी का ऑक्षिडेशन होगा किसी का रिडक्षन होगा तो कंसंट्रेशन मास में चेंजे जाते जाएंगे इसमें क्या होता है मेरे दोस्त Effect of Temperature Temperature increase करने से गौर सुनिएगा ये important point है क्योंकि दोनों में differences है Temperature increase करने से metallic conductance जो होता है वो decrease करता है Decreases Temperature increase करने से metallic conductance decrease होता है और जबकि यहाँ पर उल्टा होता है यदि आप Temperature increase करोगे Increases तो metallic Electroletic Conductance क्या होता है Increase होता है ऐसा क्यों होता है बताता हूँ मेरे दोस्त टिंसन लो गौर समझे ठिक अब कैसे देखो जब वायर में Flow हो रहा होता है तो Electron के थू हो रहा होता है तो जब Temperature बढ़ाते हो तो Electron का Vibration बढ़ दाता है Electron का Vibration बढ़ दाता है तो Collision बढ़ दाती है और Collision बढ़ गए यह Electron के बीच में तो Registance बढ़ गया और Registance बढ़ गया तो Flow Up Charge क्या हो गया Registance का मतलब क्या है Flow को रोकना और वो रोकता कैसे है कोई पकड़ के लक्तान को खिषता थोड़ी अरे भाग की दर रहे हो लाँ पकड़ने वो क्या करता है Collision बढ़ा देता है आप Physics में पढ़ते हो R इक्वल टू है ना R proportional to L upon A मतलब Length जादा होगी तो Registance जादा होगा ऐसा क्यों कहते है Collision की वज़े से कहते है जादा Length पर जादा Collision होगी तो जब हम Temperature बढ़ाते है तो Electron की Collision बढ़ जाते हैं क्योंकि Vibration बढ़ जाता है Vibration बढ़ने की वज़े से Rate of Flow of Charge कम हो जाता है इसमें क्या होता है इसमें जब आप Temperature बढ़ाते हो तो Vibration नहीं बढ़ता क्योंकि यह Large Size है Electron से कितने लाग गुना बढ़ा आयन है तो Vibration नहीं बढ़ता है तो वो अपनी Speed को बढ़ाता है और Speed बढ़ गई तो Conductant बढ़ गया Electron smallest particle है उससे छोटा, ठीक है Stable particle कोई नहीं है तो इस वज़े से वो Vibration बढ़ाता है Temperature बढ़ाने पर और इसका Vibration नहीं बढ़ता है अब जैसे हमारा Temperature बढ़ा दो हम Vibration नहीं करेंगे, जल भले जाए क्यों इतनी Heavy Body है तो आयन बहुत Heavy होते है तो यह Vibration नहीं Increase करते है यह Speed को Increase करते है तो दोनों में Difference समझ गए Type of Conductance यह भी Charge का Flow कराते हैं यह भी Charge का Flow कराते हैं यह Wire में Use होता है ठीक है Wire मतलब Metallic Rod में और क्या-क्या बाते होती हैं इनमें Electron Flow होते हैं इनमें कोई Chemical Reaction नहीं होती हैं इसमें Mass का Change नहीं होता है अब Effective Factor Conductance कभ Increase होगा कभ Decrease होगा यह कैसे पता चलेगा यह बहुत Important Topic है इस जगे से Question आते हैं अभी तक जो हम लोग पार्ट कर रहे थे उससे Question आने की Probability बहुत कम थी यह ना के बराबर थी अब जो प्यारे बच्चों हम लिखने जा रहे हैं उस पर Question खूब आएंगे दबा के दबा के आएंगे Question तो जो देखो सबसे पहला Concept ध्याम दीजिएगा Conductance जो होता है वो Number of Ion के Directory proportional होता है जितने ज़्यादा Ions उतना ज़्यादा Conductance Number of Ions के Directory proportional होता है जितने ज़्यादा Ions होंगे उतना ज़्यादा Conductance होगा इस बात को आप हमेशा ध्यान लखें Rule Number पहला अच्छा ये कुछ ज़्यादा Length हो गई है इसकी Rule Number पहला मतलब किसी ने मेरे से कहा कि बताओ गौर सुनिएगा SCL का Conductance ज़्यादा होगा या S2SO4 का Conductance ज़्यादा होगा तो हम सीधा सीधा बोल देंगे यार Tension न लो S2SO4 का ज़्यादा होगा किसी ने का Y तो आप जानते हो S2SO4 में क्या होगा 3 I.N. होंगे और SCL में क्या होगा 2 I.N. होंगे है S2SO4 भाई कैसे break होता है ऐसे break होता है तो जड़ा देखो कितने आयन आ है टोटल टोटल मेरे प्यारे बच्चों तीन आयन आ है और जब कि जब SCL को break करोगे तो कितने आयन आएंगे अरे बोलो तो सही SCL को break करने पर 2 I.N. आएंगे मेरे प्यारे बच्चों यह देखो है कि नहीं दोस्त सही चला है तो आयन ज्यादा तो कंडेक्टन ज्यादा सिंपल सी बात है तो इसमें हम लोगो कोई टेंसन की बात ही नहीं है आयन बढ़ गए कंडेक्टन बढ़ गए किसी ने कहा इसमें बताओ NaCl Na2 SO4 और बच्चों Na3 PO4 अब बताओ आयन किसमें ज्यादा होंगे तो मेरे सभी प्यारे बच्चे तुरंत पकड़ लेंगे आयन किसमें ज्यादा होंगे इसमें फिर इसमें ठीक है न यह देखो अब मैं आपको छोड़ा सा फसाने वाला हूँ इस बात को जरा गौर से सुनिए ध्यान दीजेगा डरिएगा नहीं ठीक है इस बात को जरा समझेगा बहुत मस्त है मतलब इससे question आएंगे तो गलती करोगे क्या है जरा गौर समझेगा Conductance of HIN and OHIN is very very high then other ions due to growth effect growth effect जरा इस बात को गौर से समझेगा यदि कहीं HIN का Conductance है तो वो हमेशा ध्यान लखना सबसे ज़्यादा होगा HIN का Conductance दूसरे के compare में हमेशा सबसे ज़्यादा होगा ध्यान लखेगा HIN और OHIN का Conductance तो बच्चों ने कहा मतलब मैंने कहा मतलब यह है यदि किसी ने ऐसा question पूल दिया तो क्या करोगे दो मिनिट में फज्जा होगे यह देखो SCL NACL दोनों में आयन के नंबर सेम है चेक करो है एच एच सील में भी आयन दो एच सील में भी आयन दो अब तुम मुसीबत में आ जाओगे किसका ज़्यादा करें दोनों स्ट्रॉंग एलेक्टोलाइट है तो इसके पास एच है और एच का कंडेक्टन्स हमेशा दूसरों से ज़्यादा है यह देखो ग्रोथस इफेक्ट है यह पानी में न अलग स्टाइल से दौर लगाता है हाइड्डोजन बॉनिंग करते हुए दौर लगाता है इत्ता टाइम नहीं है कि उस पूरे को एक्स्प्लेन किया जाए हाइड्डोजन स्टाइण करते हुए दौर लगाता है तुम ध्यान लकना यदि आयं के नंबर से मोढ़ mesa जिसके पास है चीन और ओपनेक्टन्स दूसरे से ज़्यादा लगाना ही लगाना उसका कंडेक्टन दूसरे से ज़्यादा लगाना ही लगाना जैसे यह देखो केस आया आयन के नंबर से मैं तो हमने एचान का कंडेक्टन दूसरों से ज़्यादा लगा दिये कि आंक बंद करके ठीक आंक बंद करके अब नेक्स्ट रूल इसको जड़ा समझो नेक्स्ट रूल क्या है रूल लंबर टू जो आपको हमेशा याद रखना है यह जो दो रूल लंबर टू इन से सब तरकोश्टन आते हैं यह द्यान की और wondा यह साब से कोई बताने वाप नहीं आप मेरे से पहले ही समझ गया होगी क्यों strong electrolyte ज्यादा आयन देगा वीट अल्धक्रोलाइट कम any देगा फ़र एक्जाम पन है जैसे किसी ने as lasu ये लिखा और लिखा CIP एसेड आब काव कंडेक्ट किस का ज्यादा है तो इसका ज्यादा है क्यों क्यों कि ये इस्ट्रॉंग एलेक्टोलाइट है और यह क्या है वीक एलेक्टोलाइट है वीक एलेक्टोलाइट का कंडेक्टेंस से ज्यादा होगा क्यों ज्यादा होगा क्योंकि यार उसमें आयन ज्यादा होंगे आयन ज्यादा कंडेक्टेंस ज्यादा तो वीक एलेक्टोलाइट का स्ट्रॉंग एलक्तोलाइट का अब जरा गौर से समझे रून लंबर थ्री मिर रून लंबर थ्री इस पर भी कोश्चन आदा है मैं समझाता हूं क्या है रून लंबर थरी नि देखो मेरे प्यारे बच्चों कंडेक्टन्स डायरेक्टरी प्र पोर्पोर्शनल होता है इन्वर्सली प्रपोर्शनल होता है एलक्तो इस्टैक्स फोर्स के इसके इस चीज को मैं ऐसे लिख देता हूं हो सकता ऐसे लिखने में दिक्कत आया आपको आप ऐसे लिख लो और इसका डोमिनेशन होता है यह अभी आप नहीं समझ पा रहे होगे कि मैं क्या लिख रहा हूं अभी मैं समझा देता हूं जरहां गौर से समझेगा यह कभ यूज करोगे नमबर ओफ आयन्स सेम हो और एलक्टोलाइट का नेचर भी सेम हो एलक्टोलाइट का नेचर भी सेम हो नेचर एक निट करें बच्छो नेचर क्या हो सेम हो मतलब वीक का वीक से कंपेर किया जाए इस्ट्रॉंग का स्ट्रॉंग से कंपेर किया जाए तब यूज करोगे यह उसमें से यदि चार्ज वहरी कर रहा है तो चार्ज का डोमिनीशन है और यह जो आर लिखा यह क्या है यह है साइज आफ गैस आयन साइज आफ गैस आयन साइज आफ गैस आयन इसी को बोले जाता है साइज आफ नैकेट आयन साइज आफ गैस आयन मतलब क्या हुआ मैं अभी आपको थोड़ा सा करके दिखाता हूं कोश्यन किसी ने पूछा जरा बताना इन में से कंडेक्टेंस किसका ज़ादा है तो तुम क्या करोगे डोमिनेशन किसका चार्ज बढ़ेगा तो कंडेक्टेंस कम होगा अंसर ये लगा दोगे मगर किसी ने ऐसे पूछ दिया तो इन में से कंडेक्टेंस किसका ज़ादा है अब क्या करोगे चार्ज सेम हो गया ना माइनस वन माइनस वन माइनस अब तुम साइज पर जाओगे साइज आप गैस आयन साइज सबसे बड़ा किसका होता है सौरी बच्चो साइज सबसे बड़ा किसका होता है इसका साइज ज्यादा कंडक्टन ज्यादा है यह हम गैस अइन के साइस की बात कर रहा है हाइड्रेट अधिन के नहीं ध्यांन अखना है लोग यह ईसलिए नहीं नहीं करता दल्कुत और बच्चा प्रिएॉररिक क्लासिफिकेशन में पढ़ चुका हो तो इसको गैस पुद्रत का यंद का साइज निकालने में कभी नहीं संजर नहीं होती है तो गय सायण के साइज के डायरेक्टरी प्रोपोर्शनलाई और साइज कोई नैके डायन का साइज कहते हैं ये साइज़ बढ़ारा है इस अएक मैंने ये बात बताइए है ठीक है कि यदि ऐसे कोश्चन आएंगे तो कैसे करोगे इस टाइप के कोश्चन खुब आते हैं ध्यान नखिए यह जो रूल नंबर थिरी के ना इसके कोश्चन खुब आएंगे तो जड़ा ध्यान नखो मेरे यार प्यारे बच्चों क्या लिख रहा हूं पकड़ लोगे न इनिवर्सली प्रोपोर्शनल होता है एलक्ट्रोइस्टेटिक स्पोर्स का ही फार्मूला लिखा है चार्ज का डोमिनेशन रखो जब चार्ज कॉस्टेंट हो जाए तो साइस पे चले जाओ और साइज आप नैकेड आयन मतलब गैस आयन यह देखें कर लोगे बच्चे ने का सर मस्त कर लेंगे आप टेंसन न लो अब रूल नंबर हम चलते हैं क्या यह देखो फोर रूल नंबर फोर क्या है जिरा देखो यदि किसी ने ऐसा कह दिया कि यार कंसंट्रेशन था टेंट की पावर माइनस फोर मोलर और इसकी कंड़क् इसका कंसंट्रेशन 10 की पावर माइनस सिक्स मोलर कर दिया जाए तो सीवन आयन की कंड़क्टिविटी कितनी है सीटू है तो बताओ किसकी कंड़क्टिविटी ज्यादा है दोनों ही सेम है अब आपके सारे रूल जो पीछे लिखे हैं फेल हो जाएंगे क्योंकि आपने कंस तुम पीछे अला कोई रूल लगाई नहीं पाओगे जो पीछे प्लाएं तुझरा देखो कंड़क्टिविटी क्या होती है कंड़क्टिविटी कंसंट्रेशन के इन्वर्सली प्रपोर्शनल होती है अब कभी यह लगाओगे जब सब कुछ कॉस्टेंट हो द्यान लगा जब सब कुस्थ कॉस्टेंट यह कायए दो कि डाइलूशन के डायरेक्ट्री प्रपोर्शनलव होता है आप दैलूशन बढ़ाओगे तो तो बढाई है तो बच्योने का सर कैसे है यह बात आप कैसे चलिए बढ़ाने से सबती burg यह टहुग है कि permet कमरे में एक लेंट वाला कमरा है ट्व कर से कमरा है ना एक ट्यूब के, 15 मिटर के, अब उसमें मैंने तीन बच्चों को दोड़ा दिया, तो वह एक दूसरे से टकराते हुए इंड तक जाएंगे, और एक ट्यूब है उसमें एक बच्चे को दोड़ा दिया, तो उसकी स्पीड जाधा होगी, क्यों कि कोई कोई स्पीड को रोक नही और दूर दूर हो जाते हैं तो एक दूसरे का effect नहीं लगता तो तेजी से बागते हैं तो dilution करने से क्या होता है आयन के बीच की distance भी बढ़ती है और साथ-साथ में degree of dissociation भी बढ़ता है यदि वो weak electrolyte है तो degree of dissociation भी बढ़ेगा तो दो चीजे change होती है जब आप dilution करते हो dilution करने से दो चीजे change होती है alpha जो होता है वो increase होता है क्यों formula होता है k upon c तो alpha बढ़ जाता है alpha बढ़ने से क्या हुआ number of ions बढ़ गए और साथ-साथ में distance between two ions बढ़ जाती है distance between ions increase हो जाती है उससे क्या होता है उससे collision नहीं हो पाते है तो molecule तेजी से भाग पाता है molecule तेजी से भाग पाता है तो जड़ा ध्यान लखिएगा यदि आप concentration change करोगे तो भी number change हो जाएगा और लास्ट एंट फाइनल रूल रूल नंबर फाइब कंडेक्टेंस temperature के directory proportional होता है क्योंकि हम electrolytic conductance पढ़ रहे हैं temperature पढ़ाओगे तो कंडेक्टेंस बढ़ जाएगा यह बात मैंने अभी पीछे पढ़ाई थी यह बात मैंने अभी पीछे पढ़ाई थी अब हम लोग discuss करेंगे conductivity किसे कहते हैं तो देखो यार दोस्त कंडेक्टिविटी क्या है कंडेक्टिविटी क्या होती है तो जड़ा देखो यह क्या करता है यह मेजर करता है रेट आफ फ्लो अप चार्ज अग्या इन वन सेंटीमीटर क्यूब वैल्यूम आफ सलूशन कैसा सलूशन एलक्टोलाइट सलूशन एक सेंटीमीटर क्यूब में कितना कंडेक्टस है उसको कंडेक्टिविटी कहते हैं फार्मूला तुम्हें बता दूँंगा वो equivalent होते हैं वह सभी बच्चों को आते हैं कि कापा इकवल्टू जो होता है दना इकवल्टू होता actually positive अना काप-पा इकवल्टू क्या होता है वन अपन रों रोट था redo постivity ई होता ऐसे मगर आप इसको न याद करके ध्यान नखें इसको याद रखें यह अपने काम की चीज़ है यह कोश्णों में यूज होगी यह स्टा-प्र सेंटी्मीटर क्यूब उस naught कांड़ेंट करते हैं ढुख सेंटीमीटर क्यूब में मेजर कर देते हो तो conductivity बोलते हैं उसको kappa सरिफ जण करते हैं और दोनों में relation क्या होता है तो relation आप सभी बच्चे पढ़ते हो जानते हो वो क्या होता है kappa equal to conductance और L upon A L upon A को क्या बोला जाता है cell constant ठीक है यह क्या है conductance है और यह क्या है conductivity है ऐसे unit प्यारे बच्चों क्या होगी जरब बताना यार तो unit क्या होगी इसकी unit क्या थी सेमेंस इसकी unit क्या है centimeter इसकी unit क्या है centimeter square तो क्या गई सीमेंस सेंटीमीटर इनवर्स यह unit आगे ठीक है तो conductivity क्या होता है एक centimeter क्यूब वैलूम पर जितना conductance flow हो रहा है उसको conductivity क्याता है theoretically और इसी की जुरूरत पढ़ेगी इसलिए यह statement अच्छे से समझेगा और पार्मूला तो आप सवी बच्चे जानते ही हैं आप molar conductance क्या होता है जरा समझो कि भाईया molar conductance क्या है देखो गौर समझेगा जो आप molar conductance भी बता देता हो और यह बहुत इसी चीज़ कर दिया गया तो conductivity बोला गया और यदि यही solution एक molar कर दिया जाए तो molar conductance बोला जाता है मतलब rate of flow of charge rate of flow of charge का मतलब क्या हुआ यह चार्ज है कंडेक्टेंस rate of conductance है इन है वान मोलर है एलक्टोलाइटिक स्लूशन है एक मोलर एलक्टोलाइटिक स्लूशन में जो रेट आप flow of charge है उसको molar कंडेक्टेंस होते हैं एक सेंटीमीटर क्यूब वैलूम में जो कंडेक्टेंस है कंडेक्टिविटी एक मोलर सलूशन में जो कंडेक्टेंस है मोलर कंडेक्टेंस है फार्मूला आप सब जानेंग लैम्डा एम एक्वल टू कापा इंटू 10 की पावर 3 अपान मोलर्टी इसको क्या कहते हैं मोलर्टी किसकी सलूशन की मोलर्टी ओफ सलूशन ठीक है अब इससे क्या पता चलता है इससे साफ साफ पता चलता है कि यदि अब इसकी यूनिट क्या होगी मेरे दोस्त तो यदि यूनिट की बात करते हैं तो कापा की यूनिट क्या थी सीमें सेंटीमीटर इन्वर्स मोलल्टी की क्या होती है मोल पर लीटर तो मोल अपान सेंटीमीटर क्यूब तो जब यह उपर चला गया तो सीमें सेंटीमीटर स्कॉाइर मोल इन्वर्स आ गया यह यूनिट हुई इसकी यह यूनिट हो गई किलियर है मैं अच्छ है एक्यूबcket खंट क्या होता है तो यहार एक्यूवफंक गां positives iOS ये हैं कि कर दिया जाए एक नॉर्मल मतलब नॉर्मल्टी 1 कर दी जाए अब इसमें जो कंडेक्टेंस फ्लो हो रहा होगा उसको एक्क्यूवेलेंट कंडेक्टेंस कहेंगे अब जब चारों डिफनीजन समझना किसी सलूशन में जो रेट आफ फ्लो आफ चार्ड एक अन्डेक्टेंस यदि उसी सलूशन का वन सेंटीमीटर क्यूब कर दें तो वह कंडेक्टिविटी बोला जाने लगता है यदि उसी सलूशन को वन मोलर कर दे तो मोलर कंडेक्टिंक बोला जाने लगता है और यदि उसी सलूशन का कंसंट्रेशन वन नार्मल कर दे तो एक्टूबलेंट कंडेक्टं बोला जाने लगता है तो यह क्या मेजर करता है रेट आफ फ्लो आफ चार्ज इन वन नॉर्मल Electrolytic Solution Rate of flow of charge In one normal Electrolytic solution Formula lambda E equal to Kappa Into 10 ki power 3 Divided by normal D Equivalent Conductance Concentration Inversely Proportional Yadhi aap Concentration Inversely Proportional Unit ki bata Unit as Siemens Centimeter inverse Normalty ki unit Equivalent Divided by Centimeter cube यह किसकी unit है Value की तो Siemens Centimeter Squire Equivalent Inverse Equivalent यह L Equivalent Inverse आसे यह unit हुई किसकी Equivalent रिलेशन करेंगे तो relation कर लेते हैं relation between molar conductance and equivalent conductance equivalent conductance और molar conductance में relation और यह बहुत easy AR 2 second में तुम्हें आ जाएगा ज़रा देखो यादि molar conductance को equivalent conductance में divide कर दिया जाए तो बाकि सारी चीजे तो कटी जाएंगी क्या जाएगा normality upon molarity कैसे इसका formula क्या है kappa into 10 की power 3 normality इसका क्या है kappa into 10 की power 3 molarity तो जब divide करोगे तो m inversely proportional है यह भी inversely proportional है अब हम क्या करें अब हम सब जानते हैं कि normality को लिखा जा सकता है n factor into molarity normality equal to क्या होता है n factor into molarity molarity से molarity कट गया तो molar conductance equal to आ गया n factor into equivalent conductance इसका मतलब यह भी हमें कोई एक conductance दिया है तो हम उसको दूसरे conductance में convert कर सकते हैं n factor का multiply करके अब बच्चों ने का सरम n factor नहीं जानते हैं तो हम बता देते हैं क्या time के उपर जो चार्ज होगा वो उसका n factor होगा क्यों क्यों क्योंकि यहां पर हमारे पास आयन आएंगे तो ज्यादा टेंसन की बात नहीं है जैसे किसी ने कहा जरह बताओ अल्मियम का n factor कितना होगा कितना चार्ज है तीन तो तीन एंफेक्टर होगा कैल्सियम का कितना होगा कितना चार्ज है दो तो दो एंफेक्टर होगा सोडियम का कितना होगा कितना चार्ज है एक तो मेरे दोस्त एक एंफेक्टर होगा यार यह तो तो N factor निकाल लोगे, तो molar conductance और equivalent conductance में relation भी अपने को पता चल गया, देखते जाएंगे ये बते, effect of dilution, यदि dilution करेंगे, तो क्या होगा, dilution का मतलब क्या होता है, ये सारे बच्चे जानते हैं, आइने की equilibrium में भी ये term पढ़ाया गया है, dilution का मतलब होता है, addition of solvent, addition of solvent only, सिर्फ solvent के addition को dilution कहते हैं, मतलब और कुछ आप नहीं डालोगे, तो जब कहीं पर dilution हो रहा है, तो जड़ा गौर समझीएगा क्या क्या होता है, हमारे पास चार चीजे, एक है conductance, एक है molar conductance, और एक है प्यारे बच्चों, equivalent conductance, जड़ा समझो, यह lambda E है, यह lambda M है, और यह C है, यह सब increase करते हैं, dilution करने पर, increases, यह सभी के सभी increase करते हैं, बच्चों ने का सर क्यों increase करते हैं, तो मैंने का यार कुछ करना ही नहीं है, इसका तो मैं पहले ही पढ़ा चुका हूँ, इन दोनों का देखो, तो सौरी, आंगे बढ़ा गया, question में पहुंच गया, यह देखो, concentration के inversely proportional है, तो जब concentration कम होगा, तो इनकी value बढ़ेगी, और dilution करने से concentration कम हो जाता है, concentration के inversely proportional है, concentration कम होगा, तो molar conductance बढ़ेगा, और conductance क्यों बढ़ता है, यह मैं अभी पीछे लिखके आया हूँ, यदि आपकी याददास ठीक है, यह देखो, dilution करने से conductance बढ़ता है, क्यों बढ़ता है, एक तो यदि वो weak electrolyte है, तो degree आप dissociation बढ़ जाता है, और दूसरी distance बढ़ जाती है, ठीक है, इस वज़े से बढ़ जाता है, तो इस वज़े से जब भी कहीं dilution किया जाएगा, तो ये तीन चीज़े बढ़ेंगे, मगर ये चीज़ कम होती है, जरा इसको note डाल के लिख रहा हूँ, गौर समझेए, conductivity, मतलब कापा, decreases, on dilution, अब किसी ने कहा ऐसा क्यों, तो जरा बताना, reason लिख रहा हूँ, कि reason क्या है, number of ions per unit volume of solution decreases, अब आप को बताता हूँ, आपको मैंने कहा था, definition पर focus रखना, mathematical form पर focus ना रखना, बोला था ना, इसलिए बोला था, देखो conductivity पर cm3 मेजर की जाती है, यदि पर cm3 में आयन कम, तो conductivity कम है, वह आप dilution कर रहा हूँ, तो सिर्फ पानी मिला रहा हूँ, पानी मिला होगे, तो आयन दूर दूर हो जाएंगे, और आयन दूर दूर हो गए, तो क्या होगा, एक cm3 में नंबर आफ आयन कम हो जाएंगे, बच्चे ने का, नहीं सर, कुछ दिक्कत है, फिर समझा दो, मैं देका, पान्च बच्चे एक रूम में है, तो distance कम है, है, अब रूम में कितने बच्चे हैं, पान्च बच्चे हैं, ठीक, तो अच्छा, अब इनी पान्च बच्चों को हमने जाके पार्क में खड़ा कर दिया, अब उस रूम के बराबर की जगे पे, अब कितने बच्चे हैं, तो हो सकता कोई बच्चा ना हो, उस रूम के बराबर की जगे पे, क्योंकि पार्क तो बहुत बड़ा होता है, तो हो सकता है कि रूम वाली जगे वहां पर वही रूम उठाके जाके वहां रखो तो कोई बच्चा ना आए यह आए भी तो एक बच्चा अब्स हो दीरते हैं गो पड़ा लो मगर हम तो नहीं जाएंगे तो वो तो सब जगे टहलते हैं ना तो पर सेंटीमीटर क्यूब नंबर आफ आयन डिक्रीस कर जाते हैं इसलिए कंड़क्टिविटी डिक्रीस कर जाती है यह कोश्चन खुब पूछा जाता है तो इसलिए प्यारे बच्चों ध्यान नख्येगा इंपोर्टेंट पॉइंट है यह ठीक है कर लोगे अब कहानी को थोड़ा सा और आंगे ले चलते हैं अच्छा कोलार चला अब कोलार चला आने से जेस्ट पहले एक बात बता देता हूं अब देखो इस्ट्रॉंग एलक्टोलाइट पे इसका क्या इफेक्ट प इस्ट्रॉंग एलक्टोलाइट पे क्या इफेक्ट पड़ता है कि देखिए यह डायूशन किया जा रहा है ऐसे पहले पानी यहां तक था आपको मैं सिंपल एक्जामपल देता हूं जरा समझेगा ऐसे आयन कहां थे सपोस्पोस करो हमारे पास सिर्फ चार आयन थे एक आयन यह है एक आयन यह है एक आयन यह है अब किसी ने क्या किया डायूशन कर दिय वाटर एड़ कर दिया वाटर एड़ कर दिया तो यह ऐसे हो गया अब भया तुम पानी एड़ कर दोगे तो ऐसा हो जाएगा ना यह देखो प्यार रहे है अब वही चार आयन अभी भी चारी आयन है मगर अब उनके बीच की डिस्टेंस बढ़ गई है यह देखो अब बताओ क्या डिस्टेंस सेम है अब बढ़ गई यह डिस्टेंस आयनों के बीच ही डिस्टेंस बढ़ गई है तो जब आप डाइलूशन करोगे तो इस ट्रॉंग अलेक्ट्रोलाइट का भी कंडेक्टन्स इंक्रीज करेगा मगर बहुत जादा नहीं क्योंकि इसको पहले से लगवाख 100 पर सेना इस तो क्या होगा का कंडेक्टेंस ओफ व कि श्ट्रॉंग अलेक्ट्रोलाइट है आउसों इंक्रीज जिर्ट है on dilution dilution करने पर conductance strong electrolyte का भी increase करता है क्यों? distance बढ़ जाती है और थोड़ा बहुत ionization भी बढ़ जाता है मगर बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ता reason क्या है? क्योंकि ion की बीच की distance बढ़ जाती है यदि किसी ने reason पूछा तो क्या है? main reason क्या है? distance between iron increase कर जाता है और हो सकता है कि थोड़ा बहुत ionization भी बढ़ जाता है तो यार आप तो जानते ही हो बच्चे तो खतरनाक होते है उन्होंने का सर कितना बढ़ जाएगा? क्या calculate कर सकते है? कितना बढ़ जाएगा? भाई आप कहे रहो क्या calculate है? इस बात को जरा समझेगा देखो यह एक mathematical equation है जो यह बताती है कि कितना बढ़ जाएगा? और यह equation दी किसने थी? यह equation दी थी ती तीन scientist है यह अपने हकल आने वाले भाई साब हकल और सेगर and dby इन तीन लोगों ने यह बात कही थी इसलिए इनके नाम पे इस equation का नाम रख दिया गया ऐसे अब इसमें कौन कौन क्या क्या है जरा यह समझ लो क्योंकि इसकी जरूवत आपको आ सकती है देखो कौन कौन क्या क्या है यह क्या है यह है molar conductance हम लोग पहले इसे जानते है at V dilution V dilution का मतलब होता है finite dilution पानी मिलाया है मगर बहुत ज़्यादा नहीं मिलाया है और यह क्या है molar conductance at infinite dilution मतलब पानी बहुत मिला दिया है इतना पानी कि आप उसको infinite से compare कर रहे है molar conductance at infinite dilution यह देखो अब वो कह क्या रहे है ए क्या आता है इस बात को थोड़ा ध्यान दिजेगा A जो है यह salute salute interaction है salute का molecule salute के molecule के साथ जो interaction बनाता है उसको represent करता है A B represent करता है solvent के molecule का solvent के molecule के साथ के interaction को और C क्या है concentration जैसे concentration की value 0 होती चली जाएगी यह value बढ़ती चली जाएगी और बढ़ते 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 क्या होगा infinite dilution के बराबर हो जाएगी मतलब सबसे बढ़ी value जो होती है infinite dilution पे conductance की होती है जब infinite dilution होगा तब conductance की सबसे बढ़ी value होगी क्यों जब c equal to zero डालोगे तभी तो इसकी value सबसे बढ़ी आएगी चेक कर लो और c equal to zero का मतलब क्या है infinite dilution infinite dilution तो यह देखो तो strong electrolyte की जब बात कही गई तो इन्होंने का conductance वहाँ पर भी increase करेगा distance increase करती है तो कहा गया किसी Patienten से निकाल सकते हो थो उन्होंने का यह देखो इक क्वेश्गन है इससे मलब teeny सो अब वीख एलेक्ट्रोलाइट के लिए की बातने बताई वने जड़ास्मझीएगा है यहाद की हम वीख एलेक्ट्रोलाइट पर dilution करेंगे तो क्या आएगा यह कैसे बताया गया तो जो आप गौर समझे आप कोलार्च भाई साब आए एक साइंटिस्ट है इन्होंने क्या बताया जर देखो इन्होंने का यह वीक अलेक्टोलाइट पर करते हो तो क्या होता है देखिए मोलर कंड़क्टेंस या फिर कंड़क्टेंस मोलर कंड़क्टेंस और आए निक कंपाउंड compound in infinite dilution, infinite dilution is equal to molar conductance of molar conductance of is equal to, थोड़ा साही कर देए, is equal to sum of molar conductance of their constituents, constituents ions, ions at infinite dilution, at infinite dilution. इनका कहना था कि यदि infinite dilution पर किसी वीक अलेक्टोलाइट का कंड़क्टेंस निकालना है, तो आप इस तरह से निकाल सकते हो, किस तरह से जड़ा देखो, कौर समझे, किसी ने पूछा estic acid है, तो इन्होंने का कि infinite dilution पर estic acid का जो concentration होगा, molar conductance जो होगा, वो क्या होगा, molar conductance of acetate ion at infinite dilution, plus molar conductance of H ion at infinite dilution, उनके sum के बराबर होगा, ये बात इन्होंने बताई, कोलार चला ये है, कि किसी भी weak electrolyte का जो conductance होता है, वो उनके आइनों के molar conductance के sum के बराबर होता है, और जो important बात थी, वो क्या थी? molar conductance of ions at infinite dilution, गौर सुनिएगा, does not depend upon parents molecule, इसका मतलब समझ रहे हो, ये क्या लिखा है, ये बहुत बड़ी बात लिखी है, उनका कैना है, infinite dilution पे जो ion का conductance है, वो उनके parent molecule पे different नहीं करता है, मतलब जिसे conductance होता है, वो सेम होता है और constant होता है, ये हाइन कंड़क्टेंस है, estic acid का infinite dilution पे, इसकी value बरावर होगी, molar conductance of HIN, of SCL, at infinite dilution, ये देखो, ये वो कह रहा है, किसी वज़े से कहा जाता है, कोलार्च ला ओफ, independent migration of ion, हाना, इसका मतलब क्या है, जो ions होते हैं, वो अपने parents molecule पे depend नहीं करते हैं, infinite dilution पे, infinite dilution पे किसी भी ion का conductance constant होता है, इसका मतलब ये है, इसका मतलब क्या है, कि infinite dilution पे किसी भी ion का conductance constant होता है, at, infinite dilution, conductance of ions are constant, ये कहा इनोंने, इसका मतलब ये, मतलब यदि acetic acid का infinite dilution पे conductance निकालना है, तो acetate ion, जरूरी नहीं कि acetic acid वाला रखो, sodium acetate का acetate ion उठाला हो, और H ion, जरूरी नहीं कि acetic acid का रखो, SCL का H ion उठाला हो, यहाँ डाल दो, value same आएगी, value same आएगी, बस concentration उनका सुरुवात में सहीम होना चाहिए, क्यों, क्योंकि infinite dilution पे किसी भी ion का conductance constant होता है, तो जो H ion का conductance होगा, acetic acid के, वही conductance H ion का होगा, जो SCL से आया होगा, इसी वज़े से हम इसको ऐसे कर पाते हैं, और इसके basis पे इन्होंने क्या किया, सब के conductance निकाल दी, सभी के conductance निकाल दी, कैसे समझाता हूँ, जैसे किसी ने कहा, कि आर molar conductance of acetic acid आपको निकालना है, at infinite dilution, और आपको इतनी बाते दिये, molar conductance of SCL, value कितनी है, एक्स, ठीक है, क्या है, एक्स, सीमेन, सेंटीमीटर स्क्वाइर, मोल इन्वर्स, molar conductance at infinite dilution of sodium acetate, X2, सीमेन, सेंटीमीटर स्क्वाइर, मोल इन्वर्स, फिर इन्होंने का, molar conductance of NACL, at infinite dilution, कितना है, X3, सीमेन, सेंटीमीटर स्क्वाइर, मोल इन्वर्स, अब ये इतनी information के बाद, ये पूछना चाहते हैं, तो यार, हम लोग 2 सेकंड में निकाल देंगे, कोलार्ट लगा के, कैसे, जरा गौर समझो, हम एक ही बार में लिखेंगे, देखिए, molar conductance of estic acid अपने को चाहिए, और वो किसके बराबर है, molar conductance of acetate ion, at infinite dilution, प्लस molar conductance of H ion, at infinite dilution, तो मैंने जरा देखो, गौर से क्या किया, हमें H ion चाहिए, H ion किसके पास है, इसके पास, हमें acetate ion चाहिए, acetate ion किसके पास है, इसके पास, और दोनों का समझ चाहिए, तो इन दोनों को जोड़ दो, जब इन दोनों को जोड़ोगे, तो ये और ये चीज़ ज़्यादा आ जाएगी, हमें तो सिर्फ H ion और acetate ion का conductance जोड़ लाए है न, और साथ में na और cl का भी तो जोड़ जाएगा, तो इस na और cl को minus कर दो, तो जब ये na और cl minus करोगे, तो ये कड़ जाएगा, इसका मतलब क्या है, आप x1 और x2 को जोड़ रहा है हो, और x3 minus कर दो, बस आ गया, answer, खतम हो भी बाद, बाद समझ के कैसे किया, चाहो तो यार उस तरस भी कर सकते हो, जैसे बुकों में दिया जाता है, लिख कर, मगल लिख के क्या करना है, समझो, अपने को acetate ion चाहिए था, अपने को hn चाहिए था, तुम ये ध्यान नक्खो, बिल्कुल वैसा ही करना है, जैसे thermo chemistry करते हो, चाहे plus करो, चाहे minus करो, चाहे multiply करो, हमें सिर्फ वही equation चाहिए, जो अपने को चाहिए, अपने को ये equation चाहिए, तो hn इस से आए, acetate ion इस से आए, जब इन दोनों को जोड़ा, तो hn भी आ गया, cl भी आ गया, तो इस से minus कर दिया, तो hn और cl कर गया, answer आ गया, ठीक, अब ज़र देखो, एक important note, equation लिखी कैसे जाती है, जैसे एक molecule ये है, अब इसकी molar conductance at infinite dilution लिखना है, तो देखो कैसे लिखा जाएगा, गौर समझेगा, इसका जो यहाँ पर नंबर है, x into molar conductance of aion, plus y into molar conductance of bion, ऐसे लिखा जाता है, molar conductance के term में, और यह दिए equivalent के term में लिखना है यही बात, इसी molecule का equivalent conductance लिखना है, तो आपको पता है, equivalent क्या होते हैं, same होते हैं, तो वो direct लिखा जाएगा, equivalent conductance of aion, plus equivalent conductance of bion, यह देखो, इसमें multiply नहीं होगा, इसका, तो यह कैसे लिखा जाता है, जराए यह ध्यान लखना, ठीक है, यह important है, हमें करना पड़ेगा, जैसे, देखो, एक question करके बताता हूँ, जैसे आप इन बातों को समझ सके हैं, एक question मेरे प्यारे बच्चु यह है, किसी ने पूछा, molar conductance of barium sulfate निकालो, at infinite dilution, value दी है, molar conductance of BACL2 दिया है, at infinite dilution, x1, molar conductance of S2SO4 दिया है, at infinite dilution, x2, molar conductance of SCL2, दिया है, at infinite dilution, x3, अब इनकी help से हमें चाहिए क्या, barium sulfate का चाहिए, गौर्च देखिए का कैसे निकलेगा, देखो, हमें कौन-कौन से आयन चाहिए, अच्छे सध्यान दो प्यारे बच्चो, हमें कौन-कौन से आयन चाहिए, हमें barium ion का molar conductance चाहिए, और किसका चाहिए, sulfate ion का molar conductance चाहिए, चेक करो, यही दो चाहिए की नहीं चाहिए, बच्चो ने का सर, बिल्कुल सही बात है, हमें यही दो चाहिए, अब देखो, barium ion कहां से आया, इस जगे से, तो मैंने उठा के x1 को जोड दिया, प्लस, sulfate ion कहां से आया, इस से, तो इन दोनों को जोड दिया, अब जब इन दोनों को जोड़ा, तो देखो, साथ में क्या आ गया, दो CL ion आ गए, और दो H ion आ गए, इनको हटाना पड़ेगा, तो दो CL ion के लिए क्या लेना पड़ेगा, इसके दो मोल लेने पड़ेगे, भाई, एक अचायन तो एक ही अचायन को कैंसिल कर पाएगा ना, तो दो CL ion, दो H ion के लिए इसमें क्या करो, दो का मल्टिप्लाई कर दो, यह देखो, तो आंसर क्या आ गया, यह आ गया, बस, खिल खतम, आंसर होगे, हमको तो पहली नहीं चलाना पड़ेगा, यार, यह बहुत इजी है, आप अच्छे से समझो तो सही, कमिश्टी नहीं, मैं इसके बेसेस पर समझो, भाई, बेरियम आयन चाहिए था, सलफेट आयन चाहिए था, इन दोनों को जोड़ दिया, जब इन दोनों को जोड़ाँ तो 2Cl जदा आ गया, 2HN जदा आ गया, तो यहां से तो एक ही हाई आ रहा, तो इसमें 2 का मल्टिप्लाई कर दो, तो 2HN, 2HN को कैंसिल कर देंगे, 2ClN, 2ClN को कैंसिल कर देंगे, माइनस करके लगा दिया, बस अंसर आ गया, यह देखो आप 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 स्वारी एक्यूवेलन कंडेक्टंस पूछा जाएगा तो हम ऐसे निकाल देंगे ना हम लोग इत्ती टेंसन क्यों नहींगे द्यान दीजेगा यदि आपकी आपदास सही है तो हमसे एक्यूवेलन कंडेक्टंस पूछा जा रहा है तो हम इसके एंट फैक्टर से डिवाइड कर देंगे किसीने का कैसे यह आला फार्मूला भोल गए कहा निकाला है रिलेशन बिडवीन यह देखो मोलर कंडेक्टंस इकवल टो एंट फैक्टर इंटो एक्क्यूवेलन कंडेक्टंस तो एक्क्यूवेलन कंडेक्टंस पूछ रहा तो क्या करें मोलर कंडेक्टंस में एंट फैक्टर का डिवाइड है तो हमने मोलर कंडेक्टंस तो निकाली है अब एक्क्यूवेलन कंडेक् का एन फैक्टर कितना होगा दो बसांसर आगए ठीक है ऐसे कोश्णों को हम लोग यार करेंगे मस्क तरीके से ठीक अब जरह देखो एक और अप्लिकेशन है यदि कहीं पर देखो एक अप्लिकेशन बता रहो ठीक है अब डिग्री आप डिसोसियेशन पूछा जाये तो कैसे निकालोगे अब डिग्री ओफ डिसोसियेशन ऑफ वीक अलेक्टोलाइट थोड़ा सा सॉटकट में लिख रहा हूं ज़रा समझ लेजिएगा ठीक है अब डिग्री आप डिसोसियेशन आप वीक अलेक्टोलाइट यदि पूछा जाये तो कैसे निकालते हैं तो देखो एल्फा का फार्मूला होता है मोलर कंडेक्टेंस एट फाइनाइट डियलूशन मतलब लैम्डा वी डिवाइड़ बाई मोलर कंडेक्टेंस एट इन्फिनाइट डियलूशन यह देखो डिग्री आप डिसोसियेशन इन टर्म आफ इन्टर्म आफ कंडेक्टेंस यह फार्मूला निकल के आता है तो यदि कहीं डिग्री आप डिसोसियेशन की ज़रुवत पड़े तो यह लगा सकते हो और इसी के बेसेशन पे हम यह भी निकाल सकते हैं क्या गरोर समझो डिसोसियेशन कोस्टेंट ओफ वीगेह। वीगेह। काशियेशन कोस्टेंट भी निकाला जा सकता है कैसे बस आप लोगों ने पढ़ा था कि डिसोसियेशन कोस्टेंट के इक्वेल टो c alpha square one minus alpha होता है तो बस इसकी value डाल दो alpha यह निकला हुआ है तो क्या जाएगा c into alpha की value डाल दी मैं direct डाल लाओ देखिए alpha की value डाल दोगे तो lambda v का square divided by one minus alpha डालना है ठीक है तो एक alpha v alpha v तो LCM लोगे तो यहां infinite आ जाएगा lambda infinite minus lambda v ठीक है और lambda infinite ऊपर जाएगा तो one minus alpha है देखिए मैं direct value डालना हूँ तो LCM हो जाएगा ठीक है तो lambda infinite ऊपर चला जाएगा हां बिल्कुल चला जाएगा तो वो lambda इससे कट जाएगा तो यह आजाएगा lambda infinite यह देखो फार्मूला आया डायरेक्ट तो यादि कहीं degree of dissociation पूछे तो भी हम निकाल सकते हैं in term of molar conductor इसी तरह से हम solubility भी निकाल सकते हैं देखिए solubility of springly soluble soluble salt कोलार चला इसके भी निकालने के काम में आता है कैसे आता है गौर से समझेगा किस तरह से वो निकाल सकता है जैसे देखो हमारे पास यह की एक सॉल्ट है और यह ऐसे पानी में गया अब प्यारे बच्चों इसकी सॉल्विल्टी कितनी है ऐस तुझरा देखो कि यह दि मोलर कंडेक्टेंस हमें एजी सीयल का मिल जाए और कापा भी एजी सीयल का मिल जाए तो बताओ यहां पर मोलर्टी किसकी डालोगे एजी सीयल की डालोगे और एजी सीयल की मोलर्टी को ही तो हम सॉल्विल्टी बोलेंगे क्योंकि मोलर्टी का मतलब क्या है वो पार्ट जो पानी में सॉल्विल्वल है तो यह देखो तो सॉल्विल्टी निकल आई, सॉल्विल्टी की वैलू क्या आगई, इसको हम ऐसे करना है, किसी बच्चे को बुरा थोड़ी लगेगा, इसको नीचे ले जाओ, उसको उपर, कापा आफ एजी सीयल, 10 की पावर 3, और मोलर कंडेक्टेंस आप एजी सीयल, यह देखो सॉल्विल्टी निकल आई, तो यह दी सॉल्विल्टी पूछी जाए, तो भी हम इस तरह से निकाल सकते हैं, और सॉल्विल्टी आगई, तो केपी आगया, माल लोगो क्या पूछता, सॉल्विल्टी क्या होगा, सॉल्विल्टी प्रोड़क्ट भी निकाल सकते हैं, तो इस तरह से इतनी चीजे निकाली जा सकती हैं, अब थुरेट कल पार्ट सारा खतम हो गया, अब हम निमेरिकल पार्ट पे आ सकते हैं, और अराम से कोश्यन होगे, जितना पढ़ाया बस उसको अच्छे से रीड कर लीजीगा, दा मोलर कंडेक्टेंस ओफेप, 0.5 मोल डेसी मीटर क्यूब सलूशन आप एग नो 3, बिद एलक्तोलेटिक कंडेक्टेंस इतना, इस, आपसे मोलर कंडेक्टेंस पूछ रहा है, देखे पैरे बैच्चो, आपसे क्या कह रहा है, कि मोलर कंडेक्टेंस बताओ, तो मोलर कंडेक्टेंस का कापा इंटू 10 की पावर 3, एम, यही तो फार्मूला है, ठीक, कापा देखो दिया है, मोलर कंडेक्टिविटी ओफे 0.5 मोलर सलूशन आप एग नो 3, बिद एलक्तोलेटिक कंडेक्टिविटी, एलक्तोलेटिक कंडेक्टिविटी क्या है कापा की वैलू डाल दी ठीक है 10 की पावर 3 कंसंट्रेशन उसने दे रख्था है 0.5 बस अब सॉल कर लो आंसर आ जाएगा तो जब सॉल करोगे तो 5 से डिवाइड कर दो ठीक है तो 0.1 ठीक फिर 1 पास से जाएगा तो यहां पे हो जाएगा कर दो तो 15 इतना आ रहा है यूनिट लिख दो सीमें सेंटीमीटर स्क्वाइर अपन मोल है ऐसा कोई देख लो आ रहा हो उसको टिक कर लो जो पढ़ाया है उसको याद रखो सब हो जाएगा इक्वस सलूशन और विच आप दा फॉलोइंग कंपाउंड इस बेस्ट कंड़क्टर बेस्ट कंड़क्टर कॉन होगा जिसमें आएन ज़्यादा होंगी यह क्या है एस्टिक आसिट एस्टिक आसिड क्या होता है वीग ए यह क्या है वीग बेस है यह क्या हैald है ये क्या है? फ्रेक्टोस फ्रेक्टोस तो ION-IZ नहीं होता है Strong Acid Strong Electrolite है Strong Electrolite का Conductance Weak Electrolite से ज़्यादा होता है At 25 degree centigrade ये सारे Question एक्जाम में आयो है At 25 degree centigrade Modal Conductance of 0.1 molar Equus Solution of Ammonium Hydro Oxide is this at infinite dilution its molar conductance is this the degree of dissociation of same degree of dissociation direct formula है यह देखो अभी पढ़ाया है बस value डाल दो molar conductance of यह है in finite dilution पे इसकी value कितनी है 360 into 100 क्यों क्योंकि यह percentage में पूछ रहा है और मैंने fraction में निकाला अब इसको solve कर लो answer आजाएगा ठीक है इसको solve कर लो गया answer आजाएगा जैसा मुझे लग रहा है कि यह 4 बार जाएगा चार और चोग बतिस और दूनी 16 और तिस लगभग ऐसा सब्सक्राइब कुछ आएगा अना four point something यह आ रहा होगा तो four point something आएगा यह answer match करेगा आप चेक कर लिजेगा क्यों क्योंकि यह दो लिखा है तो यह चार के आसपास वालू जाएगी बीस वाली वालू तो गलती होगी ना कर लेंगे आप लोग छोड़ दू ठीक है आंसर यह match करेगा को तो मैं अपना हतियार निकालू कर देता हूं हतियार से तो सॉर्य बैक आना पड़ेगा यह लो तो देखिए नाइन पॉइंट फाइब फॉर डिवाइड़ बाई तू थर्टी येट अना इन्टू हंड़ेड फॉर पॉर पॉइंट जिरो जिरो एट परसेंट यही मैं कह रहा था अभी आएगा यह देखो है कि नेट आब इस को स्चेन को कर लो देखें लिंटिंग मोलर डॉंड के एच फोर ऊएच इसीकवल टू एच प Earnest 2016 की चैएं तो हमैं आमोनियाम आयन की चाहिए वह एचाइन की चाहिए देखो यहां से मिली Almond一樣 की, यहां से ओएचैन की अब आपने minus की जब आपने और इन दोनों की प्लस आनी Clayए न हाई इसकी खन्यक्तिविटी क्या लिख आपने कीशिन की यहां पर यह प्लस है और यह मैनस है तो गलत हो गया मेराट प्लस है कि अमोनियम इन- Babe उगलत हो गया दोनों के बीच में प्लस का साइन होना चाहिए ना कि अमोनियम आयन प्लस कि इसमें ओए चैन अच्छा अमोनियम आयन और ओए चैन ठीक है मिल गए प्लस का सियल से सीयल कट जाएगा यह एच और अमोनियम आयन एक्स्टर रहा जाएगा भाई मैंने आभी आपको बताया था कि फाइनल इक्वेशन यह आने चाहिए इसमें क्या फाइनल इक्वेशन यह आप आईगी अमोनियम आयन जुड़ रहे हैं ओए चैन आ गया सी यल से सियल कट जाएगा जिस से कटेगा आश तो ही सुध हमें चाहिए नहीं तो यह भी गलत है अब यहां चeक कर दो यहां से आ गया Ammonium A&T, यहां से आ गया OHN, एक्स्ट्रा कौन है यह, एक्स्ट्रा कौन है यह और यह दोनों किस से कट जाएंगे, माइनस का साइन है, एने एने से कट गया, CL, CL से कट गया, तो यह वाला सा यह, किसको पढ़ लो यार, in increasing in equivalent conductance of a strong electrolyte bit dilution is mainly due to, अभी पढ़ाया है, strong electrolyte का dilution mainly किसकी वज़े से बढ़ता है, क्या ionization की वज़े से, यह 100% यह increase in both, number of ions and ionic mobility of ions, by distance बढ़ जाएगी, तो speed बढ़ जाएगी, मैंने बताया था ना, कि distance बढ़ने से speed बढ़ जाती है, और ions भी बढ़ सकते हैं, क्योंकि 100% dilution हर बार पास, 100% dissociation थोड़ी पॉस्विल हो सकता, को 99 वाला हो, तो dilution करने से 100 तक बढ़ जाएगा, तो ions के number भी 24 बढ़ेंगे, और the dissociation constant of this acid, k a पूछ रहा है, तो जड़ा बताना, आपको अभी पढ़ाया है, k a equal to c, molar conductance of v dilution का square, molar conductance at infinite dilution, molar conductance at infinite dilution, molar conductance at v dilution, यह फार्मूला अभी कराया था, सबकी value दिये, यह c हो गया, यह infinite dilution पे हो गया, और यह हमारा क्या है, finite dilution पे हो गया, सबकी value डाल दो, answer solve दो यार, ठीक है, equivalent conductance दिया है, तो यह सब equivalent conductance हो जाएंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है, molar conductance और equivalent conductance, दोनों में से चाहे जो लिको, कोई फरक नहीं पढ़ता है, same formula होता है, देखो, आप चाहो तो यहाँ पे मैं लिख भी देता हूँ, जे देखें, ठीक है, same formula, अब डाल के निकाल लीजिए का यार, कहां पहुंच गहें, इस question को solve को लो, the specific conductance, specific conductance का मतलब kappa, specific conductance of a 0.1 normal KCL solution at 20 degrees, 23 degrees centigrade is this, resistance of the cell containing the solution at the same temperature was found to be this, the cell constant is, तो direct formula दिया है, kappa equal to C into L upon A, इसकी value पूछ रहा है, और यह क्या होता है, 1 upon R होता है, सब कुछ दिया है, kappa की value भी दिये, तो बस यार अब formula में डाल के निकाल लेना, ठीक है, next, equivalent conductance of NACL, SCL, ethyl, sodium, ethanoate, at infinite dilution or this, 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 equivalent conductance of ethanoic acid, अब गौर समझेगा, हमें क्या क्या चाहिए, हमें चाहिए, equivalent conductance of A, plus equivalent conductance of A, तो यह कहां से आएगा, इससे, तो इसको तो जोड़ दो, इसकी value कौन सी है, थर्ड नंबर वाली, 91, hin कहां से आएँगे, इससे, तो यह भी जुड़ेगा, हम लोग direct कर देंगे, जड़ा गौर समझेगा, HI, यह इससे आगया, C2H5, COO negative, HIN इससे आगया, अब ज़्यादा क्या आगया, CLIN और NIN, इससे माइनस कर दो, बस अपना answer आगया, अपने को time थोड़ी लगना है, अब solve कर लेना यार, अब solve कर लेना, ठीक है, तो देखो यार, सारे question हम लोगों ने, इस particular topic के कर लिए, इस particular topic में जितने question आये थे, सारे कर दिए, अब अगले topic पर चलते हैं, चलिए, next topic को start कर दें, अब ज़र देखो यार, प्यारे बच्चों, अब हम लोग discuss कर रहेंगे क्या, अब इसमें कैसे क्या discuss करना है, इस बात को बताते हैं, तो ज़र देखो सबसे पहले, cell क्या होता है, cell होता क्या है, ये एक device होती है, जिसमें क्या होता है, जिसमें electrochemical process टेक प्लेस, जिसमें electrochemical process होते हैं, electrochemical process टेक प्लेस, या occurs, मतलब क्या है, ज़र बात को समझाता हूँ, cell क्या है, it is a device in which electrochemical process टेक प्लेस, cell एक ऐसी device है, जिसमें electrochemical process होते हैं, तो बच्चों ने का, सर यार ये तो ठीक है, मगर हमें तो यहीं नहीं पता है, कि electrochemical process क्या होते हैं, तो ज़रा समझो, electrochemical process क्या होते हैं, अब देखो, हम लोग cell को फरदर दो पार्ट में डिवाइड कर देखेंगे, देते हैं, वो दो पार्ट कौन से हैं, जरा आप उनको समझ लो, कि वो दो पार्ट कौन से हैं, पहला पार्ट होता है, electrochemical cell, फरदर cell को हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, electrochemical cell, जिसको आप लोग प्यार से बोलते हो, galvanic cell, ये काम क्या करता है, ये chemical energy को, electrical energy में convert करने का काम करता है, कौन, electrochemical cell या galvanic cell, दूसरा होता है हमारा electrolytic cell, ये काम क्या करता है, ये प्यारे बच्चों, electrical energy को, chemical energy में convert करता है, just opposite काम करता है, और आपका inverter दोनों काम एक साथ करता है, एक एक करके, step by step, जब light चली जाती है, तो वो electrochemical cell की तरह काम करता है, chemical energy को electrical energy में convert करता है, और आपके instrument चलते हैं, जब light आ जाती है, तो वो electrical energy को chemical energy में store करता है, तो जब देखिए, cell क्या है, cell एक device है, जिसमें electrochemical process होते हैं, उसके basis पे हम लोगों ने उसको दो पार्ट में divide कर दिया है, electrolytic cell और electrochemical cell, electrochemical cell chemical energy को electrical energy में convert करते हैं, electrolytic cell, electrical energy को chemical energy में convert करते हैं, अब इसके बाद, next point ज़रा समझो, next point है, हमारे पास, galvanic cell, क्यार ये galvanic cell काम कैसे करते हैं, तो अब हम इन पर discussion करते हैं, कि ये किस तरह से काम करेंगे, उस पर discussion चलेगा, तो ज़रा देखिए, किसी भी galvanic cell को जब हम पढ़ते हैं, तो हम क्या लेते हैं, दो compartment लेते हैं, एक को आनोड कहते हैं, एक को कैथोड कहते हैं, हम ऐसा करते हैं, एक कमपार्टमेंट ये लिया, एक कमपार्टमेंट प्यारे बच्चों ये लिया, ठीक, एक का नाम रखा जाता है एनोड, एक का नाम रखा जाता है कैथोड, इस तरह से, एक में हम क्या करते हैं, salt bridge लगा देते हैं, इस तरह से देखो, मैंने एक रॉड ये लगा दी, एक रॉड ये लगा दी, देखते जाईएगा, ऐसे डिप करके, ये हमने अलक्टोलाइट भर दिया, ऐसे ये अलक्टोलाइट भर दिया, और इनको एड कर दिया, किससे प्यारे बच्चों, salt bridge से, इस तरह से, ये salt bridge से add कर दिया, इन में से, एक के पास positive charge, एक के पास negative charge, और इनको हम लोगों ने जाके add कर दिया, किससे बोल्टा मींटर से, ये देखो, ऐसे, अब आप चेक करो, मैंने बोला, कि ये, जिंक सलफेट का एलक्टोलाइट है, और ये जिंक रॉड है, ठिक, इसको मैंने बोला, ये copper रॉड है, और ये मेरे प्यारे बच्चों, copper सलफेट का एलक्टोलाइट है, इसको हम लोगों ने ऐनोड कहा है, इसको हम लोगों ने cathode कहा है, ये देखे, इतनी बाप आ गई, अब एक एक करके, सल की सारी बाते हम लोग discuss करेंगी, कैसे कैसे करना है, अब आप इसको देखते जाएए, ठीक है, एक हम लोगों ने सल बना दिया है, मस्त सा, अब जिर देखो, पहला point जो हम लोगों को discuss करना चाहिए, यह प्यारे बच्चों वो क्या है, तुझरा देखिए, पहली heading है हमारी, वो क्या है, cell का representation, cell representation, किसी भी cell को represent कैसे करते हैं, इस बात का discussion, ओ भाई, इसको delete कर दे, यह बहुत, किसी भी cell का representation, वो कैसे किया जाता है, जरा गौर से भाप्तों को समझेगा, किसी भी cell का representation ऐसे होता है, A, B, और C, A मतलब आनोड रियक्षन, B मतलब salt bridge, और C मतलब कैथोड रियक्षन, यह, A, B, C, salt bridge क्या है, salt bridge जहां पर लगता है, वो हम parallel line से represent करते हैं, दो parallel line से, salt bridge को दो parallel line से रफजिंट किया जाता है, पहले आनोड रियक्षन लिखोगे, फिर salt bridge बनाओगे, फिर cathode reaction लिखोगे, मतलब इधर से इधर की ओर चल लए हो, cell reaction, cell का representation इधर से इधर की ओर होता है, आनोड, salt bridge, cathode, यह salt bridge है, यह, आनोड, salt bridge, cathode, ऐसा ही लिख दी जाती है, आनोड reaction, parallel line, cathode reaction, ऐसे लिख देते हैं, यह देखो, अब आनोड में क्या होता है, oxidation, cathode में क्या होता है, reduction, तो यहाँ पर दो बाते और important हैं, जो आपको याद रखनी चाहिए, paper में आ सकती हैं, और तुम फस सकते हो, क्या, देखो, यदि phase difference है, कोई हाप reaction लिख रहे हो, और उसमें phase difference है, तो हम उनको एक parallel line से रपजंड करते हैं, और यदि phase difference नहीं है, फेज difference के मतलब होता है, अलग-अलग phase, नहीं है, तो फिर हम वहाँ पर कॉम अलग आते हैं, जब half reaction लिखते हैं, तब की बात बता रहा हूँ, जैसे, एनोड की reaction लिख के दिखाओ मेरे प्यारे बच्चो, एनोड की reaction कैसे लिखोगे, अब बताओ ये अलग-अलग phase हैं या सेम phase हैं, चेक करो, जैडन solid है, और जैडन iron क्या है, एक्वस, तो यदि मुझे लिखना है, तो देखो मैं पहले आयनोड लिखूँगा, जैडन solid, अब phase difference है, तो एक पहलेल लाइन, जैडन iron, एक्वस, salt bridge, अब कैथोड में आओ, कैथोड की reaction क्या थी, copper equus, gives copper solid, अब इन में भी अलग-अलग phase हैं, left to right लिखना होता है, सारा कुछ ध्यान नखना, चाहे single reaction हो, चाहे पूरा cell हो, चाहे half cell लिखना हो, चाहे full cell लिखना हो, अब थोड़ी सी और बात बता देता हो, माल लो कोई ऐसा हुआ, जड़ा देखे, यह देखे, यह एक compartment, यह एक compartment, ठीक है, इसमें हमने क्या किया, प्लेटेनियम की रॉड लगा रखी है, और इसमें मैंने ले रख्था है, F e का solution, F e to pass जोगा, इसमें मैंने लगा रख्थी है, copper की रॉड, ऐसे, और इसमें ले रख्था है, copper sulfate का solution, F e, अब किसी ने सका, cell का representation करो, तो क्या होता है, जड़ा देखो, anode पर यह हो रहा है, anode पर ऐसी reaction हो रही है, और प्यारे बच्चों, cathode पर ऐसी reaction हो रही है, अब वो मेरे से कहा रहा है, cell का representation करके दिखा हो, तो देखो कैसे करते हैं, अब anode, पहले हम लोग क्या लिखते हैं, ABC लिखते हैं, तो ABC लिखो, anode reaction, F e, two positive equals, अब जड़ा बताना, दोनों के face, सेम है या अलग लग, सेम है, यह भी equals है, तो अब parallel line नहीं लगाऊगे, कौम लगाऊगे, क्योंकि दोनों के face कैसे हैं, सेम, यह मैं कहा रहा था, ऐसे, अब sword bridge, cathode, cathode में phase लग लग है, यह बात आपको बोली गई है, समझाई गई है, और जो भी equals हैन है, गैस है, उनके concentration और pressure लिख सकते हो, उनी के बगल में या उनके नीचे, जो भी equals हैन है, या गैस है, उनके concentration उनके बगल में लिख सकते हो, कोई tension की बाब नहीं है, तो cell reaction रेप्रेजेंट करना आ गया, अब ज़र देखो, इसके बाद, अब हम लोग किस बाद को डिसकस करने जा रहा है, heading number two, cell reaction, cell reaction एक important heading है, यह हम लोग को लिखनी आनी चाहिए, तो ज़र देखो, कैसे लिखी जाती, इसके कितने step है, बस वही step आपको बार बार यूज करने है, step number one, anode reaction लिखो, step number two, प्यारे बच्चो, cathode reaction लिखो, बात समझ रहो, step number one, anode लिख लो, step number two, cathode लिख लो, step number three, anode में जितने electron का oxidation हो रहा है, cathode में उतने ही electron का reduction होना चाहिए, मतलम number of electron, oxidation, and number of electron reduction बराबर करो, बराबर हो गए, इसके बाद इनको add कर दो, जैसे ही तुम add कर दो गए, cell reaction आ जाएगी, ये देखो, बस इतना काम करना होता है, ये चार इस्टेप बार बार यूज करो, खतम हो गए बाद, बच्चों ने का नई सर, करके दिखा दीजिए, मैंने का वैस, आइनोड में क्या था, जैडन कैसे बनना था, जैडन सॉलिट से, जैडन, एक्वस, बैलेंस करो, दो एलक्ट्रॉन, बात समझ गए, हम लोगों ने जो सेल कंसीडर किया है, वो ये है, अब इसमें आइनोड में क्या हो रहा था ये, कैथोड में क्या हो रहा है, अब हम इसको बैलेंस करके लिख रहे हुआ, ये हमारी आइनोड रियक्षन हो गए, अब कैथोड लेको, अब प्यारे बच्चों क्या करोगे, इन दोनों को एड़ कर दो गयार, अब अब बराबर करो, इस्टेप नमबर वान इस्टेप नमबर टू, अलक्ट्रॉन पहले से बराबर है, जब अलक्ट्रॉन बराबर हैं तो एड़ कर दो, ये देखो सेल रियक्षन आ गए, ध्यान नखिये सेल रियक्षन लिखना बहुत इंपॉर्टन काम है, यदि सेल रियक्षन गलत लिखेगी तो कोश्चन अपने आप गलत आएगा, और जब भी सेल रियक्षन लिखी जाए तो ध्यान नकिये अलक्ट्रॉन नहीं आने चाहिए, तो अपने आप सेल रियक्षन बैलेंस आती है, अपने आप सेल रियक्षन बैलेंस आती है, अब जैसे दोब दूसरा वाला Example उठाते हैं इसको ये वाले Example का reaction लिखो तो ये अनोर्ट था, ये cathode था है ना, इसको हमने iron価 कहा था इसको cathode कहा था अब प्यारे बच्चों इस Example को करो cell reaction में कर्णमर करो तो पहला step इसका क्या लिखोगे एनोड है तो आक्सिडेशन लिख दिया बैलेंस करो एक लेक्टरन इस टेप नंबर वन हो गया कैथोर्ड लिखो यह कैथोर्ड लिख गया ठीक है कि नहीं प्यारे बच्चो बास समझ तो रहे हो ना आए यह समझ रहे हो ना सल कौन सा है यह वाला यह वाला इसमें अैलौड यह tayo धोरी सब्सकर आप नमबर तीन क्या एललक्टॉर्ण बैलेंस ऐनने पर नैं तो बैलेंस करने पड़े एक यह यहां तो इसमें क्या करोगे 2 का multiply करोगे क्यों क्योंकि जितने electron का oxidation है उतने ही electron का reduction भी होना चाहिए तो 2 का multiply कर दिया है यह देखो अब इनको उठा के add कर दो और final cell reaction अपनी बन जाएगी तो टू एफी पाजिटिव प्लस कॉपर पाजिटिव गिफ्स कॉपर सॉलिड प्लस टू एफी टू पाजिटिव यहां पर भी गलन लिखा है यह ना बैर विच्छो तो हो है यह बैलन्स अल्री एक्षन आई गए तो सल्री एक्षन लिखना सीज़ गए चार इस्टेप है उन्हीं को बार-बार यूज करते रहो अपने आप सल्री एक्षन बैलन्स आएगी तो सल्री एक्षन लिखना सिखा दिया सॉरी अभी कोश्चन में बात में आएंगे अभी पहले पढ़ा तो लें अब पॉइंट नंबर थ्री सॉल्ट ब्रिज इस सॉल्ट ब्रिज का क्या काम है स्टे यह क्या काम करता है मेरे दोस्त अब दको सॉल्ट ब्रिज के बारे में बताते हैं कि अटर को हुआ दियां बीज हिरु Janión कि सॉट ब्रिज क्या होता है सॉल्ट ब्रिज होता है वह एक कनेक्टर होता है कि वह आइनोड और कैफोर्ड को जोड़ता है पहला काम तो यह है दूसरा काम इसका क्या होता है वह पूरे अलक्टोलाइट सलूशन को न्यूटलाइजेशन भी करता है वह क्या काम करता है न्यूटलाइजेशन का भी काम करता है Neutralization of both compartment, both electrolyte, both anode and cathode. ठीक है, anode और cathode के दोनों electrolyte का क्या करता है? Neutralization करता है, charge balance रखता है, कैसे? उसके पास खुद का, गौर समझे, उसके पास खुद strong electrolyte का mixture होता है, salt bridge में क्या भरा होता है? strong electrolyte का mixture भरा होता है, वो mixture कौन कौन हो सकता है? जर्नली भरा जाता है, KNO3, NH4CL, ठीक है? और KNO3, NH4CL, KCL का mixture, ये भरा जाता है salt bridge में. हम salt bridge में ये भरते हैं, और ऐसे भरते कैसे हैं? इसमें हम अगर-अगर jelly मिला देते हैं. अगर-अगर jelly मिला कि ये क्या होता है? ये paste बन जाता है, paste of electrolyte बन जाता है, इसको भरते हैं. और ये क्या करता है? दोनों compartment को neutralize रखता है. जब anode और cathode, ये देखो, इन दोनों compartment के electrolyte को neutralize करता है कौन? salt bridge. अपने electrolyte को दे कर, अपने electrolyte को दे कर, ठीक है? अब तीसरा point. सबसे important point है. ionic mobility, salt bridge की एक खास बात होती है. ये जो salt bridge में catane, anion है, इनकी खास बात क्या है कि इनकी speed same है? catane की speed जो है, वो anion की speed के बराबर होगी. इसको कहते है, ionic mobility of catane is equal to ionic mobility of anion. और ये एक special feature होता है, salt bridge के अंदर, जो electrolyte होता है. उसका, इसको आप बहुत अच्छे से ध्यान लखें. इसको आप बहुत अच्छे से ध्यान लखें. और दूसरा, last and final, liquid liquid, जंसन, potential को रोकता है, minimize करता है, minimize करता है. कौन? salt bridge. liquid liquid, जंसन, potential क्या है? physics में हो सकता है, आप लोगोंने पढ़ा हो. I think पढ़ाई होगा. क्योंकि chemistry में तो इतना है नहीं हो. देखो होता क्या है? ये plus है, और ये minus है. है कि नहीं? तो जब दो liquid pass में आते हैं, तो double layer बन जाती है, charge की. उसको बनने से रोकता है. liquid liquid, जंसन, potential कौन? salt bridge. तो ये काम है, salt bridge के मेरे दोस्त. अब जो heading लिखने जा रहा हूँ, वो बहुत important है. उस पर हम लोगों का focus होना चाहिए. वो है, electrode potential. electrode potential. सबसे ज़्यादा question इसी जगह से आता है. electrode potential से. तो हमें इस बात का ध्यान नखना बहुत ज़रूरी है. कि ये electrode potential किस तरह से काम करता है? ठीक है ना? तो अब हम discuss करने जा रहा है, electrode potential को. कि electrode potential किस तरह से काम करेगा? देखो यार, प्यारे बच्चों. होता क्या है? ये देखो. ये हमने electrolyte भर दिया, ZN का. ये जेडन का electrolyte है, जिंक sulfate का. ठीक है? और ये मेरे प्यारे बच्चों हमारा हो गया क्या है? ये हमारी हो गई electrode. ये क्या है? ये जिंक की रौड है. अब ज़रा समझें. अब क्या हुआ? जिंक आयन जब इधर आएंगे. अब मैं color change कर देता हूँ, जैसे आपको दिखें. जिंक आयन जो है, यहाँ पर आ रहा है. ऐसे. इस तरह से. इस तरह से. तो जब जिंक आयन बाहर निकलेंगे, तो ज़रा देखना क्या होगा? अंदर रौड के क्या आ जाएगा? निगेटिव चार्ज. क्यों? रौड कैसी जी, neutral. अब उसमें से cut and बाहर आ गया है. तो यार निगेटिव चार्ज आ जाएगा? अच्छा, cut and बाहर आ गया है, तो cut and का पास्टिव चार्ज कहा जाएगा? लेयर, solution में ऐसे हैं. और जैसे ही कहीं पर, charge की double layer बन जाती है, एक potential डबल अप हो जाता है. उस potential को ही है, मैं potential कहते हैं. यहाँ double layer बन गई, अंदर की और minus charge की, बाहर की और plus charge की, तो यहाँ पर potential आ गया. इसी potential का नाम होता है, electrode potential. क्या नाम होता है, electrode potential. यह देखो. अब यह जो electrode potential है, यह दो तरह का होता है. कौन कौन से दो तरह का? यह दि oxidation हो रहा है, तो oxidation electrode potential. और यह दि reduction हो रहा है, तो reduction electrode potential. भाई, जब layer बनी, तो oxidation या reduction में कुछ एक हुआ ना यार. तो ज़रा देखो. एक होता है, reduction electrode potential. एक होता है, oxidation electrode potential. एक होता है, oxidation electrode potential. यह दि इसमें reduction हुआ तो reduction electrode potential यद इसमें oxidation हुआ तो oxidation electrode potential ठीक पहला point समझगे अब ज़रा दूसरा point समझगे एक term होता है standard standard electrode potential यह क्या होता है ज़रा इसको देखूं इस standard electrode potential को हम क्या बोलते हैं यह देखें इसको हम इनौट से रिप्जेंट करते हैं जब नौट लग जाता है तो वह standard हो जाता है ओ भाई standard में क्या होता है आपको समझाता हूं इस टेंडर में कुछ नहीं होता है बस concentration को हम fix कर देते हैं one molar और temperature को fix कर देते हैं 25 degree centigrade तो यही जो potential develop हुआ है वह standard बोला जाने लगता है यदि इस electrolyte का concentration one molar कर दो और temperature 25 degree centigrade कर दो तो जो potential आएगा उसको हम standard बोलने लगेंगे तो बोला जाएगा standard reduction potential और standard oxidation potential अब यहां पर एक ज्यान की बात है जो हमेशा ध्यान लख्येगा मैं लिक राओं ध्यान लख्यान लख्यें कि इस टेंडर्ड रडक्शन पोटेंशियल और एक स्टेंडर्ड ऑप्सीडेशन पोटेंशियल किसी भी हाफसल का constant होता है जब तक हाफसल चेंज नहीं होगा तब तक उसकी वैलू नहीं चेंज होगी यह क्या होते हैं और जब की यह क्या होते हैं यह वैरियेबूल होते हैं वैरियेबूल डिपेंड अपान डिपेंड अपान कंसंट्रेशन ओफ एलक्टोलाइट हैं अपान यह दि आप अलक्टोलाइट का कंसंट्रेशन चेंज करोगी तो इसकी वैलू चेंज होती रहे हैं इसकी नहीं चेंज होगी किसी ने का क्यों नहीं चेंज ओगी क्योंकि यह पोस्टेंट कंसंट्रेशन पर मेजर किया जा रहा है चेक करो आपने कंसंट्रेशन तो इसकी वैलू क्यों चेंज होगी तो इन ओड जो होता है एक पटिकुलर हापसल का कॉस्टेंट है जैसे जडन हापसल का कॉस्टेंट अब वो उतना ही रहेगा चाहे जडन किसी के साथ क्रों की एक्षन कर रहा हूं और जाये जैनल किसी के साथ भी कममंण कर रहा हूं करेंट वो उतना ही होता हूं कि अब देखो नोट नमबर तू दो चार नोट दे दे रहा हूं क्योंकि इंपोर्टेंट है नोट का मतलब कॉंसेट से है अब देखो कॉंसेट नंबर नेक्स्ट इस कॉंसेट को भी आपको बहुत अच्छे से अपने दिमाग में बैठाना चाहिए क्या है जरा समझे जैसे देखो यह जेडेन है और जे आपर जो पोटेंशियल आएगा वो कौन सा पोटेंशियल आएगा standard oxidation potential या standard reduction एए स्वारी normal oxidation potential अब जरा देखो अब मैंने यह reaction लिगती मैंने पूछा कि इसका potential बताओ यह कैथोड हो गया है और इसमें रिडक्षन है अब मैं पूछ रहा हूँ इसका रिडक्षन पोटेंशियल बताईए तो देखो ज़रा कितना आएगा माइनस साइन ओफ ऑक्सिडेशन पोटेंशियल ओफ उपर वाली रियक्षन यह क्या रेप्रेजेंट कर रहा है देखो बताता हूँ आपने थर्मो डाइनमिक्स में इस्टेट फंसन नाम की बात सुनी होगी बोलो हाँ इस्टेट फंसन सुना है तो गौर समझो आप यहां से यहां गये सॉरी आप यहां से यहां गये इनीशियल कौन जड़न फाइनल कौन जड़न टू पास्टू और वापस यहां से आए तो इनीशियल और फाइनल फिक्स है चेक करो बस अपोजिट है तो यह दि कोई स्टेट फंसन है तो उसकी वैलू क्या होगी एक्वल आएगी क्यों स्टेट फंसन में यह पढ़ाया गया था कि यह दि इनीशियल और फाइनल फिक्स है तो वैलू इक्वल आएगी निमेरिकल वैलू इक्वल होगी साइन अपोजिट हो जाएंगे जैसे मैं यहां था यहां चला गया अब फिर यहां से यहां आया तो यह दोनों वैलू अलीज़्ासियल से ऐसा लिख पा रहो तो इसका मतलब यृदि किसी हाफ चलका आपको पुक्षिव सकते तो उसका और सकती आपने आप आ गया साइन आप वोजिट कर दिया तो कॉंसेट नंबर टू यह धियान लखिएगा अपने लिए बहुत काम की चीज है ठीक है अब कॉंसेट नंबर तरी पे चलते हैं जिरा समझो concept number 3 क्या है अपने लिए काम की चीज देखो इससे बहुत सारे question भी बनेंगे ठीक है देखिए हमारे पास है एलक्टोर्ट पोटेंशिया ठीक अब जड़ा देखो बच्चो इस बात को पकड़िएगा ठीक है न दो बाते एक साल लिख रहा हूं जैसे confusion आपको ना आए ध्यान दीजिए तू एंड मोर दैन तू हाप सेल गिवेन दो या दो से ज्यादा हाप सल गिवेन है और फाइंड क्या करना है एंड फाइंड फाइंड अदर अदर हाप सेल पोटेंशियल और किसी दूसरे हाप सेल का पोटेंशियल हमें पता करना है तो हमेशा कैसे निकालोगे डेल्टा जी को आइड करके इस फार्मूले से मतलब कुछ ऐसा है देखो ये पहला हाप सेल हुआ हाप सेल फर्स्ट इसका हमने डेल्टा जी लिखा ये हाप सेल सेकेंड हुआ इसका डेल्टा जी लिखा और ये हाप सेल थर्ड हुआ जिसका हमें निकालना है इसको लिखा अब हम ऐसा करेंगे उनके हाप सेल के जी को आइड करेंगे ऐसे ये देखो ठीक और यहीं जब सेल दिया होगा इफ सेल पोटेंशियल फॉर्म करना हो यदि हमें सेल का पोटेंशियल निकालना है तो हम डायरेक्ट एड करके निकाल लेंगे इस फार्मूले से निकाल लेंगे जो हम बच्पन में पढ़ते आया हैं मगर जब हाफसल देके हाफसल पूछा जाए तो फिर हम डायरेक्ट इको एड नहीं करेंगे जब डायरेक्ट बार बार सुन लो जब दो या दो से ज़्यादा हाफसल देके हाफसल का पूछ रहा है तो हम जी को एड करेंगे और जी को एड करके e की वैलू निकालेंगे और यदि कोई cell potential पूछ रहा है तो हम डायरेक्ट e को एड या माइनस कर सकते हैं ऐसा क्यों कर सकते हैं क्योंकि यहां पर ऑक्सिडाइज और रिडूस एलेक्ट्रॉन बराबर होते हैं और यहां पर ऑक्सिडाइज और रिडूस एलेक्ट्रॉन बराबर नहीं होते हैं ठीक है इस बात को दियान लखिएग और intensive property को हम add नहीं कर सकते यह additive नहीं होती है यह additive नहीं होती है जबकि delta G क्या है? extensive property है इसको add किया जा सकता है यह add किया जा सकता है यह additive होता है यह मैंने thermodynamics में पढ़ाया है ध्यान दो इसी वज़य से ध्यान लखिएगा कि E कभी add नहीं होता है delta G ही हमेशा add होता है यहाँ पर भी delta G add हुआ है मगर oxidize electron और reduce electron आपस में बराबर हैं जिसकी वज़य से क्या है? वो cut गया है तो direct E add करके निकाल सकते हो मतलब shortcut use कर सकते हो shortcut use कर सकते हो तो यह shortcut है नहीं तो यहाँ पर भी delta G add किये गा है एक बार अच्छे समझ लो cell का potential निकालने को आए तो direct E formula use किये जा सकते है क्यों? क्योंकि वहाँ पर oxidize और reduce electron आपस में बराबर होते है मगर half cell दिया हो और half cell निकालने को आए तो delta G add करके निकालिएगा यह कहा जा रहा है ठीक है? अब जड़ा देखो इस बात को थोड़ा सा और आमें बढ़ाते है concept number 3 को ही देखो delta G equal to होता है minus NF E cell क्या होता है? minus NF E E cell अटा दो E यह देखो अब गौर से देखिएगा यदि हमारे पास reduction है जब यह standard होगा तो अपने आप यह भी standard हो जाएगा यह देखो ऐसे यदि आपने यहाँ पर reduction potential डाला half cell का तो यह भी delta G किसका आएगा half cell का delta G आएगा यदि आपने oxidation potential डाला half cell का तो यह भी क्या आएगा oxidation potential का delta G आएगा और यदि आपने पूरे cell का potential डाल दिया तो डेल्टा जी भी कहां काएगा पूरे सेल काएगा ये F है डेल्टा जी भी कहां काएगा मेरे दोस्त पूरे सेल काएगा तो जरा इस बात को अच्छे से ध्यान लखे ये फार्मूला मैं इतने बार इसलिए लिख रहा हूं कि जैसे आपको याद रहे कि लिखना क्या है और से समझो जो यहां पर डालोगे उसी का डेल्टा जी आएगा आपने रिडक्षन हापसल डाला तो रिडक्षन हापसल का डेल्टा जी आया ऑक्सिडेशन हापसल डाला तो ऑक्सिडेशन हापसल का डेल्टा जी आया सेल पोटेंशियल डाला तो सेल का डेल्टा जी आएगा इस टेंडर डाला तो इस टेंडर आएगा नॉर्मल डाला तो नॉर्मल आएगा यह देखो ठीक है ना तो डेल्टा जी और ए में यह रिलेशन होता है इसल में और जिसका डालोगे उसी का निकल के आएगा अब जो बात मैं समझा रहा था उसको थोड़ा सा और आंगे इक्स्प्लेइन करता हूं जैसे यह देखो मैं जो समझाने कोसिस कर रहा था वहाँ पे यह है देखो यह प्यारे बच्चों एक खाब सेल है ऐसे ध्यान दीजे यह खाब सेल है और यह भी खाब सेल है इसका cell potential जो है X1 electron volt है इसका cell potential X2 electron volt है और आप से इसका cell potential पूछा जा रहा है यह देखो आप से कहा जा रहा है इसका cell potential बताईए क्या होगा इस टेंडर गौर से देखो आप बताओ इसको हम कैसे करें दो cell potential यह हापसल है कि नहीं देखो और हापसल देके तीसरा जो पूछ रहा वो भी हापसल है तो अब डेल्टा जी जुड़ेगा मैं यह कह रहा था और कैसे जुड़ेगा देखो इसका निकालना है और इसका दिया है तो अब आप कुछ मत करो बिल्कुल उसी तरह से question को करो जैसे thermodynamics में thermo chemistry में करते थे कि आप reaction कुछ है जो करो हमें बस final reaction चाहिए और जो भी कुछ करोगे सम्मे करोगे क्योंकि state function है तो जो भी कुछ करोगे सम्मे करोगे तो आप सबको पता है कि हमें यह कहां लाना है left side में तो इसको तुम पल्टोगे ऐसे इसको तुम क्या करोगे पलट दोगे इस तरह से ऐसे तो जब इसको पलट दोगे तो cell potential कैसा हो जाएगा negative हो जाएगा क्यों तुमने oxidation को reduction लिग दिया है तो cell की value minus हो जाएगी equal होगी मगर माइनस साइन लग जाएगा अभी पीछे पढ़ाया था concept number two में और यह ऐसे लिग दिया अब क्या करोगे अब बस इनको एड़ कर दो कि मगर क्या मेरे दोस्स cell potential add किये जा सकते हैं नहीं किये जा सकते ही हाफduc के potential पोटेंशिल एडिन किये जा सकते हैं यह बात लिखाई अभी देन दोटेमें तेकलो अ additive होता ही नहीं है उनको add ही नहीं किया जा सकता है वो intensive property है तो यार इनके G add करो इसका G का नाम G1 इसके G का नाम G2 अब इन दोनों को जब add कर दोगे तो यह reaction आई है आई कि नहीं आई और इसके G को मैंने कह दिया G3 तो इन दोनों का sum इसके बराबर है तो बस बराबर कर दो ऐसे अब वैलू डाल दो इसका हमें निकालना है तो इसकी वैलू लिखी एन एन क्या होते हैं अलक्ट्रॉन ट्रांसपर यहां पर कितने का डिफरेंस है एक f फराडे कॉस्टेंट इए हमें निकालना है एए ठीक की वैलू डेल्टा जीवन एलक्ट्रॉन का कितना डिफरेंस है एक माइनस साइन के साथ क्योंकि फार्मुले में माइनस होता है यह दिखो लिखाए f ऐसे ही रख दिया और इसल की वैलू कितनी है X2 अब इसको solve करो तो जब मेरे प्यारे बच्चों इसको solve करोगे तो देखो माइनस माइनस उड़ा दो सब जगेगा तो यहां पर माइनस आएगा और FF उड़ा दो सब जगेगा तो उड़ाई देता हूं यार आपके सामने उड़ा देता हो यह माइनस माइनस ना उड़ा हो नहीं तो दिखने में गलत आ जाएगा तो मैंने लिखा आँगे e2 equal to गोर्स देखिए यह क्या है यह minus है यह minus है plus हो जाएगा तो मैंने minus common ले लिए तो यह minus ही रहेगा फिर माइनस ये और प्लस 2X2 तो E3 की वैलू आ गई 2X2 माइनस X1 ऐसे निकालोगे कोई बच्चा डायरेक्ट E को एड नहीं करेगा ये कहा जा रहा है और क्यों नहीं करेगा क्योंकि वो इंटेंसिव प्रॉपर्टी है एडिटिव नहीं होती है तो बच्चों के दिमाग में आता होगा सर नहीं यहां पर मना किया है और यहां पर खुद कर दे रहे हैं यह देखो तो जब हाप सेल दिये हो सेल निकालना हो तो कर सकते हो इसका मदब यह नहीं कि हमने उसको एड किया है मगर सारे के सारे एन इक्वल हैं तो एन भी कड़ गए एब भी कड़ गए तो यह रियक्षन ऐसे आ जाती है समझ रहो बार बार इस बात को समझा रहा हूं क्योंकि इंपॉर्टन्ट है अब अब हम लोग देखो यह खतम होने वाला है अब हम लोग इसके कोश्चन करने जा रहा है तो बस एक और बात रहे गई है नार्स एक्वेशन यह क्या होती है यह होती है इफेक्ट ओफ कंसंट्रेशन इन सेल पोटेंशियल तो वो निकल के क्या आती है यह इक्वल टू इस एल इक्वल टू इसल इस्टेंडर ठीक है, प्लस, गौर्श देखे, E equal to E cell standard minus N RT upon NF ln QC, ये निकल के आता है, ये equation है, नर्स equation, अब इसी को हम further solve करते हैं, तो हम ये लिख देते हैं, E equal to E cell standard minus, RT की value डाल देते हैं, तो 0.0591 upon N log QC at 25 degrees centigrade, और यहाँ पर temperature variable था, और यहाँ पर temperature fixed है, हमने क्या किया, fixed temperature पर equation मनाई है, तो ये equation सिर्फ 25 degrees centigrade पर applicable है, और जो मैंने उपर लिखी है, वो हर temperature पर applicable है, यदि temperature ना दिया हो, तो भी यही लगाओ, और temperature 25 दिया है, तो भी यही लगाओ, मगर यदि 25 के अलावा कोई दिया है, तो फिर इस equation से question निकलेगा, R constant है, ठीक है, F constant है, मगर T थोड़ी constant है, और तुमने यहाँ देखो T नहीं लिखा है, इसको तो T की value भी डाल दिया है, तो T की value मैंने कितनी डाली है, 25 degree centigrade, ऐसा क्यों किया है, room temperature पर निकाल दिया है, क्योंकि electrochemistry के जब question आता है, तो temperature constant रख के आता है, और भी यह वाला, तो यह देखो, हम लोगों ने लिखा है, और इसको calculation को easy करने के लिए हम लोग थोड़ा कभी-कभी ऐसा भी लिख लेते हैं, जा देखें, calculation को easy करने के लिए हम लोग इसको ऐसे भी लिख लेते हैं, 0.06 लिख लेते हैं, एन, लोग, क्यों सी लिख देते हैं, ऐसे, जैसे calculation आसानी से की जा सके, अब यह equation अपने को कप कप कैसे कैसे vary कराती है, तो जड़ा देखो, गौर से समझते जाएगा एक एक करके, ठीक है, case number one, यदि कहीं पर equilibrium है, at equilibrium, यदि कहीं पर equilibrium is stabilized है, तो यह equation अपने को कैसे vary कराएगे, आप सबको पता है कि यदि कहीं equilibrium होती है, तो delta G equal to 0 होता है, और जब delta G equal to 0 होगा, तो e cell equal to 0 होगा, क्योंकि delta G equal to मेरे प्यारे बच्चों यह होता है, होता है कि नहीं, तो यह equation अपने को ऐसे कर लेगी, e cell is standard equal to 0.06 upon N, और यह QC किसमें convert हो जाएगा, equilibrium में convert हो जाएगा, क्यों, आपको पीछे पढ़ाया गया है, कि equilibrium पर QC को ही equilibrium constant कहते हैं, जब reaction equilibrium में पहुँच जाती है, तो उसी QC का नाम equilibrium constant रख दिया जाता है, यह देखो, तो equilibrium constant की value, तो यह देखो एक relation आया, यह भी अपने को काम आएगा, question करते समय, ठीक है, कि equilibrium पर क्या reaction होती है, इत्ती बात समझ गये, कर लोगे, तो अब हम लोगोंने एक और point रहे गया, जड़ा सब असको भी बता दे, फिर हम लोग question पर आ सकते हैं, spontaneous, कोई भी cell spontaneous कब होगा, तो जड़ा देखो, spontaneous होने के लिए delta G की value negative होनी चाहिए, अब जब delta G negative होता है, तो अब आप बताओ cell का potential कैसा होगा, spontaneous होने के लिए, जब delta G की value negative होगी, तो E cell कैसा हैगा, positive, तो यदि किसी reaction का E cell positive है, तो वो reaction, वो cell spontaneous होगा, तो जब भी spontaneous की बात करें, तो ये check करो E cell positive है या नहीं, क्योंकि E cell positive होगा, तो delta G negative होगा, तो जब भी कोई कहता है कि ये cell spontaneous है या नहीं, तो हम क्या check करेंगे, E cell positive है या नहीं है, हम क्या check करेंगे, E cell positive है या नहीं है, चलिए, अब आँगे बढ़ते हैं, अब जब देखो यार, concentration cell क्या होते हैं, वो भी बता देते हैं, तो हम लोग का काम आँगे बढ़ जाए, कि हाँ भाई क्या है, जब देखो, अब heading है हमारी concentration cell, कि concentration cell क्या होते हैं, सबसे पहले हम ये discuss करते हैं, ठीक है, कोई बच्चा है जो बता सकता है, concentration cell क्या होते हैं, तो सब बच्चों ने का सर, आराम से बता देंगे, देखिए, यदि कोई cell consist of same electrode and same electrolyte, electrode और electrolyte दोनों सेम हो, तो ऐसे cell को हम concentration cell कहते हैं, मतलब, जिस चीज का आयनोड बनाओ, उसी चीज का cathode बनाओ, तो हम उसको concentration cell नाम देते हैं, ठीक है, दोनों में एक ही चीज फिलो, अलग लग ना फिलो, दोनों में एक ही चीज फिलो, ऐसे cell को concentration cell कहते हैं, मतलब ये, तेखो, हमने क्या किया, यहाँ पर जिंक की रौड लगा दी, जिंक रौड है, ठीक है? और यहाँ पर बच्चों हमने जिंक सलफेट का concentration ले लिया, ऐसे, वही काम यहाँ पर किया, हमने एक cell बनाया, जिंक की रौड लगा दी, और जिंक का concentration ले लिया, अब ये जो सेल बना है इस सेल को हम कंसंट्रेशन सेल कहेंगे क्यों दोनों हाफ सेल सेम माटेरियल के हैं सेम एलक्ट्रोड है सेम एलक्ट्रोलाइट है बट उनके कंसंट्रेशन अलग लग होंगे बट कंसंट्रेशन ओफ एलक्ट्रोड एंड एलक्ट्रोलाइड एलक्ट्रोड एंड एलक्ट्रोलाइट और डिफरेंट बट उनके कंसंट्रेशन क्या होंगे अलग-अलग होंगे मेरे दोस्त जैसे ये दिखो बनाया इसका कंसंट्रेशन C1 इसका C2 इस तरह से अलग-अलग कंसंट्रेशन है ये दिखो तो concentration cell क्या होते हैं जब दो electrode दोनों के दोने मतलब anode और cathode दोनों half cell क्या हो सेम material के बने हो ऐसी situation में क्या होगा ऐसी situation में हमेशा याद रखिएगा E cell की value 0 आएगी क्योंकि उनका standard reduction potential उनके standard oxidation potential के बराबर होगा with negative sign ऐसे यह देखो तो E cell क्या होता है? 0 होता है अब इनको further हम दो part में divide कर देते हैं कैसे divide कर देते हैं? देखिए concentration cell को further दो part में इस तरह से divide किया जाता है यह देखिए प्यारे विच्चों ऐसे ध्यान दीजिएगा एक part यह एक part यह ठीक है? दोनों में क्या differences है? यह आपको अभी बताता हूँ देखो concentration cell concentration cell का मतलब हमेशा ध्यान नख्ठना इस सेल स्टेंडर्ड इक्वल टू जीरो ठीक? अब ज़र देखो एक होता है electrode concentration cell electrode concentration cell और एक प्यारे बच्चों होता है electrolyte concentration cell अब जो नाम लिखा हो उसी का concentration different दूसरे का सेम जो नाम लिखा हो उसी का concentration different क्या नाम लिखा है? electrode तो दोनों electrode के concentration क्या होंगे? अलग होंगे different होंगे concentration और electrolyte के concentration क्या होंगे same होंगे जो नाम लिखा हो वही चीछ different होगी क्या नाम लिखा है electrolyte इसका मतलब जब electrolyte के concentration क्या हो different हो और एलक्टोड के कंसंट्रेशन क्या हो अलग लग हो इह देखो सॉरी एलक्टोड के कंसंट्रेशन क्या हो सेम हो आईसे मेरे बच्चों तो जड़ा देखो examination cell में दो चीजे थी C1, C2 concentration अलग लग कर सकते हो निके भी तो concentration अलग लग कर सकते हो कि कोई बच्चे कह सकता है कि यार इसका concentration क्या है C3 है इसका C4 है matton rod है उसका concentration अलग लग है है तो अब क्या possibility है इनको same रख दो एक बार एक बार इनको same रख दो तो concentration cell same electrode same electrolyte से मिलके बनता है हम उनको दो पार्ट में divide कर देते हैं electrode concentration cell electrolyte concentration cell electrode concentration cell में electrode का concentration different electrolyte concentration cell में electrolyte concentration display ध्यान लखिएगा ECL standard हमेशा 0 होता है चाहे जैसे situation हो यह देखो चाहे जैसे situation हो हमेशा 0 होगा यह आपको differentiate कर दिया क्या है तो इसकी equation क्या आएगी तो इसकी equation क्या आएगी इसकी equation आएगी equal to ECL तो 0 है तो minus 0.06 upon n ठीक है क्या आएगा QC यह इसकी equation मनेगी क्यों क्योंकि ऐसे question में ECL क्या होगा 0 होगा तो equal to यह answer आएगा अब जो पूछा जाएगा हम लोग कर लेंगे 2 minute में ठीक है बात समझ गे चलो यार चो अब question कर लिए जाएं cell के क्योंकि cell का पूरा theory complete हो गया है तो अब उसके question भी कर लेते हैं इन दा electrochemical cell जैडन जैडन सलफेट 0.01 molar copper copper sulphate the EMF of Daniel cell is even when the concentration of ZNSO4 change to one then copper change to it now the EMF of E2 for the following which one is the relation even E2 में क्या relation होगा यह पूछ रहा है अब जरह बता हो यार concentration change करने से क्या E cell change होगा मेरे दोस्त तो आप मना कर दोगे नहीं सर E cell नहीं change होता है तो जरह देखो E not equal to minus 0.06 upon N log QC अब QC डालना सुरू करो जब यह even था यह तो उतना ही रहेगा यह भी उतना ही रहेगा और electron का transfer भी सेम ही रहेगा है कि नहीं क्योंकि cell तो वही है अब QC की value लिखो QC क्या है तो यार QC क्या है हमारा यह cell है तो जडन solid plus copper iron equals क्यों जडन में oxidation हो रहा है और copper में reduction हो रहा है है कि नहीं जडन में oxidation हो रहा है और copper में क्या हो रहा है प्यारे बच्चों reduction बात तो समझी पा रहे होगा ऐसा क्यों हो रहा है अरे यह पहला वाला अनोड होगा दूसरा वाला क्या तोड होगा साप साब दिख रहा है यह देखो oxidation हो गया है यह देखो reduction हो ठीक तो एक क्योंशी क्या बना जडन आयन concentration प्लस कोपर आयन कंसंट्रेशन यही तो बना बाकि सॉलिड है तो इवन वाले की वैलू डाल दो इवन वाले की वैलू मैंने डाल दी इसको अब इवन वाला concentration कितना है जडन का है 0.01 कोपर आयन का कितना बच्चों वन है ठीक अब इटू वाले की वैलू डाल दो इटू वाले की वैलू डालू तो इटू में यह नौट तो चेंज होगा नहीं भाई इनौट चेंज होगा क्या नहीं वो concentration पर डेपेंड नहीं करता मैंने अभी पीछे पढ़ाया था कि हापसल यदि सेम है तो हमेशा सेम रहेगा ठीक है और वहां पर इस बात पर फोकस भी कराया है अब यहार बातों पर फोकस तो रखना ही पड़ेगा अब जड़न का concentration कितना हो रहा है यह ठीक है और copper का यह है अब आप अपने आप देख लोगे देखो यह वैलू माइनस में है है की नहीं चेक करो अब सिंपल सी बात है यदि यह वैलू बढ़ेगी तो यह कम हो जाएगा और यह वैलू बढ़ रही है देखो यहां पर कितना आ रहा है 0.01 divided by 1 तो यह कितना है या 10 की पावर माइनस 2 तो यहां यह प्लस बन जाएगा और यह वैलू कितनी आए लाग 1 लाग 1 हो जाएगा 0 तो इसका मतलब साब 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 पता चला है E1 बढ़ा है E2 से क्यों क्योंकि लॉप की वैलू यदि बढ़ रही है तो यार E कम हो रहा होगा क्योंकि लॉप की वैलू जो है माइनस में लिखी है है कि नहीं तो E1 ग्रेटर देन E2 ऐसा कहीं लिखा है यह लिखा है अंसर हो गया नेक्स्ट सिंपल आप अराम से बात वोग समझो बहुत सिंपल कोश्चन आते हैं दा प्रेशर आफ हाइड्रोजन रिक्वाइल टू मेग दा पोटेंशियल आफ हाइड्रोजन एलक्टोड जीरो इन पेवर वाटर एग 298 कैल्विन देखिए वो क्या कह रहा है वो कुछ ऐसा कह रहा है कि याँ देखो यह हाइड्रोजन है इस तरह से हाइड्रोजन एलक्टोड तो आप जानते ही है न किस तरह का होता है यह होता है हाइड्रोजन एलक्टोड यह देखो बच्चो इस तरह से The pressure of hydrogen required to make the potential of hydrogen electrode is 0, in pure water, 298 Kelvin is. वो कहाई रहा कितना pressure चाहिए, कि hydrogen electrode का potential 0 हो जाए. तो मैंने का ठीक है, equal to E0 minus 0.06 divided by 2, log. Pressure of hydrogen, gas के लिए pressure, और HN concentration. है ऑस कि पावर तू है अब ये जीरो रखने कहे रहा है और ये हाइड्रोजन के लिए हम जीरो सपोस करके चलते हैं हम लोग यह मांते ना ECS सीरीज में लग्टरों केमीकल सेरीज तो लग्ट्रों केमिकल सेरीज में यह माना गया है कि standard reduction potential या प्यारे बच्चों इस टेंडर ऑक्सिडेशन potential hydrogen का 0 इस टेंडर यादि वो इस टेंडर नहीं है तो 0 नहीं है इस टेंडर को 0 माना गया है यह सपोस किया गया है ECS सिरीज में यह देखिए तो यह वैलू ऐसे रख दी अब इसको कर लो तो यार जब सॉल्व करोगे तो ज़र देखो कितना आ जाएगा तो यह आया 0.03 ॐ है 10 की पावर माइनस 7 तो यह 10 की पावर 14 हो गया अभ यह सब तो जीरो ही हो जाएगा एंटी लॉग लोगे तो टैन की पावर जीरो इक्वल टू यह आ गया तो पी एज की वैलू कितनी आ गई कि कितना प्रेसर लेना पड़ेगा इतना प्रेसर लेना पड़ेगा देखो कहीं है यह एंसर अब इसको कर लो इफ दा इसल ऑफ गिवन रियक्शन है जे निगेटिव वैलू वाट विल वी दा गिवन करेक्ट रिलेशन विट्विन डेल्टा जी एन एक्किलूब्रियम कॉस्टेट तो यार यह सब तो आपको पीछे ही पढ़ा चुका हो डेल्टा जी स्टेंडर इक्वल टू होता है पीटा जी स्टेंडर इक्वल टू एक फार्मूला आपने और पढ़ा है यह भी होता है केमकल इक्लूब्रियम में पढ़ाया है लॉग आर टी क्यों एक्क्लूब्रियम यह देखो अब यह इसकी वैलू पाजिटिव है क्यों यहां से निकल आई है तो इसका मतलब इसकी व सबस्क्राइब जने डिंगेटिव है तो यह पाजू आएगा तो यह पऐरा दिया अप यह पास्टिव रख दिया तो इसका मतलब यह निकलूंट पाजच्च्च्छेघ्च्छ होगा और निगेटी होने का मतलब लॉक की वैलो लस दहना मानोगी यदि लॉटकर टेहु तब लोग की वैलों लैस देशनर रखनीर चे इस विद्धा नर्टी वैलू 29 सप्रे खेंशी करबन है अनदा लीउड शूर्द कंस गृत not possible it is यह electrochemical series का question है हम लोग उस जगए पर करेंगे इसको ठीक है कि नहीं अब इसको कर लेते हैं देखिए यह question क्या है है यह hydrogen gas electrode is made of dipting bit platinum wire in a solution of SCL at pH equal to 10 by passing hydrogen gas around the platinum wire at one atmospheric pressure the oxidation potential of electrode will be तो निकाल देंगे यार oxidation potential hydrogen का निकालना है तो oxidation potential के लिए oxidation reaction करो तो oxidation reaction क्या होगी मेरे दोस्त यह भाई तुम oxidation potential पूछ रहे हो मैंने आपको पढ़ाया था कि यदि कि oxidation potential यहां रखोगे तो यहां पर भी oxidation potential चलेगा ठीक है और 0.06 divided by n n की value 2 log अब क्या लिखोगे एक मिनट प्यारे बच्चो अब क्या लिखोगे h n की power कितना प्लस 2 और pressure of hydrogen ऐसे अब जला देको यार प्यारे बच्चो इसकी value अपने को निकान लिए और यह इस टेंडर है इस टेंडर अभी मैंने बताया था जीरो होता है यह 0.03 हो गया लॉग कितनी दिया है तो यार अभी पी आइनिक equilibrium पढ़ा के गया है वन सौट आइनिक equilibrium हुआ है कि नहीं तो यह मैंने पढ़ाया था तो पी इक्वाल टू टैन होगा तो एचाइन की वैलू कितनी हो जाएगी 20 हो गई प्रेसर आफ हाइड्रोजन कोश्चन में कितना दिया है वन जब वन दिया है तो इसमें 20 का मुल्टिप्लाई हो जाएगा 0.03 into 20 है न तो जरह बताना कितना आ जाएगा तो साथ आ गया साथ का मतलब क्या हुआ एक जीरो यह आ गया है कि यह आएगा ना 0.6 तो 0.59 यह वाला आ जाएगा अरे मैंने इसको एप्रॉक्सिमेट 6 ले रख्था है ना तो यह ऐसे आएगा ना जीरो साथ ठीक है कि नहीं और यह आ जाएगा एक मत देख लो या डिवाइट करके ज़रा बेर देखना कल्कुले हाँ यह वाली वैलू आ जाएगे ठीक है कि नहीं यह देखो वैलू 0.9 वाली वैलू बस डायरेक्ट फार्मूले लगाने हैं बस आप थोड़ा सा धिमाख लगाते रहिएगा जड़ा सा बस जड़ा सा देखो एब बटन सेल यूजड इनने वाच अच्छा वाच इस फंसन फालोईंग ठीक है अधा वस्लड पोटेंशल विल भी हमें सेल पोटेंशल चाहिए तो यहाँ देखो हमारा सैल क्या है यह ऐसा सेल बनाना है तो गौर से देखे हमें यह सैल चाहिए प्यारे बच्चों अब इस सेल को बनाओ तो गौर से धेखो जड़ां का हमारा क्या हो और ऑक्री का क्या हो रहा है सिल्वर कप्या हो और हरा है और इस एल की फार मुला क्या होता है यह सेल एक स्काइब पोटेंचिसाल माइनस ऐशल reduction potential of anode तो अब जड़ा देखो reduction potential of cathode तो पहले देखो cathode कौन है 0 से plus 2 यह तो anode हुआ oxidation हो रहा जै यह क्या है plus 1 से 0 यह cathode हुआ तो इसका हमें reduction potential रखना है और यहाँपर इसका reduction potential दिया है ऐसे इसका हमें reduction potential रखना है वो भी दिया है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा ऐसे अब जोड़ लो दस नौ एक दस अना पॉइंट यह लग गया एक एलक्ट्रॉन बोल्ट आ रहा है वैलू ठीक है एक एलक्ट्रॉन बोल्ट वन पॉइंट वन आ रहा है क्या देखो जो रहा दस जीरो साथ तीन दस एक ग्यारा हाँ वन पॉइंट वन जीरो एलक्ट्रॉन बोल्ट वैलू आ रही है आंसर आटे ठीक है प्यारे बैच्चो आप जीद कर रहे हो तो एक कोश्चन और कर लेते हैं इस टेंडर लक्ट्रोड पोटेंशिल दिया है दर रुडूसिंग पावर हाँ यह एलक्ट्रो कमेस्ट्री में ह है कोश्चन में अभी पीछे करा किया हूँ वर्बल में में द्यानए और इक हापसल यह दिया है ठीक है और एक हापसल मेरे प्यारे बच्चों यह दिया है ऐसे अब वो इस हापसल का potential हम से पूछना चाहते हैं बताओ कैसे निकलेगा दो हापसल देके तीसरा हापसल पूछ रहा है तो क्या होगा डेल्टा जी एड़ होगा इसका डेल्टा जी अब देखो दोनों का डेल्टा जी एड़ होगा यह प्लस वन प्लस वन कैसे लिख दिय चाहें अच्छा यह मेरी मिस्टेक है आना प्यारे बिच्चो पिंप हिमें निकालना थि कि कितने लक्ट्रॉन के सेंज एक है히 एक एक की बैलु कितनी दिया पहले वाले का बोल्टेज कितना दिया है दोस्त जीरोअ कॉइंट 2005 माइनस दूसरे में कितने लक्ट्रॉन enduring exchange है 1 f ecl की value कितनी दी है plus 0.5 अब यार solve कर लो f f f minus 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 तो यह आ गया equal to 0.15 plus 0.5 divided by 2 तो 65 divided by 2 तो 0.325 ऐसा देख लो यह answer आगे ठीक है कि नहीं कर लोगे देखो यार जो भी question है वो सब तुम्हें आ जाएंगे बस तुम अपनी बातों को अच्छे से लगाते चले जाओ अब इस question को देखो देखो और समझो दा इस्टेंडर लग्टोर्ट पोटेंशल अब SN4 तो SN2 इस इतना दैट फार दा कॉप क्रोनियम 3 प्लस क्रोनियम इतना दा टू कपल इन देयर इस्टेंडर इस्टेट अर कनेक्टेट तू मेके सेल अब गौंध समझो अभी देखो अभी दो चीजों में दो चीज़ों सब्सक्राइब करना गया तो यह देखो है तो हम डायरेक्ट ऐसा लेक्ष सकते हैं आप हमें delta g एड़ करने की ज़ुरूद नहीं है है अब हम direct लिख सकते हैं Reduction Potential of Cathode minus Reduction Potential of Anode अब Reduction Potential of cathode Cathode कौन होगा ऐन चोन ओगा बस हम ल्हों को यह देखना यह अब जिसका reduction potential ज्यादा होगा वह reducing है मतलब वह अपने में reduction करेगा तो ज्यादा reduction potential किसका है इसका है प्लस है तो इसका मतलब यह कहेगा मैं खुद reduce हूँगा क्यों मेरा potential ज्यादा है तो मैं reduce हूँगा तो इसका मतलब यह क्या है यह cathode बनेगा और यह anode बनेगा तो इसका Oxidation Potential लखो, sorry, तो Reduction Potential आप Cathode, Cathode ये बना, तो इसकी value पहले रखो, और Reduction Potential आप आइनोड, आइनोड ये बना, तो इसकी value ये रखो, अब देख लो यार, जुड़ो गया, अब solve कर लो, तो ये कितना हो गया मेरे दोस्त, 9, और ये कितना हो गया, 8, ये आजया, बात तो समझ पाए मैंने कैसे किया, आइनोड और Cathode पैचाना कैसे, मैंने अभी आपको पीछे लिगाया था, जितना ज़्यादा potential होगा, उतना ज़्यादा उसके reduction की tendency होगी, इसका मतलब इसके reduction की tendency जब्यादा है, तो जिसमें reduction होटा हो गया, तो फिर एनोड हो गया, तो इसका पहले इसका रकना है, क्योंकि हमें ऑलेud का रखनेना है, फिर एनोड वाले का रखनेना है, आनसवर आजाएगा, आनसर आजाएगा, लेक liquidity की पूछे है, चाहिए, अब इस question को को कर लिए, अब देखो या, for the reduction of silver iron, silver iron का reduction हो रहा है copper से, तो ऐसे हो गया, यह देखो, अब वो पूछ रहा है, इस reaction का delta E, sorry, इस reaction का E इतना है, एक बार चेक कर लेना, standard वाला है, कौन वाला है, standard वाला है, तो delta G standard पूछ रहा है, मुझे नहीं लगता है कि इसको मुझे लगाना चाहिए, यह तो आप ही कर लोगे, मतलब आप तो सारे question कर सकते हो, इसमें simple value डालनी है, N की value 2, क्योंकि 2 electron का oxidation, 2 electron का reduction हो रहा है, F की value 96500 कूलाम, और E की value उसने खुद दे रखी है, अब इसको solve कर लो, अब solve कर लोगे, तो हमारी value आजाएगी, मगर यहाँ पर दिक्कत आएगी, value अभी नहीं मिलेगी, क्योंकि unit नहीं सही है, यह देखो, यह हमारा अच्छा bolt में है, और यह किलो जूल, ठीक है, तो जूल, जूल में आएगा, फिर bolt में है, तो जूल में आ ऐसे आप से question पूछे जाएंगे मेरे दोस्तों, चलो, और आंगे बढ़ते हैं, अगले topic क्यों है, अगले topic क्यों है, यह क्या होता है, इस बात को हम फीछे discuss कर चुके है, यदि आप सभी बच्चों को अच्छे से याद हो, तो हम लोग ने इस बात का discussion किया कि electrochemical cell क्या होते है, electrolyte cell क्या होते है, मगर फिर भी हम लोग फिर यूजरी इसको कर लते हैं, दखो electrolyte cell होते हैं, यह पहली बात non-spontaneous cell है, non-spontaneous cell है, इसका मतलब क्या हुआ है, इसका मतलब यह हुआ कि यह external force पर काम करेंगे, इसका मतलब हुआ, इनका देल्टा जी जो होगा वो greater than zero होगा और ये कब तक काम करेंगे जब तक हम अच्टरनल एजेंट लगाएंगे मतलब कोई एक्स्टर्नल फोर्स देंगे अना वर्थ इन प्रजेंस ओफ प्रजेंस ओफ एक्स्टर्नल एक्स्टर्नल फोर्स यहां पर क्या होगा हमारी बैटरी हो एक्स्टर्नल फोर्स यह बैटरी है ठीक है हम बाहर से इसको बोल्टेज देंगे बाहर से बोल्टेज देल को सलका वर्क कराई है अपने आप वर्क नहीं करेगा तो अलक्त्रोलेटिक इसल होते क्या है नॉन इस्पॉंटेनियस होते हैं जिसकी वजय से इनका डेलटा जी ग्रेटर दन जीरो और डेल्टा जीरो है तो इसल मेरे दोस्ट कैसा होगा तो अर्वक कैसे करेगा वार्किंप्रेजंस प्रेजिंस और एक्स्टर्नल फोर्स हमेशा एक्स्टरनल फोर्स की प्रजिंस में वर करेंगा कैसे वर करता है यह हम आपको सिखा देख देख देखुए अब हम लोग इसका वर्ट सिखाते हैं तो गौर समझेगा हम एक बैटरी वो बना रहे हैं एलेक्ट्रोलैटिक शेल बना रहे हैं ठीक है वो कैसे काम करता है जिरा सब्सक्राइब तो देखें देखुए एक कमपार्टमेंट है ठीक है अब जादे कि इसमें हमने क्या किया कोई एलेक्ट्रोलाइट भर लिया इस तरह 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 यह हम लोगों ने लेक्ट्रोलाइट भर रखता है और इस पर हम लोगों ने लगा दिया एनोड और कि यह हमारा नोड हो गया है एक फुरा सर रफ्प कर सकते हो इसकी जाए इसका है अ यह हमारा लोड हो गया है हुआ हुआ है कलर चेंज कर लेते हैं और इसी तरह से हमारा आपको समझेगा अ कि देखो प्यारे में अब ध्यांदी ठीक है और यह हमने लगा दिया अब बैटरी गैल्वनों अब देखिए किस तरह से यह काम करता है इसको काम करना सिखाते हैं तुझरा सबसे पहले समझना अब होने क्या जा रहा है वर्फ करेगा अब बैटरी सबसे पहले ईलकराण से अब अब ग tip बैटरी सबसे पहले लक्रॉन डेती है ऐसे अब इस अब डिगो बैटरी अलकरॉम तरह इस तरह से अब जब इलक्ट्रॉन देगी तो Suq कैसा हो जाएगा निजिए अब होगा हो जो इसमें positive iron है यह देखो जैसे suppose करो के नसी अलक्रोलाइड है suppose कर लिए कि आयने सी यल यहांपर electrolyte भरा हुआ है तो positive iron क्या होंगे इसकी ओर भगेंगे है और जाकर यहांपर क्या हो जाएंगे रिडूस हो जाएंगे इसालिये इस इसका नाम रखा जाएगा कैफोर सब्सक्राइब करेंगे और फंट किया करेंगे तो यह क्या करेंगे अपोस करेंगे क्यों वायर से आ रहा है लग्राइब करेंगे तो वह वापस करना खुल करें तो जब रिपल करें वापस करना खुल करें घडि तभी एक हैं आएंगे कि और मैटल को क्या करेंगे us कर देंगे मैटल को कुछ ऐसे लक्रों मिलें यह आ तरी किया हुआ हुआесब्सदों और इसी कर नाम आप क्या रख़ोगे एा करफ physical अब जब ऐसा होता रहेगा तुझरा देखना क्या होगा बैटरी के पास एलक्ट्रॉन कम पढ़ने लगेगे तो देखिए क्या होता है यहां से एलक्ट्रॉन निकलेंगे और बैटरी को मिलेंगे और जब यहां से लक्ट्रोन निकलते रहेंगे तो प्लस चार्ज बढ़ता रहेगा खुछ समय बाद उतना ज्यादा हो जाएगा कि अ क्या करेगा लप्रॉन को खीच के रखेगा अपने पास डूटू अट्रक्शन वोड तब क्या होगा अपने इसको देदेगा अपने अपने इसको देदेगा कैसे कुछ इस तरह से जो हमारा निगेटिव आयन होगा ठीक है सपोस्करों त्acy online बुक्त करेगा मुपनीव हो जाएगा सील टू में और दोल और चौड देगा में वह लुए लेक्ट्रॉन किसको मिल जाएंगे रॉड को मिल जाएंगे जुप ईस तरह यहां गई यहां तरकिट हो गया है और यह तो इस तरह से काम करता है इलख्ट्रो से उसके अक्रेंट करता jumped अप्रवाइब बाहर से एक्सटरनल वो एक्सटरनल फोर्ट कोन हैं हमारी बैटरी जो इसको इलक्टरण प्रोवाइट करा रही है इस तरह से गल्वनिक रसके और इस तरह से काम कर रहा हो पर इसमें इसकी वर्किंग इंपॉर्टन नहीं है इसमें इसकी important है electrolysis reaction कि वो electrolysis reaction वो कैसे रही है तो अब हम इस बात को थोड़ा आँगे बढ़ाते हैं इतना तो काम समझ गये न कि अलक्तोलाटिक सल होता क्या है और किस तरह से काम करता है इस तरह से काम करता है अब कहानी को थोड़ा आँगे ले चलते हैं जरा बात को समझें अब हम यह बताते हैं कि यदि कोई electrolytic सल है तो उसमें किसी ना किसी का reduction होगा किसी ना किसी का oxidation होगा तो वो हम कैसे समझेंगे जरा देखो यह हमने एक ऐलक्त ट्रलाइट एक सैल बनाया ऐी गैक एतु मैं अब इसमें कि एक करीक है भर है दॉप देखिए घित इसमें एक लक्त अब्र ना इक फूलाईट हदिया कुछ इस तरह से सही और सल्पीर अलग्त हो अब इन्हीं मेंसे कि एक का रडक्शन होना है इन्हीं में से कि एक का akdent होना है कि अलजो जयर्नले कि ऑते हैं इन इन इनक्रॉल लगया होते जो यह यह अलगाते हूं वो जननर अल जा गवले हिस्ट यह जो इलएक्ट्न सब्सक्राइब करेंगे नहीं तो पार्टिसिपेट कुण करेगा अलट्रो रट्र लाइट जब एक का ऑक्सिडेशन होगा किसी एक करिदेशन तो दियार गौर हैं और जो एनाइन है मतलब उसके पास माइनस चार्ज है और दोस्त जब उसके पास माइनस चार्ज तो बहुंत रूप रॉंस नकालने को क्या कहते हैं और ऑप इसका हमें कॉमसेट ली करना है हमें सब्सक्राइन कर और यहां का ταकि मरह का चम्हाइन करू có कॉट कॉस्पा CHF fourघ का और उकश कॉस्फों करना है और ही अब ज़रा। खानी को और आंगे चलते हूं है जब दोस्टक्र Donuts a नहीं तो है दो कटान दूम में अब कटाइन दो है तिदरा एनाईन चेक करके लेको ऐनाईन इन वी दो है एक हमारे पास सुलफेट आयन फिर और को सब्सक्राइब गजल से तो ऑनाएन और बो कटाइब अब दो नंडो कटाइब में से किसका टैक्स अंगरा आं किसका औक्ष सिक्ट कर देखो हम से लोगों आपको स्ट्रीर श Benny के अधिस का रेड़ीजन पोटेंशल जादा होता है उसका की प्रॉब्लम यह कि हाइड्रो और कॉपर UX पोटेंशल किस्का पता नहीं है त्षब्सक्राइख में लिए निया पर दिया नहीं है कि नियों है तो चलो मैं अपनी चरफ से आभी बता देता हूं अभी है अपनी चरफ सेता हूं फिर इसको तो हमको याद करना पड़ेगा क्यों क्योंकि हम लोग ने इसकी डिपोजीशन स्रीज बनाई है उस स्रीज से फिर हम निकाले तो सबसे पहले तो अभी मैं बता देता हूं आपको क्लू के फाम में हाइड्रोजन का इस टंडर अलक्टोड पोटेंशियल कितना होता है जीरो हो को और जो कॉपर का इस टंडर अलक्टोड पोटेंशियल होता है संटेंचियल होता है जीरो lif क्ला यह बहुंत क्लस यह घकर बetry हाइट्रोजन हूँ है इसमेड्रोजन की सब्सक्रत ज्यूदाइब in क्योंकि ऐलक्रोड पोटेंशियल ज्यादा है वही क्या करता है होता है क्योंकि अलग्ट्रोड पोटेंशल की वैलू क्या बताती है अलग्ट्रोड पोटेंशल की वैलू बताती है टेंडेंसी टू लूज और टेंडेंसी टू गेंडेंसी टू गेंडेंसी जादा है और यदि आउक्सिडेशन पोटेंशल जादा है तो इसका मंदब उसके तो तो हमारे पास रिएक्षन क्या हुई हमारे पास रिएक्षन दोस्त यह हुई तो हाइक्डोजन और कॉपर में से छो पर क्यों कि कॉपर का एक्ट ठीक है अब प्रॉब्लम समझते है हमारे पास कि हम रिडक्षन पोटेंशियल कैसे याद रखे यह तो मैं ने बताया है इसके लिए हम लोग करेंगे अभी अभी अलग्ट्रो केमिकल सिरीज दो मेड़ बस रुख जो अब जर देखो एनाइन एनाइन हमारे पास दो है अब इ यदि हैलोजन है तो हैलोजन को ऑक्सिडाइस कराया करो नहीं तो ओचैन को हैलोजन है तो हैलोजन को ऑक्सिडाइस कराओ नहीं तो ओचैन को क्या हैलोजन आयन है नहीं तो फिर ओचैन का ऑक्सिडेशन कराओ और चैन का जब भी ऑक्सिडेशन कराओगे तो ऑक्सिजन गै इस तरह से रियक्षण आरेगी जैन नहीं इस तरह से तुझरा गौर से मेरे कॉंसर्ट को ध्यान देना कि यहां पर हमने आपको क्या कांश्ट बताया है मैंने कहा कि यदि हैलोजन है तो हैलोजन का ऑक्सिडेशन कराओंगे यदि हैलोजन नहीं है तो दोस्त हमेशा ओचान क जब कराओंगे तो ऑक्सिजन गैस होगी और चार अलक्टान का वारीयेशन होगा इस तरह से रियक्षण होगी यहां पर यह माइनस तू है और यहां पर यह जी ओगए तो मैंने क्या बताया कि जब भी अलक्ट्रो लिशिज होगी तो कटायन का क्या करोगे रिडक्षण कर ज्यादा है उसको रुडूस कराएंगे एनायन एक से ज्यादा हुए तो क्या करोगे एनायन एक से ज्यादा हुए तो हम दोस्त इतना करेंगे कि हैलोजन है तो हैलोजन का रिडक्षण कराएंगे नहीं तो और और जरूर होगा क्यों क्योंकि एलक्तोलाइट हमेशा और यदि आयन है और यदि यह पतलते हैं क्यों सोचेंगे नहतं है प्रॉब्लम मेरे दोस्ति यह एक रिड़क्षन पोटेंशल की वैवलु कोश्टन में नहीं दी जाएगी तो बच्चा कैसे पकड़ेगा तो किसका रिड़क्षन पोटेंशल जादा है किसका रिड़क्षन पोटेंशल कम है तो उसके लिए हमको पढ़ना पड़ेगा प्रॉक्षन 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 increasing order of standard reduction potential of given half-cell half-cell which is calculate with respect to hydrogen hydrogen of cell जरा इस बात को अब आपक्षे से आप समझें कि ये क्या लिखा है देखो मेरे दोस्त कि ये क्या लिखा है इस बात को समझें ये जो सिरीज होती है वो increasing order की सिरीज है किसकी reduction potential की इस टेंडर रड़क्षन पोटेंशियल की increasing order की सिरीज है और ये सिरीज किसके respect में लगाई गही है hydrogen electrode के respect में लगाई गही है मतलब एक electrode हमेशा fix रहा है hydrogen electrode एक electrode हमेशा fix रहा है कौन hydrogen और hydrogen electrode का इस टेंडर रड़क्षन पोटेंशियल हम कितना सपोस करते हैं मैं अभी पीछे बता के आया हूं आपको जब मैंने वहां पर पढ़ाई पढ़ाया है हम लोग सपोस करते हैं जीरो कौइंट जीरो जीरो एलक्ट्राण बोर्ट सपोस करते हैं होता नहीं होता इसके जीशाया देन के आथप सबस्क्त है हम यह सपोस्ट तो हमने क्या किया हमने एक हाफ ऐल में लगा भाव्या इस्टंडर हाइड्रोजन लग दूसरे हाफ में कभी लीशियम लगाया थक्साइद कभी फूटेसियम लगाया तभी हमने क्या किया लगा यह कैलसियम लगए ev Пока मैंने एक तरफ लगा दिया और लगा दिया मेरे दोस्ता आया इसин और लिए फिरीज पीन高ح सुरु का एक सीय जाता है और रिंगतर तरफ लगा दिया है और दूसरी तरफ मैने लगा दिया मैटल का लगा लक्रत आज है है जिरो जब यह जीरो है तो जड़ा बताना है पोटेंशयल की बैलो किसके वरावर आएगी और अब यह कुंछ जाए है यह मैंने हाइड्रोजन का पूँआए तो जो रिदिंग आईगी जो आप रीडिंग लोगे हाँे में बॉल्टा मींटर में जो रीडिंग आएगी दक वुल्टiveness में जो रीडिंग आएगी वो इसी के हाथ सेल की तो रीडिंग होगी क्योंकि यह तो जीरो है तो बोल्ट अमीटर में जो भी रीडिंग आ रही होगी वह रियलटि में क्या होगा reduction potential of metal half cell अब इस तरह से हम बार-बार metal change करते गए और बार-बार value निकालते गए और उस value को increasing order में arrange कर दिया उस value को increasing order में arrange कर दिया उसी को कहा जाता है electrochemical series arrange increasing order of standard reduction potential of given half cell which is calculated with respect to hydrogen half cell जिसको हम लोगने क्या suppose किया है जीरो जीरो सपोस किया है उसके respect में यह निकाला गया है ऐसे इस तरह से suppose करके निकाला गया है और यह increasing order की series है hydro इसका जो होता है इसका होता है minus three point zero two electron volt इसका होता है minus two point nine eight electron volt मगर हमें potential की value याद नहीं रखने हैं हमें क्या याद रखना है अभी में बताऊंगा हमें बस series याद रखने हैं कि द्यान लखिए NCRT में उल्टी series लिखिए हमने दूसरी तरह की series लिखिए NCRT में रिडक्स है लीटियम सबसे नीचे है क्यों क्योंकि उन्होंने series अरेंज की है decreasing order of standard reduction potential decreasing order of standard reduction potential हमने series पहली बात समझ में आई क्या की series आई कैसे है इंक्रीज कैसे बनाई गई है एक तरफ hydrogen को fix कर दिया गया है और दूसरे हाफसल को बार बार हम चेंज करते रहे हैं और बोल्टा मीटर में जो voltage की reading आई है एक्च्वल में वही reading किसकी होगी हाफसल potential की reading होगी क्यों क्यों क्योंकि यह तो है और उस रीडिंग को हम बार बार रखके एक series बना लेते हैं इंक्रीजिंग और की उस रीज को ही एलक्त्रोकेमिकल सीरीज कहा जाता है अब यह सीरीज होती क्या है यह याद रखना बहुत जरूरी है तो इसके लिए आपको मैं series याद करना तिखाता हूं तो series याद करने है का भी दो का गूरूप होता है कभी चार को गुरूप होता है कभी पांच मुको करता इसी तरह कर सबस्क्राइब पॉन बाबा साइकल तुमार सानों मुहम्मद अली बाबा साइकल जामते ही यह वाबा साइगल यह पटियाला है सब चंदिघड का पॉप सिंगरी ठीक है कभी कभी आप लोग गहीं गंजा सा है बाबा साइगल अप तो काफी एजेट भी हो गया होगा तो बाफा जाएगल व मेरी गाड़ी में बैट जाब उसके आंगे पीशी का मुझे याद नहीं है तो तीन फ्रेंट थे बाबा सैगल कुमार सानु मुहम्मद अली कुमार सानु को सभी लोग जानते हैं वो भी सिंगर है और मुहम्मद अली आप जानते हैं यूएस का बॉक्सर है नहीं थे चारपा और पीना दोनों खुब दबा के चलता था खाते थे पीते अब जब आप सभी बच्चे जानते हैं कि जब खाओ वे और पीओगे पीओगे तो कहां इफेक्ट मारेगा लीबर पर फिड़नी की तो यार जब ज़्यादा पीते थे उनकी लीबर फिड़नी में इंफेक्शन आगया लीबर फिड़नी खराब होने लगी तो तीनों लोग डास्कर के पास गये डॉक्टर से बोला डॉक्टर साब ये टेंसन की बात है तो डॉक्टर ने का ठीक है मुंबई आ जाओ ठीक है यहीं पे हम आपका इलाज कर देते हैं अब बिचारे तीनों लोग डढ़ते ह हुए गये ठीक है डॉक्टर के पास जाने तो सभी को डर लगता है तो बिचारे डरते हुए गये और उन लोग को ऑप्रेशन हुए ऑप्रेशन हुआ ठीक हो घए मगड़ अप्रेशन होता है को आप जांते हो लोग कमजूर हो जाते हैं यार यह्य तीन भी कम जोर हो गए को चला चलते हो लोगों पटीए timber का वहां पर मेराँ तो दबा के खाएंगे फिक है टीक है और जब स्थी हो şunu कर दी हो ठीक है और तीनों लोग वहां गए अच्छे से रहने लगें खाया और से तो एस यूजवल हिंदी फिल्मों की तरह हैपी एंडिंग हो गई अब इस कहानी को जड़ा थोड़ा सा सिंकुनाइज कर दो क्या क्या थे तीन फ्रेंड थे बाबा साइकर कुमार सानु मुहम्मद अरी ठीक है क्या करते थे खाते पीते जिसकी वज़े से उनको कहां इफेक् क्या हुआ लिवर और किगनी में इंफेक्शन था इसलिए मुंबई गये मुंबई जा क्या ओपरेसन कराया वापस कहा है पटियाला आए बस इतनी बात याद रखे अब इसको बोलने का तरीका सिखाता है जड़ा देखों अ कि प्रॉब्लम क्या थी लीबर पेशेंट क्या खुँञां पर्लिकरा नतलीं मुंबई जाकर कहां करते हैं कहां गया थे मैंने का था सिर्य आपको सिक्वन से याद रखना है चीन प्रेंट थे बाबा सैकल कुमार सानु मुहम्मद अली कहां गया मुंबई गया ऑपरेशन कराया वापत कहा है पट्याला आए बस इतनी कहानी को याद रखना है लीबर पेशेंट कैसे पेसेंट थे आइरं कि किडनी को निकलवाकर अब थोड़ी इस पेसल टाइप की कि टनी तो ध्यान लखना मुंबई जाकर मुंबई जाकर हम जाकर क्या कि या था तीनों लोग हाई कैप्सूल हमसे लेने सिल्वर का पतियाला आए किड्नी निकल जाएगी तो दवाई भी तो लोगे अदवाई लेके पतियाला आओगे तीनों लोग हाई कैट्टूल हमसे लेने सिल्वर का पट्याला आए अब बस ये सीरीज है अब इसी सीरीज को जरा एक दो बार बोल दों लीबर पेशेंट बाबा सैकल कुमारशानू मुंबई जाकर गय क्रोमोशोम आयरन की किड़िनी को निकलवाकर तीनों लोग हाई कैट्टूल हमसे लेने सिल्वर का पट्याला आए तीनों लोग हाई कैट्टूल हमसे लेने सिल्वर का पट्याला आए क्या कैसे याद रखोगे लीबर पेशन्ट पहले सिरीज याद रखो फिर सबसेट कर दूँगा लीबर पेशन्ट बाबा सैकल कुमार कानू मुहम्मद अली मुंबाई जाकर क्रोमो शूम आइरन की किडिनी को निकलवा कर सिरीज का तीनों लोग हाई कैफसूल हम से लेने सिल्वर का पटियाला आए यह इंक्रीजिंग ओरडर की सिरीज है मतलब स्रीज सीधा नीचे की ओर जा रही है आप एक लाइन से लिखेगा सौरी आप एक लाइन से लिखते चले induced आएसे शीरी से चलती चली जा रही ये नीची की और एमजी के बाद Science Aasat meer हाबaggio के सीरीज यहांद ठाक सिरीश पहुंच रही है खतम हो प्र एक सृष्ता आफंद दिरे मित्म भी समझाईए और फिर इसके रूल van याद कैसे करोगे लीबर पेशेंट बाबा सहेगल कुमार शानु मुहम्मद अली मुंबई जाकर प्रोमोशोम आईरेंड की किड्मी को निकलवा कर तीनों लोग हाई कैपूल हम से लेने सिल्वर का पठियाला आए तो तीन दोस्त कौन थे तुमार ठीक है बाबा सहेगल कुम कुमार्शानु मुहम्मद अली लीबर पेशेंट बाबा सैगल कुमार्शानु मुहम्मद मुंबई जाकर क्रोमोशोम आयरन की किड्नी को निकलवा कर तीनों लोग हाई कैप्सूल हमसे लेने सिल्वर का पटियाला आए अब इस सीरीज को अरेंज करने के साथ साथ अब इनकी मीनिंग को समझाना शुरू करते हैं मतलब यह हाफसल है कैसा हाफसल है इसका मतलब इसका इलक्टोर्ट पोटेंशियल कैसा है ऐसा है कि जितने भी हाफसल इस अब जिर्दि लीवर कम अन अब मीनिंग समझा रहे हैं लीवर्ट लीवर मतलब वराए 일반 मतलब को देस्यम पैसंट ulations शेया थाम सातर पोटेंटी एक है कुटेंटे से आऽ एक हां थे सी एक है भाबा मतलब यह सहगल सहगल मतलब एससार kumar CA किमार सिखे सानु मतलबanalमjat मतलब लीकल बाश्यन पैशंड पैशंड मतलब को टी एक जैसा मुंब़मद एम जी अली एलमुनियम मुंबई मन जाकर जैनन क्रोमोशोम ती आर आरन की एफीच किडिनी तीडी को तीयो निकल वाकर एनाई इन लोग लोग मतलब लैड हाई मतलब हाई डोजन कैप्टूल मतलब काउपर हम से मतलब एच जी ठीक है सिल्वर मतलब एजी पटियाला मतलब पीटी आय मतलब एउ थोड़ा सा सेटिंग आपको याद रखने पड़ेगी मगर बहुत इजी है इससे हमको स्रीज याद रहती कि कौन नीची है कौन ऊपर है लीबर एलाई पैशेंड पैशन मतलब पोटेसियम के बाब साइगल एसार कुमार पीए सानु सोडियम मुहम्मद एमजी अली एल्मुनियम ठीक है तो लीबर पैशन बाबा साइगल कुमार सानु मुहम्मद अली कहां गए मुंबई मुंबई मन जाकर जडन प्रोमोशों सी आर आयरन की एपी टिडनी सीडी को सीयो निकलवाकर एन लोग मतलब लेड तीनो लोग हाई एच कैप्सूल सी यू सिल्वर हम से लेने एची सिल्वर का एजी पटियाला पीटी आए यू यह देखें अब इस सीरीज की तोड़ा सा खास बाते बताते हैं इस सीरीज में हाइड्रोजन का लग्टोर्ट पोटेंशियल हम लोगों ने जीरो जीरो सपोर्ट किया है तो इसका मतलब हाइड्रोजन के जो नीचे वाले लग्टोर्ट पोटेंशियल है वो पाजटिव है तो हाइड्रोजन के ऊपर वाले लग्टोर्ट पोटेंशियल जो है वो निगेटिव है यह निगेटिव है इन सब की वैलू निगेटिव है इन सब की वैलू निगेटिव तो हाइड्रोजन के ऊपर वाले जो हैं वो सब निगेटिव पोटेंशल रखते हैं हाइड्रोजन के नीचे वाले जो हैं वो सब पास्ट्यू पोटेंशल रखते हैं वो सब कैसा पोटेंशल रखते हैं पास्ट्यू पोटेंशल लखते हैं तो हाइड्रोजन के ऊपर वालों का अलग्टोड पोटेंचिल निगेटिव है हाइड्रोजन के नीची वालों का अलग्टोड पोटेंचिल पाजटिव है हाइड्रोजन के नीची वालों का अलग्टोड पोटेंचिल पाजटिव है हाइड्रोजन के ऊपर वालों का से समझ्झे तार जो नीचे होगा नीचे वाले। का रिडक्सिन पोटनसिल जदा होगा तो नीचे वाले अलिमेंट का हमेशा रिडक्सिल रहेद को होगा हा ना है कि तो शेरीज में जो भी नीचे होगा शेल एलक्ट्रों our chemical कि आ भी कि daytime मतने चेहं, स्यरीज में जो lower element होगा lower element उसका हमेशा reduction होगा lower element का उसका क्या होगा हमेशा reduction होगा अब तुम समझ गया होगे उपर वाले का क्या होगा oxidation होगा तो series में जो नीचे होगा उसका reduction होगा अ क्यों कीज करute दा होगा क्योंकि व्याव प्लस यहा रही है ना कि तो series में जो नीचे होगा के reduction potential जादा होगा अभी मैंने जो हाफसल बनाया था जरह में दो कटायन थे कॉपर आयन था एचायन था अब बताओ स्रीज में नीचे कौन है कि कर लो हाई कैपसूल हाई मतलब हाई टोड़ेजन कैपसूल मतलब कापर कापर नीचे तो कॉपर का रिडक्षन हुआ है यह देखो कि हमें पोटैंसियल की वैलू नहीं याद मगरा हम रिडक्षन करना सीख गांये कि किसका रिडक्षन करें कि स्टनापल कि ना करें क्यों क्यूंकि हमें पता ओँगा सीज में नीचे तो नगा बस सीृ deusz इंपॉर्टेंजई यह고 नीचे कौन है उपर और वह आपको अपने आप याद हो जाएगा क्यों हाई मतलब हाइट्रोजन काप कैप्सूल मतलब कॉपर इसको अब कॉपर नीचे तो बस कॉपर का रिडक्शन करते हैं यह भी कहीं पर कॉपर और जिंक एक साथ पढ़े हूं सपोस्पर यहां पर यह हो सब्सक्राइब का मिक्शर होता है तो बताओ जैड़न और कॉपर में कौन रिडक्शन करता है क्योंकि अब तो तीन मैटन हो गया जैड़न हो गया कॉपर हो गया है किसका रिडक्शन होता तो आप सिरीज पढ़ते हैं लीपर पैशन बाबा सैगल कुमार शानू मुहम्मद सब्ट अली मुंबाई जाकर जैड़न यहां पर यहां पर जैड़न पहले आया है मुंबाई जाकर क्रोमोशोम Kyauden-resham, iron की Kidney को निकलवा कर high capsule high आब आया Capsule आब आया सबसे नीचे कौन आया पर तो आपा रडेक्शन होगा फिर किसका होगा मालोच hyper reduction करेण zg आपर कुंगत यह समझ रहो क्यों सबसे रिडक्षन किसका होता जो सिरीज में नीचे अब जो सिरीज में नीचे है उसका रिडक्षन होगा और तक तक होता रहेगा जब तक वो खतम नहीं हो जाता है कि जब खतम हो जाएगा तब दूसरे का चालू उ जब दूसरा खतम हो तो हमेसा ध्यान नकना серь स्कर रिड की संहो कोष्ण पूछे जाते हैं लेखो मैं वह अपको कॉश्ण भी आपको बताता हूं हम लोग किसकी electrolysis कर रहे हैं प्यारे बच्चों तो हम लोग electrolysis कर रहे हैं कि गौर्फ देखेगा किसकी electrolysis हम लोग करने जा रहे हैं हम लोग electrolysis कर रहे हैं इस जिगह पर NACL की है ठीक है अब NACL पर कितनी बाते हमसे पूछी जा सकती है इस बात का डिसक्शन पहला कोश्चन अब देखो क्या क्या काल्कुलेट करने को हमसे पूछा जा सकता है वो सारा लिग दे रहा हूँ कोश्च्चन नमबर वल प्र ऐस नोड याए नोड में क्या रीएक्संड हो में ए ब कोश्चन नमबर टू ठो कैथोर्ड में क्या Ka कोश्चन नमबर थ्री कि विच गैस रिलीज एड पिन रोग् op यौद में कौन सी गैस की बश्रीज होगी Question number 4 Which gas release at cathode Cathode में कौन सी gas release होगी Question number 5 Concentration of sodium ion After electrolysis increase होगा की decrease होगा ये बताना है इस तरह की बहुत सारी बाते हम लोगों से वो पूछ सकते हैं ये दिखिए Question number 6 pH of solution after electrolysis electrolysis के बाद pH increase होगा की decrease होगा तो अब जड़ा देखो ये सारी बाते एक एक करके हम लोग calculate करते हैं दो सेकेंड में ठीक electrolysis किसकी कर रहे हो एने चील की तो कटायन कौन कौन अनायन कौन तो मेरे प्यारे बच्चों कटायन पहले कौन कौन आएगा सोडियम आयन आएगा है अनायन कौन कौन आएगा अनायन आएगा सीयल अन और सलफेट आएगं यहीं तो होगा तो जर्यादे अक करते हैं कटायन में किसका reduction कटायन का reduction होगा और एनायन का कंडेसन होगा तो कटाइन में किसका स没有 reduction यह को नगारे सोडियम तो बहुत ऊपर है ना नहीं लेवर पेष्टन बाबा सहगल से भी लीवर पैसेच किस सानुशन मतलब सोडियूम तो बहुत ऊपर इसका में किस वेट्रोजटा तो तो हमले यह reduction किया है। sorry reduction किस पर होता है गैफोर पर है तो hydrogen नहीं यह reduction किया है ऐसे यह देखो है कि अब oxidation किसका होगा chloride आन और sulfate आन हो इसका rule पर बता चुका हो। क्या सिर्भ इतनी सी बात या रखो और कुछ नहीं करना आपको। सिर्भ इतनी सी बात याद रखना राखना है है का Oxidation होगा नहीं तो ऊखती सर्थ होगा तो है लो जन्सका ओक्सीडेशन विसम पीधर कैणा ना अध्य histories रिचैशन लिग आप मालों कोई पूस्ता सेल्लियक्शन तो दोनों को एड़ करों तो तो एक दो जब दोनों पाम्द कमिये एक लेक्शन ये बनी साइनोड पर कौन सी Japanese हो रही है जरा दोस्त बताओ नोड पर कौन सी God कौन हो नहीं है चाहिड रूट हें हैं है निशन अप छ przysz कर रहा है नहीं कहीं नहीं लिख्या तो जो कंसंट्रेशन पहले था वही बाद में रहेगा रिमेंच सेम ना तो increasing होगा इनका concentration ना decrease बैंक तो क्या होगा मैं और रिमेंऔ सेंट है जैसा थापहले वैसा ही रहेगा फिर क्या हो रहा है पी अचाफ सोलोशंग्टर electrolysis ऐसा कोशन खुब पूस्त है ज़रा बताना है क्या हो रहा है कंजूम हो रहा है तो हैं का concentration क्या हो रहा है decrease हो रहा है यदि मेरे दोस्त हैं का concentration decrease होगा तो पी हैच क्या होगा बढ़ेगा क्यों क्यों क्योंकि पी हैच इक्वल टू माइनस लॉग है यह देखो पी हैच इक्वल टू माइनस लॉग है यह बढ़ जाएगा तो इसका मतलब पी हाँ सुलूशन क्या है increase हो जाएगा तो इस तरह के बहुत सारे कोश्चन पूशते हैं कुछ भी सकते हैं ठीक है द्यायब अब नेक्ट नंबर अब यार हम लोग बात करते हैं फराडे जिलागई कि यह क्या होते हैं तो हमसे पूछा कितनी क्लोरीन र牌ीजक हुई है तो कैसे निकालोगे हमने तो यह बताया कि क्लोरीन रिलीज हो रही है हमने यह बताया है कि हाइड्रोजन रिलीज हो रहा है कितना नहीं बताया है तो यह भाई साथ ने काम किया यह फराडेज ने यह बताया कि कितनी क्लोरीन रिलीज होगी कितनी हाइड्रोजन रिलीज होगी supply जितना charge आप supply कर रहे हो, उसके डायेक्टरी प्रेटरी प्रपोर्चनल होता है, ऐसे deposit month इस डायेक्टरी प्रपोर्टरी प्रेटरी प्रेटरी प्रपोर्चनल टूचार सप्लाई कि के अब प्र Unger का साइन हटाया तो एक कॉस्टेंटा आ गया यह और आप जानते हो physics इसलिए जानते हो Q equal to क्या लिखा जा सकता है आई अब इसी को जब रियर्रेंज किया जाता है तो यह फार्मूला ऐसे आजाता है हम लोग के पास टाइम की कमी है इसलिए हम लोग फार्मूला प्रूफ करने नहीं जाएंगे सिधा रियर्रेंजमेंड में जाएंगे तो यह फ इस फाइब डबल जीरो इंटू क्यू अब इस फार्मूले को अब गौर समझना कि मैं क्या लिखने जा रहा हूँ आप इसको हमेसा ऐसे याद रखा करो अब इसको भी मैं थोड़ा सा रियर्रेंज कर दूंगा ऐसे लिख लूँ तो किसी बच्चे को दिक्कत थोड़ी ना है इडबलू को नीचे ले आया है जब आप इडबलू को नीचे ले आये तो देखो यह ऐसे हो गया नमबर ऑफ्ग्राम एक्ववालेंट वेट अफ्ट अपॉन एक्वेलेंट क्या होता है नमब։र आप ग्राम एक्वालका तो नमबर ऑफ्ग्राम-क्यूव्लेंट एक्वाल टू आप ऑन 965 00.00 कूलांग चार्ज हैं अब यहां पर मैं थोडा सा चेंज कर ले रहा हूं नम मोल एंट फैक्टर इंटू मोल इक्वल्टू आ गया क्यू अपॉन 965 00 कूडाम हम इस फार्मूले का यूज करेंगे इस फार्मूले को एवाइड करते हों क्यों क्यों कि इसमें इक्वल्ट बार बार निकालना पड़ता है तो हम लोग यह यूज करेंगे लोन उसको निकालना बहुत अच्छे से आता हूं यदि उसने पूछा कितना copper deposit हुआ है, तो बस हम इस formula को ऐसे कर देंगे, sorry, हम इस formula को कैसे कर देंगे, इसको rough कर देंगे, ऐसे कर देंगे, n factor, weight upon molecular weight, या atomic weight क्योंकि atom होगा, atomic weight equal to Q upon 96500, ऐसे कर देंगे, किसी ने पूछा, कितने volume of hydrogen gas release होगी, तो हम ये लिख देंगे, n factor, volume of hydrogen gas at STP, divided by 22.4 liter, तो direct volume of hydrogen gas आजाएगा, इसी formula से, हमको 2-2 formula, 3-3 formula लगाने नहीं पढ़ेंगे, है, तो आप इस formula को याद रखो, इससे क्या होगा, आपका question ज़्यादा easy हो जाएगा, और जल्दी हो जाएगा, number of gram equivalent की जगए, इसको याद रखे, और इसको याद रखने से question बहुत easy होगा, मेरे दोस्त, ये देखो, तो आप ये वाला formula याद रखे, formula तीन है, और तीन क्या मतलब एक ही formula है, उसको हमनों को तीन तरीके से लिखा है, मगर ये वाला सबसे सही है, n factor into mole equal to q upon 965 00, तो बच्चों नहीं का n factor कैसे निकालेंगे, तो देखो, भाई ये भी तो problem है, किसी बच्चे नहीं का सर, हम n factor कैसे निकालेंगे, तो catan का n factor क्या होता है, उसके उपर का charge, charge of catan, लो बात खतम हो गई, charge of catan, अब किसी gas का n factor क्या होता है, तो देखो मैं लिख देता हूँ, hydrogen gas का n factor दो, हमारे पास दो ही gas आने वाली है, hydrogen का 2, oxygen का n factor 4, और कोई gas अपने पास आनी नहीं है, इनी तीन के लवा, hydrogen आनी है, hydrogen आनी है, या oxygen आनी है, और कोई gas नहीं आएगी अपने पास, क्योंकि यही हमारे पास gas आती हैं, तो गैस के n factor लिख दिए, का टायन का n factor लिख दिए, बस डाल देना, आंसर आ जाएगा, फर्स्ट ला में ये बात बताई गई, फर्स्ट ला में क्या बात बताई गई, कि कितना मास, कितनी वैलूम, गैस, रिलीज होगी, कि वो Q upon 965 00, Q upon 965 00, और ये में कोई भी फार्मूला लगा लो, तो ध्यान नक्किये का फर्स्ट ला में ये बात बताईगे, अब सेकंड ला की बात बताता हूं, आपको, कि यार सेकंड ला में इनोंने क्या बताया, देखो, सेकंड लाव फ़राडे, गौर समझे, सेकंड ला में इनोंने जो बात बताई, वो तुम पहले से ही फिजिक्स में जानते हो, इसमें कोई इनों की बताने की जरूद नहीं थी, ये आप पहले से ही जानते हो मगर क्रेडिट लेना होता है न और क्रेडिट देना होता है इसलिए देखो ये तीन हापसल है और सिरीज में लगें ये तीन हापसल है सिरीज में लगें ऐसे हमने इनको सिरीज में जोड रखा है इस तरह से और ये फाइनल ठीक है बोल्टा मीटर और ऐसे है यह देखो यह हमारा माइनस हो गया है कलर चेंज कर देता हूं यह माइनस यह प्लस यह प्लस यह माइनस यह माइनस यह प्लस ऐसे है अब एक में क्या भरा है copper sulphate, एक में क्या भरा है, silver knighted, एक में क्या भरा है, SCR, तो ज़रा देखो इन्होंने क्या बताया सेकंड नाम है, इन्होंने का यह number of cell series में लगे हैं, तो सम्में same gram equivalent deposit होगा, उनका कहना था कि यह number of cell series में लगे हैं, तो जितने gram equivalent copper deposit होगा, उतने ही gram equivalent silver deposit होगा, gram equivalent same होँगे, ध्यान नख्येगा, और उतने ही gram equivalent hydrogen deposit होगा, यह बात इन्होंने बताई हैं, ऐसे, तो आप क्या है, किसी के भी gram equivalent किसी के बराबर कर सकते हो, और gram equivalent का मतलब weight upon EW, जितना copper का gram equivalent deposit होगा, उतना ही silver का gram equivalent deposit होगा, उतना ही hydrogen gas का gram equivalent deposit होगा, ध्यान नख्येगा gram equivalent equal होगा है, weight equal लग लग चलेंगे, weight equal लग लग चलेंगे, यदी हम इनको mol के form में लिख देएं तो जड़ा देखो mol of copper ठीक है तो mol के form में अलग-अलग value आएगी into n factor of copper n factor सबका अलग-अलग है तो value अलग अलग है तो ध्यान नखिएगा gram equivalent equal deposit होंगे mol नहीं ठीक है अच्छा ये बात इन्हों ने बताई मगर इससे ज़्यादा जो जरूरत की बात है अपने लिए वो ये है प्यारे बच्चों गौर सुनिएगा जितने gram equivalent anode पे कुछ होता है उतने ही gram equivalent cathode पे होता है gram equivalent of anode बराबर होता है gram equivalent of cathode ये बात आप ध्यान लखिएगा question करने के लिए question करने के लिए ये बात सबसे important है कि जितने gram equivalent anode में कुछ होता है उतने ही gram equivalent cathode में कुछ होता है मतब दोनों के gram equivalent बराबर होते हैं और इसको आप चाहें तो इस तरह से लिख सकते हैं gram equivalent को लिखने को मैं मना करता हूँ इसलिए n factor of anode mole of anode equal to n factor of cathode mole of cathode अब जरूरत के हिसाब से हम इस चीज को करेंगे ये सबसे important point है ये frequently हम use करेंगे ऐसा नहीं कि ये वाला नहीं use करेंगे ये भी use करेंगे तो देखो आपको फराडे first class second law में सिर्फ इतनी सी बात समझने है क्या ये वाला formula समझना है ठीक है ये वाला formula अच्छे से समझना है ठीक है और यहां पर यदि वन ग्राम equivalent डाल दो तो देखो क्या हो रहा है q equal to 965 0000 कुलाम चार्स अप्लाई करो तो किसी का कितना deposit होता है वन ग्राम equivalent चेक करो यदि हम यहां वन डाल दें देखो यदि q की वैलू 965 0000 कुलाम डाल दी जाए तो नंबर आप ग्राम equivalent कितने आएंगे वन आएंगे कि नहीं आएंगे चेक करो इसका मतलब यदि आप 965 0000 कुलाम चार्स अप्लाई कर दो तो हमेसा वन ग्राम equivalent होगा यदि आप चार्ज 965 0000 कुलाम सप्लाई कर दो तो हमेसा वन ग्राम equivalent होगा चेक करो है हमेसा वन ग्राम equivalent ही तो आएगा चाहे जी इसका ले लो क्यों क्योंकि यहां मैटल और नॉन मैटल का कोई रोल ही नहीं है चार्ज करो लाए चार्ज सेम करोगे तो ग्राम equivalent हमेसा से माइं में है है कि नहीं तो दो फार्मूले याद रखो एक यह वाला और सेकंड डा में जो बात बताई गई है वो यह कि आपस में बराबर होते हैं चाहे वो स्रीज में अटैच हो या सेल्फ में हो मतलब स्रीज में अटैच है तो भी बराबर है और एक ही सेल है तो एक ही सेल है जो आइनोड के ग्राम equivalent कैथोड के ग्राम equivalent के बराबर होंगे सब के ग्राम equivalent आपस में बराबर होते हैं यह ध्यान क्या है ज़रा ध्यान दीजिए दवेट आफ सिल्वर डिपोजिट बाइए क्वांटिटी आप एलेक्ट्री सिटी विश डिस्प्लेश फाइब सिग्स डबल जीरो एमल आप ऑक्सीजन एड एश्टी पी अब यह कोश्चन सारे के सारे सेकंड लापर बेज़्ड है देखो ज देवेट आफ सिल्वर डिपोजिट बाइए क्वांटिटिटिय आप ईलेक्टीष ये इतने ग्रम और इसकलाब सेम एलेक्रि सिटी जाया रही है ग्राम एक्क्लाथ करते जाओ ॕर ग्राम कैसे बरबारक करोगे मैंने क्या सिखाया था मोल यह सिल्वर का और यह किसका हाइड्रोजन का ग्राम एक्कुलेंट को हम कैसे लिखेंगे ऐसे लिखेंगे सिल्वर के ऊपर कितना चार्ज होता है एक एन फैक्टर हुआ एक मोल कितने हुए वेट पूछ रहा है तो डबलू अपन एक्कुलेंट वेट एडबलू अपन अटॉमिक वेट अब इसका इन फैक्टर किता हुआ हाइड्रोजन गैस का दो बताया था मोल कितने हुए निकाल लो 5600 divided by 2400 क्योंकि ml में वैलूम दिया है ना ह्टीपी पर अब बस खेल लो एक दो एक दो और यहां से कट करोगे तो यह चार बार जाएगा यहां से कट करोगे तो यह दो बार जाएगा है कि नहीं अब इसको सॉल कर लो तो डबलू की वैलू कितनी आ गई एक सो आट डिवाइड़ बाइड बाइट तो यह क्या गया फाइफ फोर ग्राम आ गया देख लो बस खेल खतम हो गया ठीक है कुछ नहीं करना है जो बताया गया गया वो करना है आप ग्राम इकलेंड बराबर कर सकते हो कोई टेंसन की बात नहीं है अब इसकोशन को बढ़ो अल्टो थ्री इस डिदूस्ट बाई एलक्टो लिसीज एक लो पोटेंटियल एंड हाई करेंट इफ फोर इंटो टेंट की पावर फोर एंपिर आप पास थूदा मॉल्टन इंट अल्टो थ्री आप फ्रांग सिक्सावर वाट मास आप अल्मुनियम इस प्रोस कुछ नहीं करना है यार अल्मुनियम का मास पूछ रहा है तो अन फेक्टर इंटु मोल आप अल्मुनियम एक्वल टू क्यू आपन नैंग सिक्स्था दबल जिर हूँ के एन फेक्टर एल्मुनियम के ऊपर कितना चार्ज है दो सोरी है मिनियम के ऊपर कितना चार्ज है ती तीन अन फेक्टर पी ले home मोल मोल आप अलबिनियम कैसे निकालोगे डेट अपॉन एक टामिक भी शैट वैलू देखो आपको करन दिया है कितना करन दिया दोस्त फोर-ईन्टो-टैन की पावर पॉर आई कितना अज्टक्त श उपसावर इसको मेनप बना लिया इसको सेकेंड बना लिया डिवाइड़ बाई 965 00 अब आपका काम है बस डबलू की वैलू निकानना अब कल्कुलेशन बढ़ी है इसलिए आपके उपर छोड़ दिया है ठीक है यह चेक करो अब इस कोश्चेन को चेक करें करो 4.5 ग्राम आप अलमुनियम इस डिपोजिट एट कैथोर्ड फ्रॉम एलमुनियम थ्री पास्ट्यू सलूशन के बस ग्राम इकलेंट बराबर कर दो जब दो का कंपेर करें तो बस ग्राम इकलेंट बराबर कर दो किसका एन इंटु मोल आफ एलमुनियम इकल टू एन इंटु मोल आफ हाइड्रोजन इसका तीन हो गया मोल क्या हो गया डबलू डबलू साइज इसका दिया है अपन एटामिक वेट एन फैक्टर दो अब पूछ क्या रहा है वाट वैलूम तो वैलूम आफ हाइड्रोजन डिवाइड़ बाइड़ बाइस दसमलो चार अब बस साल्व कर लो तो साल्व तो आप अपने आप कर लोगे यह इसी है मैं साल्व कर सकता हूँ नौ से डिवाइड कर दिया तीस हो गया नौ से डिवाइड कर दिया पांच हो गया यह दस हो गया यह दो हो गया ठीक है अब यह है दो तो यह यह लो यार 22.4 में 4 से डिवाइड कर दो तो 22.4 में 4 से डिवाइड करोगी यह आंसर आ जाएगा खेल खतल कुछ नहीं करना है या तो वो फार्मुला लगाना वो बस फार्मुला लगाना अच्छे से आना चाहिए है वेन 0.1 मोल आप एमन ओफोर डबल निगेटिव इस ऑक्षिडाइज दा क्वांटिटी अप लेक्रिसिटी रिक्वाइड तो कम्प्लीट ऑक्षिडेशन ओफ यह अब एलेक्रिसिटी की को वो पूछ रहा है तो यह आर बस एन इंटू मोल एक्वल टू क्यू अपॉन नएं शिक्स फाइब डबल जीरो क्यू पूछ रहा हूँ एन कितना है जर्णा देखो यहां पर कितना है सेवेन यहां पर कितना है सिक्स तो אלक्ट्रॉन कितने गये एक अलेक्राइड का सा रहा है तो एक पॉइंट लगा दो बस अंसर आ जाएगा इतना कुलम चार्ज देना पड़ेगा कहीं लिखा होगा टिक कर दो यह देखिए इसको कर लिजिए इस फाइब एंपियर करेंट इस पास्थ्रू ए सलूसन आप जिंक सलफेट फॉर्टी मिनट एमाउंट आप जिंक डिपोजिट जिंक के उपर कितना चार्ज होता है दो एमाउंट पूछ रहा है और डबलू अटॉमिक वेट नहीं दिया है इ पॉर्टी मिनट है तो उसको सेकेंड मना लिया है डिवाइड़ बाई 965 00 अब मेरे दोस्ति इसको सॉल्व कर लो तो जीरो तो मैं उड़ा देता हूं है ठीक है कल्कुलेशन देख लेना ज्यादा टाप हो तो छोड़ देते हैं नौ पास से उड़ा दो तो पास से उड़ा तेरा से कटेगा तीरा से छे और तेरा में तिरसट आता है क्या नहीं आता है अब यह नहीं कटेंगे अब आपको सॉल्व करना पढ़ेगा मैं लिख देता हूं डबलू एक्वड़ टू क्या गया इसको उधर ले जाओ 4, sorry 4, 6, 65, 2, 193 जो कट सकता हूँ काट लो यार अब डिवाइड कर ले ना देख ले ना कोई ना कोई एक आंसर आपका मैच कर दाएगा ठीक है पहरे बच्चो अब इसकोशन को भी कर लेते हैं दा नंबर आप लेक्टाउन डिवी डिलीवर एड़ दा कैथोड डिूरिंग अलेक्टोलिस बाइए करेंट ऑफ वन एंपियर इंत 60 सेकेंड इस यह तो यार फिजिस का कोश्चन हो गया तो में इस्टिक अभी कोश्चन नहीं है क्यूं इक्वल टू एनी फिजिक्स में प बस खतम हो गया तो चलो देखो यार यह हमने कोश्चन कर लिए अब हम लोग अगले टॉपिक पर चलते हैं ठीक है चलो स्टार्ट हो जाते हैं प्यारे दोस्त बैटरी में क्या करना होता है इस बात को जरा समझाते हैं कि बैटरी होती क्या है वैसे तो आप लोग फिजिक् है वैश्य बता सकता है बैटरी क्या होती है क्यों क्योंकि फिजिक्स में तुमने फ्रल में ये बात पढ़ी होगी अलग्ट इस्टेट में तो बैटरी होती जा बैटरी संसिश्ट ओ कंसिश्ट और नमबर और कि नमबर और गैल्वनिक सेल कि सेल आरेंज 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 इन ए त्रीज जब हम नमबर और गैल्वनिक सेल को त्रीज में अरेंज कर देते हैं तो जो बनता है उसी को कहते हैं बैटरी क्यों कि बैटरी में हमें बोल्टेज ज्यादा चाहिए होता है और यह बात आप सभी बच्चे कि यह बात आप सभी बच्चे फिजिक्स में पढ़ चुके हो कि यदि हम नमबर आप सेल को स्रीज में अरेंज करते हैं तो चार्ज सेम जाएगा और गोल्टेज एड़ होता चला जाएगा यह देखिए यदि मैंने कुछ ऐसा कर दिया देखिएगा यह देखो हमने गैल्वनिक सेल बना लिया है ठीक है इस तरह से अब मैंने इसको क्या क्या स्रीज में एड़ कर दिया ऐसे ऐसे और इसको इसके साथ हो एड़ और इन सब जगए पर ठोलाइब भरा हुगा आज तो ढग cookies मैं मैं आप निए काम कर दिया यह ज़िन सब वोल्टेज मिवन है इसका ब वूल्टेजी टू ए इसका बॉल्टेज क्यू fragr 이야기 देटी एक ॔ल तो टोटल बोल्टेज कितना आएगा वीवन वीटू वीट्री क्यों क्योंकि जब सשה रांड इन्ज तो बोल्टेज एडिटी होता है है इता यह बात अपने पढ़िए तो बैटरी होता क्या है देटरी नंबर आप increasing S transpyr स्का Avec में होता है अना बैक्ट्री को कैसे बناते हैं नंबर आप निक सेल को सिरीज में एड एड करके बनाते हैं और सी रीज में ही क्योंए आ जाता है क्योंकि हमें बोल्टेज जादा चाही होता है और ऑस सिरीज इंट्र句 प्ारपर्टी होती है अघ्म प्रॉपर्टी होती मतलब जोडने से बढ़े घारना वीवान वीटु-टू-भीट्री इसलिये दिंग करते香 एक ने कि उटनकू से हम उतले की कि है कैपको चे rated के लियर को करते हैं एक हम क्या कि'क चैसे धाब कर रहा है तो बटेज बढ़ जाएगा पहला काम क्या हुआ बैटरी क्या होती है बैटरी जो आप गयलπωςने इन इस इह उखते हैं इतनी बात में आई सभी बच्चों अब कहानी को और आंगे भाड़े हो धिराख को कहानी को और आप रहाते हैं तो क्या बताते हैं बैक्टरी दो तरह तो इस बैक्री मेरे दोस्त दो तरह को आपकोंगा सी ज़्चिश ते समझी इस्ते मौटी लाइन के सब्सक्राइब कि अच्छरव था करने साथ आओ अजयरा देखो पॉन पॉन से तरह की बैक्री हमारे समय को ठीए एक बैटरी होती है प्रामरी बैटरी प्रामरी एप ऐूं मेरन चलिब चुलिए पैंद इस और एक होती है इसरे शेचीव ऒैडिटरी वाला डिनन वैसे वैसे तो आप इतने हेले से विए सब्सक्राइब टाहिक होगा अ क्या होता है जरा समझ ऑब है फ्राइमरी बैटरी किसको मतलब समय मतलब एक बार खराब हो गए तो फरदर यूजो नहीं कर सकते है इसको मुलब ये रिवर्सेग्ぁ नहीं जो यह नहीं है रिवर्सेबल नॉन रिवर्सेबल बैटरी होती है मतलब इसको दुबारा आप रिचार्ज नहीं कर पाओगे तो इसका मतलब इसमें रिवर्सेबल रियक्शन नहीं होती है प्राइमरी बैटरी नॉन रिचार्जेबल होती है उनको आप रिचार्ज नहीं कर सकते हो ठीक है औ आपको ये बाद अपने आप समझ में आ गईे होगी कि सीकंडरी बैटरी क्या होती है इसका जैस्ट आप और यह क्या है रियूजट कर सकते हो मतारी रियूर्श मुर्ण तक इनकोंम को कर Цैंप केप क्योंकि हम इनको रिचार्ड कर सकते हैं ठीक है इसी वज़े से ख़ये कि रिवार्ट र्यम्स फालो करता कि यह रिवर्स अटिट से डॉल करती है कि यह रिवर्सियल the प्रॉसेश को इसलिए फालो CS स्रीज में लिकलेक्टरी के जन Duty करते हैं अरेनच करते हैं तो बै interestưởng बिंद कोसी कि नहीं contempor प्राइमरी बैक्री है वो और इन डान रिक्यारज होती है पालो होती है अब एगउन सल tossed एक और इर्यवरि वर्यो नहीं को West कि अब हम पूछ इनके एक्वाटाते हैं dummy example अश्बत ईक्जामपल आप प्रैमरी बैटर्टरी का सबसे पहला एक्वाट में लिए वह यह है डी देस्ट कि यह क्या है exampleובंस और यह इंधपल और अब एक बात ज्शूरण नकित बैटरी में थोछा किया जाता है भाई ये भी तो बात है कि फ्रेट कल पॉइंट आएगा तो इसमें क्या पूछी गाल से तो हमसे सिभ एक बात पूछता है एनोड कौन है कैथोड कौन है उसकी सल्ड रियक्शन क्या है उसका बोल्टेज कितना है यह चार-पांच पॉइंट हमें हर बैटरी में याद रखना तो ड्राइसल क्या होता है किस तरह से बनता है जड़ा देखो और उसमें चार्बात राखने पहला अनोड कौन क्यों है करूसरा कैथोड कोन है किति सरा कking कौन है एक उत्रोलाइड कौन है और कि प्रॉiß ह variक्षन क्या है और किक 5पेलटोंड पोटेंशियल कितना मतलब इतनी बाते हमें किसी भी बैत्री में पता होनी चाहिए क्योंकि इतनी बाते हम से कोई पूच सकता है कि सी भी बैतरी में वह नाता है तो कितने पॉइंट वान है तो थी पूर और यह पाई अब हम एक एक करके इस बाद को समझाते है कि कौन-कौन क्या होता है आयनोड जो होता है वो जिंक कंटेनर होता है के जींग कंटेनर वे उसको एयनोड जिनक कंटेनर का मतलब क्या होता है अच्छल में यह उस तरह क होता है आप लोकाने ट्राहिसल बड़े वाले इक पिशुaces का जी हो सकता आप बट पुराना से लिए अब यूज भी नहीं होता है यह आज से दस पंदरा साल पहले टॉर्च में यूज हुआ करते थे कि टॉर्च में हम लोग इस तरह से उसकर थे बड़े बड़े मोटे मोटे होते थे हैवी है ठीक है रेड़ कलर का उनके उनके ऊपर रैपर होता था जब उस रैपर को हटा दो ठीक है तो उस रैपर को हटाने पर वो ब्लैक कलर अंदर दिखता था वही वाला सेल ड्राई सेल बोला जाता है वो कुछ इस तरह से बंगता है कि एंची आर्टी में इसका बहुत अच्छा फिगर है आप इसको एक पर देख लीजीगा वैसे मैं एक बार फिगर बनाने की कोशिस करता हूं देखो इस तरह का कुछ फिगर है इसका मैंने इसके अंदर का पार्ट दिखाया है अब इसके अंदर होता क्या है एक ग्रेफाइट की रॉड लगी होती है इस तरह से इस तरह से ग्रेफाइट की रॉड लगी होती है ठीक है देखो यह ग्रेफाइट की रॉड है ग्रेफाइट रॉड रॉड जो कैसोड का काम करती है करती हैता है और यह आप देखर रहें घृट का यह काण वां मतलब इस आर्ज होता है इंच एंडीय कर lle है गलेकृत है अंद्या है इस तरह से सब्सक्राइब तो यह हु이죠 करेगा और यही आए दोस्तों कौम से रेक्साण कि ओकी यह T ईसाट आ चो Kansas कई मधैं तो कहान तो रोट काम करता है का रतो एंग्रीपाइड रॉड ग्रेफाइड रॉड कोई कारवन राऋन कहा जाता है तो मिन्म घ्रेफटिरॉड से में क्या मोता है तर этим के साथ मिलकर ठीक है इस नहींता है मेंradas Thomas तिए यह यहां पर प्लस पूर होता है और कि प्लस और में रिलीज करता है अमोनिय स्थी इसका एलक्ति प्राइट कि ट्रॉड होता है इसका इलक्तिण होता है एनेच को और सी ल्द यहिए है अब सल रीएक्शन क्या बनी इन दोनों को जब इन दोनों को आड़ करोगे तो सल्ड रियक्शन हमारी आजाएगी क्यों क्योंकि यह हमारा क्या हुआ रिडक्षन और यह हमारा क्या हुआ हुआ है ठीक है यह हमारा क्या हुआ रिडक्षन यह हमारा क्या हुआ ऑक्षिडेशन तो सल्ड रियक्शन अब सल्ड पोटेंश अधो अमौनिया गैस निकली ये तो सेल क्लोज है और जब सेल क्लोज है तो अमौनिया गैस निकलती रहेगी तो ये सल फट नहीं जाएगा हम अदर हैं अ सबुलं नहीं है तो जिदा इकुलर गैस किस दर Self-TFers बनागा जैता तो वहां पर मैंने ये रियक्शन कराई जर्कोनिया ध्यांन और कि सी बच्चे को जर्कोनिया, सॉर्ड की रियक्शन in sh4oH करने पर और धने हैं तो ओछ समिलखो या अमॉन्या लिखो वहां आप बात बात बताइये कि लिए एक्स yarn कैसे एक होस्ट इलग संदॉ यह कि और लिए सा सब्सक्राइभ तो जो बैस निकलती वह जिटैना इन्से कुट나 एक है जड़ना ये हमें से कमबाइन ऌका करे राइस में हमें क्या पता होनाच यह आयनोड को न है इन गर्फद रॉड होंग गरेपाई पेश्ट हो इस पर बोल्टेज कितना डर्नेट होता है 1.5 अब जर बताओ 1.5 बोल्टेज जनने टोड़ा है जाए बोल्टेज इसका बोल्टेज दीरे दीरे कम होता चला जाएगा इसका बोल्टेज दीरे धीरे कम होता चला जाएगा पुरानी जवाने की बैट्री आधरिया होती हीना ठेट होती थी पहले बहुत तेज जलती थी धुरे धिरे वो कम एदेएगो जलने लगति ने कि certain करन वोंकर दाओ कियों कि वह संट्रेशन एलक्त्र राइटा कंसंट्रिशन विह प्रॉसर्स चलता में तो निकर का कंसंट्रेशन कम कोवा-था अ-वह फिंत ऊसंट्रेशन सनका बोल्टेज कि आไดट था कि यह नियुक्त ही वेख देट और नहीं पड़ाया ने सैजिकल प्रोडक्ट और यह चैंज होगा तो सिंपल सी बात है यह भी चैंज होगा है यह क्या लिखा है सभी बच्चों को पता है यह क्या लिखा है यह तो यह लिखा है कंसंट्रेशन अफ रडत अपान हैं कि ढ ang iaग तो यह वसे कहा जाता है कि इसका सल करता रहता है पुराने ज़्वाने की यह बैटरीयां मतलब ब्लैक कलर वाले शिल उन्जेह वो क्या करते हैं तो तो तुझ दिन टॉर्च खुब चलिक जलते दीरे दीरे दिम होती चली जाते जो और फिर वह सल खराब हो जाते हैं हमको फेकने पड़ ते तो तो वह रिक्चारजेबल नहीं है वह नॉन रिक्चारजेबल है प्राइमरी बैटरी है ना इवाट तो आपको क्या याद रखना है एनूड कौन है फिर क्या रखना है जिंक कंटेणर है कैथोड कौन है ये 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 जो पूरा जिंक को फोल बनाए ना वह एक लॉड है बीच में जो ग्रिफाइट के रॉड बनी है वह नोण है ठीक है और अलक्टोलाइट क्या होता है और जड़न की अल्टू का पेस्ट कितना वोल्टेज जनेट करता है और जैसे जैसे प्रोसेज आगे बढ़ेगा तो बोल्टेज क्या होगा कम होता चला जाएगा अब ज़िए इसके बाद इसके बाद है हमारे पास जिंक अमल्गम अब ट्राइस यह पॉधी प्रायमुरी सेलрь का इक्जामपल जिंक अमल्गम ट्राइच सेल को ही बट 2012 प्रफ। है है इसके बारे में बताते हैं ठीक है यह क्या यह भी एग्जाम्पल और प्राइमरीवित रिक यह इंग दा एक्जामपल और přाइमर्पल अधीब्डरी USB कि यह भी मेरे दोस्त primary battery का example है ठीक है अब इसमें वे ही बाते हमें याद रखनी एक सभान अगा है तो सब्लंग कोशा है तो देखो अंओ अनलड बॉस्त्रे इसमें एक तो सब्रास होता है जिंक सब्सक्राइब यह इस तरह से काम करता है जो होता है वो ऑप्सिडाइज हो जाता है जड़ेंट टूपार्ट है एस तिक काइफोड कौन होता है तुछ देखो काइफोड कौन होता है इसमें काइफोड होता है एच जी ओ ओ लुभ ग्रेफइब रॉड इसमें भी ग्रेफइब रॉड पढ़ी होती है यह जो हुआ है यह सोलिड और प्लस टू यह कनवाट हो रहा होता है एच जी इस लिक अडियोग में जी रो ऐसा अब इसके बाद एलक्तोलाइट कि इसमें एलक्तोलाइट क्या लिया जाता है तो ज़िए देखो एलक्तोलाइट क्या लिया जाता है सचुरेटेटेट आप सचुरेटेड इस सलूसन ओफ की वएच का सचुरेटेड सलूसन हमारा क्या होता है एलक्तोलाइट का साम करता है इसल बोल्टेज कितना आता है इसल बोल्टेज आता है 1.35 बोल्ट था बात समझेगा ठीक है पॉस्ट एंट अ दूरीं process पूरे few processes के दौरान इसका बोल्टेजte constant होता है मतलब यृसल डइयरट खुराब हो जाएगा मगर इसका बोल्टेज कम नहीं हों और यौल्ट इंक्वाटेंट है कर जो कि इसका बोल्टेज कम नहीं होता है यह डारेक्ट ठॉट हो जाता है यह दो होस्यल है यह वाच में यूज जाता है वाच कैमरा इन सम्मी यूज किया जाता है किसे लिए fille मी नहीं पड़ेगे डारट बंद तो यह एक्सा जाल पोटेंशियल कॉस्टेंट होता है क्यों जाल रियक्षन में सारे के सारे सॉलिड यह जो है यह भी सॉलिड है साल रियक्षन यह बंती है मैं इसकी चल रियक्षन लिख देता हूँ The Zn Thg ठीक है Ton V Go gives Jn- 짜 igkeit at vessel reaction येूइ है एक सॉलिड sih एक सॉलिड Patreon ये वृत तो पूरी कोई है नहीं है कि जब पूरी दियस्टन में कोई एकित्वा blur नहीं है सब्सक्राइब क्यों पर देंट निखा जाता है और पूरी अच्छन में कोई है नहीं तो यह कौंस्टन यह कॉस्टन यह कॉस्टन तो अपने आप यह पॉन्हें पर टो क्यों क्यों पास किसी वजह से डियूरिंग रॉसाल इसका बॉलटेज कॉस्टें रहता है सीधा सेल काम करना बंद करेगा ऐसा नहीं होगा कि धीरे धीरे इसका बॉल्टेज चका मोता चला जाए इसी लिए घरी जो की अइनोड है फोल्ड एलेक्ट्रोलाइट और कितना वोल्टेज जन्रेट करें इसका मतलब जो है कंसंट्रेशन आउस पर डिपेंड नहीं कर रहा ना किसका मतलब क्या हुआ कि किस्का मतलब हुआ है कि वॉटेंटियल ल्यास नौट इपेंड अपॉन concentration of QH इसका मतलब है hmm KOH के concentration पर depend नहीं कर रहा है ये बात पूछी जाती है एसी ये बता ही जा रही है जो बाते पूछी जाती हैं वही बाते बताwał ही है जदी पूछी गईhuman तो rare way वेसे पूछी जाती है तो इसका self potential पर depend नहीं करता क्योंने करता है? क्योंकि एक्वेसन ऐसे आती है अब ये दिख अ अब ये भी कॉस्टेंट है इतने अलक्तान वैरी कर रहा है ये भी कॉस्टेंट है एक चल में ये भी कॉस्टेंट है अ अपने आप ये में हो जाएगा अपने आप ये थे भी के अब इसके बाद भात करते हम लूब भूर्ब टृड इस ताक इन डिस्टूरच बैतरी अभश्य विस्टूर्च अननी इस तोरीक वैकल शीक एल चलींट अब ज़र देखो सेकंडरी बैटरी में अपने को क्या करना है इस बात को बताते हैं कि सेकंडरी बैटरी में अपने को क्या करना है कि यह देखू है कि तुझरा दोस्त अब बात को समझेगा सेकंडरी बैटरी में अपने को क्या करना है सेकंडरी बैटरी जो होती है वो रिचार्गेबल बैटरी है कि इसका मतलब यह चार्ग भी होगी है ठीक है सेकंडरी बैटरी में एक्जामपल कौन सा पढ़ते हैं हम एक्जामपल पढ़ते हैं लैड इस्टोरेज बैटरी का से लैड इस्टोरेज बैटरी लैड इस्टोरेज बैटरी का उग्ट है इसको जड़ समझो यह वहीं बैटरी है जो आप लोगोंने बचपन से देख है इस कि समय जो आपके इनवायटर की बैटरी आती वह ह negative two parallel पुराने जवाने में आपने देखा होगा ब्लाइक कलर की एक बैटरी आती थी और यंटी बैटरी और अभी भी यह बैटरी कहीं दिखती है कहां दिखती में बताता हूं बाइक में स्कूटी में जो आपके भाइक और स्कूटी में छोटी सी बैटरी लगी होती है जिससे होर्न बसता है सल्क कि चलती है वो लड़ी श्टोरेज बैटरी होती है छे बोल्ट की बैटरी होती है गोड़ी वह अभी बैटरी बैटरी है वो दो बैटरी अभी बैटरी अभी बैटरी बैटरी है और वह आने लगी लीथियम आइरन वी है क्यों क्योंकि अब उनकी इफिशियंसी बहुत आई है तो इस बैटरी का यूज अब हम लोग नहीं करते हैं पहले जबाने में किया जाता था मतलब आज से 10-15 साल पहले आज से 10-15 साल पहले हम इस बैटरी का यूज करते थे ठीक है बैटरी क्या थी जरह समझो इंपॉर्टेंट है पूछा जाता है अनोड कॉम था तो चला देखो कैथोड कॉम था अलक्प्रोलाइट क्या है अब दर अधर को एक एक करके इन सारी बातों को इसमें भी बताते हैं तो गौर से समझेगा आनोड क्या होता है आनोड जो होता है फॉलिड लेड रॉड होता है मतलब तॉलिड रेड रॉड होता है कुछ इस तरह से Button इस तरह से देखो रेट ही वर्राट जोति फिल्क किलर की गोठी हमारा बैकग्राउंड बना दिया से थिमक्र दूसरा स्लएं बना देता हूं-ब्रॉण यह लिस तरह कि राद होटी हैmeno एक्स क्या होती है थिवी प्लओ ट्री किसमे लॉत इस्б niveau तो यहां पर जीरो होता है और यहां पर प्लश्टू इस तरह की रियक्सन हो रही होती है अब कैफोर्ड क्या होता है कैफोर्ड जो होता है लेड रॉड होती है अ क庫ोर्ड भी रेड रॉड है मगर यह अलग तरह कि रॉड होगी कैसी रॉड होगी अब दिको समझाते ले स्विव यह यह कैसी यह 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 रॉड ऐसी भॉक लिए अंदर भरा होता है इस करे दो पेश्ट किसका होता है जरा समझेगा वह पेश्ट होता है पीबी ओस्तू का ए यह सॉलिद रेड है अब इसमें क्या है लैड की जैसे स्लेंडर होता है लेड का स्लेंडर है उसके अंदर भरा हुआ थीडी ओटू का पेश्ट और यह पीडी ओटू का जो पेश्ट होता है यह एकन में पार्टिसपेट करता है कि ऐसे हैं और कनवर्ट हो जाता है इसमें अब ज़रा देखो यह क्या है प्लस पोर्स कनवर्ट हो गया फ्लस प्लस रिडक्शन हो रहा है तो हमारे पाद जो सॉलिड लेड की रॉड होती है वो एनोड की चरह काम करती है और इस्पॉंजी का मतलब होता है कि लेड की रॉड है उसके अंदर पेश्ट भराय तीवी ओटू का कुछ इस तरह से समझो प्रैंडी जो होती है ना है उपर नोगुपर जू पर जो रहुता है क्रता है चॉकलेट की सॉलिड लेघर होती है उसके अंदर कापनजी टाइप का चॉकलेट होता था क्न हॉता है हुसे उस तरह सदीज्रे地 आर्रेश ये जैसे बच्क के कंडी खाते है आक श्कूए फर ऐसे अलस्क्रो राइट होता है यह पूचा जाता है कितने पर्षन डवलू ऑई डवलू 38 पर्षन डबलू बाइड अपसल रियेक्शन क्या बनेगी देद एकुस एल्रीक्शन क्या बनती है कर देखो हम लोग बात करते हैं cell reaction कि- किस एल रिएक्ट्ट्ट्ट्र क्या बने गए प्यार सेल रिएक्ट्ट्ट्ट्ट्र में क्या करना एनोर का फोर्ट को जोड़ तो जोड़ों गे तो क्या आएगा ज़रा देखना कि पीडी सॉलिड पीबी ओटू ए एक वास गिप पीबी एस ओफूर प्लस पीबी एस ओफूर यह मैं दो बार क्यों लिख रहा हूं जैसे तुम्हें पता रहा है कि दोनों पीबी एस ओफूर में कनवर्ट हो रहा है कि एक पीबी एस ओफूर में नहीं कनवर्ट हो रहा है दोनों यह देखो और इसका इसल बोल्टेज्ट जो है वोज तूपाइंट 014 बोल्ट होता है इसी वज़े से मैं कह रहा था कि दो गोल्ट की बैटरी है अब जितनी प्लेटे जोरते जाओगे जायेगा कि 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 तरह कि होती है बांच मैं क्लै टाक्रक यह होती है अगला होती है उसमें यह होता है यह रहा मगर उसमें पेश्ट घट पीवियो टुद यृडारए उस तरहीघ को होता है इस तरह और यह सबाद को हो समझेत है अ-स पर tspbalanced कर कि इसल मतलब सेल पोटेंटियल कि कितना है 2.041 बोर्ट है डिक्रीज़ कि द्यूरीं कि प्रॉस्ट जैसे जैसे प्रॉसेस होगा तो यह डिक्रीज करता जाएगा इसी वजह से लाइड लगातार यह दी चली जाती ही तो हमारा कि इन वाटर बंद हो जाता एक दो गन्टेना एग्सीन गन्टे ना एक तो इंस जैसे अलिए तो इस तरह से और इस उल्रीक्षान को कहते हैं इस रियक्षान को एक्षा डिन इसटार्ज रित्स आज लेक्षा फिक साग्षा ये 利 Ain में मुट्री आदियुक्छे अभी जो हमारा बैटरी है वो डिश्चार्ज हो रहा नहीं हो रहा है वह क्या से अलर्ट्रिकल एक हैं कर आए डे-ट जो दोय वह कैमकल इनरजी में वाहते ने सबस्क्राराने reaction क्या होती है यह बगाते है तो तो इसके रिचारज़ एवल रियक्सिन क्या है ज्यार यह यह रिवर्ट आविल तो इसकी रिचारज़ एक्सिन क्या होगी जैश्ट आपोजिट होगी प्यजिट होगी tbso4 fpso4 convert होता है किसमें pb solid में of pb02 plus h2s यह तो अब आप पोजिट्री एक्शन ओन जो गए यह अब क्या हो रहा है प्लस टू प्लस जीरो प्लस अब है यह निस चारजवल पीट्स समय जेस्ट अपोजिट्री एक्शन तो कि हमारा सेल क्या सेकंडरी इसल कैसा होता है क तो हमारी से कैंडरी बैक्तरी जो ची ओती है वह रिफसे विल घरना डारीवर DRILL होने की वज़ार्ज नीगा जो6 तो रिछार्ज ल घरनार री v Jungle diploma कि नेलत्रिस गांदी का इनलटा का मूझारा एलेट्रिकल है की इनेर्जी के नूवार्ट इन्टू केमिकल इन जब रिचार्ज़ अर पूछने फूचा जाता एंधिक हम रियंके संसरी चर्ज़ बला- weerने लोगो है इस विम्के already रहे है अना बैटरी जो हमारी चारग रहे है तुझे को सकंड हो बैट्री ये it सब्सक्स्राइब कें आपने को याद रखना है हमसे क्या पूछा जाएगा ध्यानन हमसे यह बात शुच रहे कितना बोल्टेज है कौन सी सेल्ट रियक्शन है कौन एलक्त्रोलाइट है एनोड कौन है कैथोड कौन है ठीक है ये सारी बाते पुछी जाते हैं अब जर देखो यार टॉपिक को और आंगे बहाते अब हम लोग ने बैक्टरियां पढ़ लिए अब इसी जगह पर पढ़ने जा रहा है फूल से फूल सेल क्या होता है तो कोई बच्चे बता सकता है फूल सेल क्या होता है जड़ा देखो फूल सेल क्या होता है ध्यान से दिखिएगा बहुत सिंपल है इसमें ध्यान से क्या देखना है देखिएगा करता क्या है फूल सेल काम क्या क्या दबता है फूल cell convert heat of reaction into electrical energy, energy, direct. फ्रूल क्या होता है किसी भी से जो इनर्जी निकल लई है मतलब कंबर्शन से जो भी इनर्जी निकल लई है उसको डारेक्ट अलेक्ट्रिकल इनर्जी में कनवर्ड करने का काम करता है वो क्या करता है जैसे आपने इसको बर्न किया मेथेन है मेथेन का आपने देखो औरूरни इसमें सबोण इनर्जी निकली एक्स पिलो जूल और मोल गौ्जिक आपने क्या किया स्ट प्रक्रति काइश्न है आप जब आतल लेक्समेंने मुदिक एनर्जी जो यह डायरेक्स कंवर्ड कर देगा तो पमण है सी हर इंटू ए अलक्ट्रिक लिन आप कि एलेक्ट्रिकल इनर्जी यही किया जाता है तो पहले तो फ्यूल सेल की डिपनीशन समझों कि फ्यूल सेल है क्या फ्यूल सेल का काम होता है डायरेक्ट हीट आप रियक्षन को या हीट आप कमश्चन को एलेक्ट्रिकल इनर्जी में कनवर्ड करना कैसे करता तो बता देतें जड़े को कैसे करता है एक फ्यूल सेल बना देते बहुत सिंपल से आप देखे आपके लिए फ्यूल सेल्ट तैयार करता हो है जेर्ड़ अ हुए अब जर देख्टे इदेख्टे इदेख्ट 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 करें करें अब जर समझेगा शूल सहल कैसा होता है है अब तरह बनाने कोशिस करता हूं ठीक ना तोड़ा का जैसे आप बातों को समझ सकते हैं और इसमें ग्रेफाइट की राउड लगी होती है मैं एक ग्रेफाइट रॉड इना रहे एक ग्रेफाइट रॉड यह देखिए यह हमारी ग्रेफाइट की रहोर है कि ग्रेफाइड कि रॉर्ड क्या होती है इनर्ट एलक्टोर है ना सभी बच्चे जानते हैं इनर्ट एलक्टोर है अब जड़ा देखिए गई काम कैसे करते हैं हम एक तरब क्या करते हैं लिक्विड आउक्सीजन भर देते हैं भें है कि लिक्विड ऑप्सीजन की वर रहे है कुकि जैसे एमौंट में ज्यादा आै ऐसा नहीं कि हम गयस और दमपर त कॉंड ओ। में आजक्ट्थमसलार अइस्यों दूसरी तरफ हम यहीद पारंटोर सीन बदेते हैं इस originated here इसमें भर देते हैं liquid hydrogen जान दिएगा यहां कि ऐसे बाइप्रेश चीक और साथ साथ में इसमें थोड़ा सा इधर से एन्योज जाल देते हैं एन्योज ले सकते हो के वह ले सकते हो एज एलक्टोलाइड तो एन्योज या के वह हमारा जो होता है वो यूज होता है एस लग तो है अब जादर देखो भूता क्या है थी के गौर समझें जो हमारा हाइड्रोजन है वो ओए चैन एज वडाप्रोलाइड है थी के इसके साथ मिलकर क्या बनाता है गौर्ज देखिएगा वाटर ऐसे दो चार चार मालीक्यूल है चार मोल वाटर बनाता है इस तरह और इसी तरह जो हमारा ऑक्सीजन है यह वाटर के साथ मिलकर बनाता है इस तरह अब यदि इस रियक्षन को बैलेंस करो तो चार अलेक्ट्रॉन यहां लगाने पड़ेंगे इस रियक्षन को बैलेंस करो तो चार अलेक्ट्रॉन यहां लगाने पड़ेंगे यह क्या है जीरो से प्लस वन तो यह आउक्सीडेशन हो रहा है इसका मतलब यह एनोड है देखते जाइएगा और यह क्या है जीरो से माइनस चू इसका मततब्र रिडक्षन हो रहा है यह कैथोन है अब दोनों को जोड़ दो जब आप दोनों को जोड़ देते हो इस तरह से कि ठीक है दोनों को जोड़ने पर सेल रियक्शन आती है सेल रियक्शन क्या आएगी दोनों को जोड़ों मेरे दोस्त तो देखो एच्टू प्लस ओटू इप्स तू एच्टू और हाई अमांट आप इनर्जी यह कर जाएगा और यह चार यह दो है तो उधर दो बचेंगे तो एस्टू प्लस ओटू प्लस टू एच्टू बैलेंस करने के लिए यहां पर दो लगा लिए ऐसे और इसरी अक्षनड में जो अनर्जी ब家ईगी अभी आपर हमारी यह है है इस रिक्सनमें जो भी अनर्जी आएगी वो डारेक्ट कनी वर्ट हो जाएगी इन इसूह है क्षू अल्ग के उच्ट इस रिक्सनП के यहर इसूल में हे रिक्सर ओर आयो नियें कूल दिए टी इनर्जी ती वैलु याद ने यह साइस पांग तो सेज किलो जूल निकल यह इनर्जी डायरेक्ट कनवर्ट हो जाएगी किसमें डायरेक्ट रिल्ष्रण इन्टू एलेक्टर कलिनर्जी और सिनल ये हुआ है धियान क्यों किसी ने पूछा इस तर ऐसा क्या है कि आपने फियों सेख ऑप है और में हाइज और आग्ण और यह hydrogen oxygen fusion है hydrogen oxygen oxygen तो हाइड्रोजन oxygen फ्यूल से हमने क्यों लिया है क्योंकि यह जो वाटर बनता है न इसमें बहुत हाइप इनर्पेंक निकलती है हएड्रोजन और AWk Sebastian मिलका वाटर बनाते हैं उसे बहुत हाइप अममौन्ट में इनर्जी निकलती है और इनर्जी ज़्यादा होगी तो उसके रिस्पेक्ट में convert होने वाली electrical energy भी जयादा ओकीक उसकी electrical energy भी ज्यादा होगी hydrogen oxygen full cell westhemels की efficiency जड़ा चेक सुरो hydrogen oxygen for fuel cell जो होता है उसकी दोज efficiency जो होती है सेवेंटी परसेंट के आसपास हो मतलब यदि तुम साओ जूल इनर्जी निकालोगे तो सकतर जूल इनर्जी को एलेक्टिकल इनर्जी में करेगा तीस प्रोसेज में ही बेश्ट हो जाए ठीक है इफिसेंसी कितनी है यह अब इसमें हम इफिसेंसी भी निकालते हैं एफिसेंसी आप उसका भी फार्मूला है मτεुछा जाता है देखी आफिसेंसी ओफ में किसी भी θα की इसमीप ऑफ तो तुम कैसे निकालोगे तो देखों फार्मूला क्या होता है कि यंअज अंसे आप खूल 3 और सब्ister है देल्टा जी अप्वान डेल्टा एच इन्टू हन्ड़्ट गया है माइनस एन एफ इस अडेलटा क्या है इन्थल्पी ऑफ रियक्षन किसी भी किए इफिल्ट्रिक निकानने का फार्मुला कितने इनरजी निकली है है कि इतना इनरजी निकली वो डेल्टफ है कितना इसमें ल्क्टरिक्स था मतलब कितनी इनर्जी को वर्क फॉर्म में कनवर्ड किया यह से आजाता है यह बाइस ट्र पोटेंशियल आ गया तो यह हुई अलेक्रिकल इनर्जी और यह हुई हमारी पेमिकल इनर्जी इन दोनों का रेशियों इन्टो हंडेड परसंटेज में कि देखंगों विर्मकल निकल आता है कि आप आप करते यह कमशन करते हो और वो कानवर्ड करता है हम जो हीट ट्रोजन और करा सकते हो hydrogen carbon कि मिक्ष्र का कमश्चन करा सकते हो वह भी food की तरह काम करेंगे क्योंकि बेसिक पॉंटिक यह है एक जितनी ज्यादा ही कर दो हमें ऐसा फ्लेना होता इस ज्यादा इनर्गी करता हो क्योंकि ज्यादा इनर्जी रिलीज करेगा ज्यादा इनरजी आएगी उसको फ्यूल सेल की तरह यूज करें ठीक है दोस्त गाहनी और आंगे ले चलते हैं कहानी को आंगे ने चलते हैं आप लोगों ने टर्म पढ़ा होगा पोरोजन है तो बच्चों के धिमाग में आता है या यह पोरोजन क्या होता है उसका एक्जामपल आप पढ़ते हो रस्टिंग आफ आयरल तो जरह बता सकता है कोई बच्चा पोरोजन एक निट पानी पिले दो ठीक है कोई देख लियार है को बच्चा बतायगा को तो तो एक कैसे काम करता है इसका मतलब क्या होता है तो चलो पहले से इसकी कि इसनी संदा पिप्रोजन का मतलब क्या होता है होता है मैटल जो होते हैं मैटल वो एटमोफियर मतलब एयर के आप्सिडाइज हो जाते हैं आप्सिडाइज एड़ फॉर्म मैटल आप्साइड मैटल कार्बोने एस्टेरा ठीक है क्या मैटल एक्मोंसपियर के थुरू ऑक्सिडाइज हो जाते हैं मैटल ऑक्साइड, मैटल कार्बोनेट, मैटल सलफेज एस्टेरा फॉर्म करते हैं इस फ्रोसेस को ही कोरजन बोले जाता है इस फ्रोसेस इस नोन ऐस है और ध्यान रखना यह status spontaneous होता है उसकि ऑपने आप करता है उसकी नैच्रल उसकी क्या होती है नाच्रल थेबंडेंसई यह प्रॉसर्श रही MV मैं अपने आप नुना यह doesn'tお कुछ नहीं करेंगे जैसे आप लोग ने इसका एक्जाम पढ़ पढ़ा है रस्टिंग आप आइरन को छोड़ देते हो तो अपने आप कोरोजन करके ब्राउन किलर का क्या करता है रस्ट बनाता है मगर वह अपने आप बनाता कोई हम थोड़ी कंडीशन देते हैं तो कोरोजन जो होता है spontaneous process होता है उसका एक जामपल पढ़ते रस्टिंग आप आइरन इसका मदब यह नहीं कि रस्टिंग आप आइरन कोरोजन है किसी भी मैकल पे कोरोजन हो सकता है कोई ऑक्साइड बनाएगा कोई कार्बोनेट बनाएगा मगर अपने आप हम कुछ नहीं करेंगे ने अब मैटल सर्फिस जो होते हैं एक्टमास्पियर से एटीपी मतलब एक्टमास्पियर से ऑक्टिडाइज हो जाते हैं और ऑक्टिडाइज होके मैटल कार्गोनेट मैटल सल्फेड एसक्टरा बनाते हैं इस प्रॉसेस को ही कहा जाता है प्रोजन और यह एक spontaneous process है अपने एक्जामपल और प्रोजन एक्जामपल और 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 उसका एक्जामपल हम क्या पढ़ने जा रहे है जरा देको अरश्टिमों और आए अरे पर रश्ट लगना कैसे लगता है अभी हम लोग इस इखाते हैं जरा तरह समझेभा कैसे लगता ठीके अब आएज्याग आईरन रश्टिम लोड़ीत इस तरह से और यह एरा रॉन को लड़े तक हम नहीं आएरं काक्सर्विस्स में लें खूना एक जरा बात को इस कुछ तरह से चाहो को आयरन का सब्ते होख और अक्छा बनाओ आँ कि यह आरन का सर्फिस है कि यह देखिए आइसे यह देखो इस पर क्या होने वाला है भ्यान दीटेजा यह आरन का सर्फिस है और यहां पर हमारे पास कोई आयरैन है कि इस तरह है अब यह आइरन क्या करता है आइरन का सर्फेस में किसी जगह पर किसी जगह पर क्या होता है आइरन सॉलिड जो होता है वह एलक्रॉन छोड़ देता है इस तरह से अब इस तो इसने क्या किये अलक्रॉन छोड़ दिये इस तरह से अपना इसमें कनवर्ट हो गया और यह दो एलक्रॉन इसने छोड़ ए अब यह जो दो एलक्रॉन आपको दिख रहे हैं यह वहां से चल देंगे गवार समझेगा ऐसे किसी दूसरी जगह पर जाकर आ कि अधिए यह अलक्रोन यहां आगए और किसी दूसरी जगह पर जाकर यह एर को एहर यहां पर ऑप सीजन गयस है नए एर में एर में क्या है ऑपसीजन गयस है यह जए से हमारी एर है है और समस्ते जाएएगा एर लें उसीजटों यह क्या रहोते हैई पर이드 है और यहां पर स्वलीड यहां पर मगर कहीं कहीं पर आइसा होता है कि ऑक सीजट ली भी दूसरी जगा हो जगा यह भी हो सकती यह भी हो सकती यह भी हो सकती आप सीजन को मिल जाते हैं तो जब वह बना देता है यह इस तरह से कि इतने ऑक्सीजन मिलेंगे चार कि इस तरह से बना देता है क्या अब जरा गौर समझेंगे यह क्या बना दिया है इसने वह अब हमारा जो आया हमारी रियक्षन यह आई कि यह हमारी रियक्षन क्या आई जरा देखिए हमारी रियक्षन आई एक्षी सॉलिड प्लस ऑप्सीजन प्लस वाटर ठीक है गिप्स तू एफी आयन एक्ष्वास ठीक है इस तरह से तू एफी आयन एक्ष्वास प्लस ओएच यह हमारी रियक्षन आई अब यह रश्ट नहीं बनाए अब जरा नोट जो लिख रहा हूं उसको गौर से समझेगा अब आपको पता चलेगा रश्ट कहां बनता है FEC double-pastu equals ion further oxidize by air and form FEC triple-pastu equals मतलब अब क्या होने वाला है अब क्या होता है यह जो एफी डवल पास्ट्यू इत्क्वस है यह फर्दर एयर से ऑक्षिडाइज होता है और यह बनाता है फिल एफी ओ थ्री डॉर्ट एक्सेश तू हाइड्रेटेड फेरिक हाइट्रॉक्साइड यह होता है रच्ट प्रिए क्या होता है फाइड्रेटेड इस पेरिक और सüz ऑक्साइड ऑ गिर ही दिगणक गोहते है रुस्टेंग ओक्राइट्र c PP केंसे रूस करने पर वह लूब पास्ट्हान बनाता एफ फसालिट से अधी टू पस्ट्यू और संट जीरो से सा माइनस डिये एक रिडॉप सौय स्म्सक्राइटन बनाता है और फिर वह पे अप्सेड क्या है रबत क्रस्ट में कनवर्ट हो जाता है हाइड्रेट बनाकर यो कि आप सभी बच्चे जानते हैं कि वाटर इसके पास अधूर यहां पर वाटर माली कुल भी दुखुट का रहा है कि और वह भी तो बडलीजन कर रहे हैं । क्यों कि एयर में तो सब कुछ होता है यह वह भी पॉलीजन करता है तो इस तरह का रश्ट बनके हमारे पास आता है हाइड्रेटेड फेरिक आउक्साइड को रश्ट करता है तो ध्यान लखेगा इसकी केमिकल रियक्शन में एफी थ्री पास्ट्यू नहीं बनता है एफी टू पास्ट्यू बनता है वो फर्दर ऑस्टिडाइज होता है कब हमारे पास एफी थ्री पास्ट्यू मिलता है तो अब आपका पूरा सब कुछ खतम कर दिया है तो मेरे दोस्तों आप लोग खुम मैनस से इसके थोड़े से ज़्यादा कोश्चन कर लीजीगा क्योंकि कोश्चन भी मैंने आज ज्यादा नहीं कराए ठीक है तो खुब जी जान लगा के पढ़ियों खुब कोश्चन करियों खुब पढ़ाई करिये सारा टॉपिक खतम कर दिया है बस अब अब एक स्ट्रक्चर रहे गया है तो हम लोग तो बॉर्डर लाइन पे पहुंच गया ह और फुल टेस्ट देना स्टार्ट कर दिये अल दा बेस्ट मेरे प्यारे बच्चों